आपको आंसर में कालिवंगा सब्वेता आपको बताना है ठीक है चलिए अगले प्रशन की बात करते हैं अगला प्रशन है कि आमेर राजा बिहारी मल्की पुत्री का विवा अकबर के साथ कहां हुआ दोस्तों आपसे पूछ ले कहां पे हुआ था तो आपको बताना है अगला है चमपानेर के संदी किन राज्यों के बीच हुई तो चमपानेर के संदी आपसे पूछ ले तो मालवा और गुजरात राज्यों के बीच में हुई थी चलिए नेक्ट परशन है कि लालनात जी चोकनात जी और स्वाई दास जी संद किस संद्धाय से संबन नेते हैं अला है कि राजस्तानी चित्रसेली विषुध रूप से भारत यह है ऐसा किसने कहा है यानि कि राजस्तानी चित्र सेली विशुद्र उठ्षे भार्टी सेली है ऐसा कहने वाले कौन थे तो ऐसा कहने वाले मनोहर स्वामी थे कौन थे मनोहर स्वामी अगला है कि मारवाड़ा परगरा नी विगत गरंत के लेखक कौन है तो मारवाड़ा परगरा री विगत गरंत लिखा है तो ये लिखाता दूस्त अपने मोणोत नेंडसी के दुआना अगला परगरा परगर को राजस्तान में कब संबित गया था राश्तार गई कर चल रहा था तो टोड़कड़ को अंतिम में सम्मिलित किया गया था एक नॉम्मर को निशो चपन को ठीक है चलिए रास्तार में 13 पंत के परवतक रहे हैं मतलब कि रास्तार में 13 पंती संपर्दागी तो परवतक हैं वो कौन रहे हैं तो वो रहे हैं विखन जी कौन रहे हैं विखन जी अगला है अनमोल विवा और बाल विवा निशेद अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत ने किस वर्ष बनाया तो अनमोल विवा और बाल विवा निशेद अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत की द्वारा ही बनाय गया था रास्तान में और ये बना दिया गया था दोस्तों 10 दिसम्मर 1903 कोई ठीक है चलिए अगला प्रशन है कि स्वामी द्यानंद सर्श्वती द्वारा 1883 इस्वी में परुकानी सभा किस्तापना कहां की गई ऐसा आप से पूछ ले तो बताना है उद्यापूर में की गई अगला प्रशन है मतश्य संका राजस्तान में विले कब किया गया तो मतश्र संकार राजस्तान में बिले दोस्तों उन्हें सो पुनचास इसवी में किया गया अगला है कि बारह देवरा नामक सिव मंदिर समू कहां भी स्तित है तो बारह देवरा नामक सिव मंदिर समू अपने दोस्तों जहाचपूर में स्तित है अगला है दोस्तों कि सुमेल का युद्ध लड़ा गया था गिरी सुमेल कह दीजे या फिर सुमेल का युद्ध कह दीजे बात बराबर है तो सुमेल का युद्ध जनवरी 1545 को लड़ा गया था इजलास खास के स्तापना किसके द्वारा के गये थी बेहदी important प्रिश्ण है और कृष्णा दिवस मनाने वाले थी मारवार परजा मंदल आनुल के दौरा है ठीक है इसके दौरा मारवार परजा मंदल आनुल के दौरा कृष्णा दिवस मनाए गया था कई बार एक्जाम में पूछा जाता है अगला प्रश्ण है ये पटेलिया पीचियो एवं लालर प्रमुक लोगीत हैं, तो पटेलिया पीचियो एवं लालर प्रमुक लोगीत किस जाती से संब्धेता है, किस जन जाती से संब्धेता है, तो दोस्तों अपने आदिवासी जन जाती से संब्धेता है, पटेलिया विच्छो और लालर लोगीत, गिदर न कि द्धर नत्र चलिए बैद उंपोर्टार आई याई टो रामन हत्तSA है चमाइच्या लेकिन शत्र अंदे हम आपकोगे सिसमें तो तार आ रहा है नहीं इस सट्थरा एक इस अइसा वाद थैट्र जो तार यह नहीं टत्वाद्य कि उसलिक्षा संध्र नहीं रुखकर का गई ठोटर् Strategy कि इसस सोब्स молодमब की कि onwards प्रतम के द्वारा लाहोर से लाईगी थी अगला जैतमल राठोड़ों को किस लोग देवता की नाम से जाने जाता है तो जैतमल राठोड़ों को दोस्तों अपने एक लोग देवता की नाम से जान सकते हैं और उस लोग देवता का नाम है अलम जी जी हां और अलम जी ठीक है चलिए अगला प्रशन है दोस्तों और बहुती इंपोर्टन प्रशन है कि क्यव्याए माता मंदिर का निर्मान करवाने वाले सासक एक प्रकार के सासक कह सकते हैं वो ते चच्च कौन ते चच्च ठीक है चलिए अठर सठारा में कमपनी के उनसे राजपूत राज़ों से संदी करने वाला अधिकारी कौन था यानि की इस्ट इंडिया कमपनी के दुवारा राजपूत राज़ों से संदी करने वाला अधिकारी आपसे पूछ ले तो आपको बताना है चार्ल्स मैटकॉफ चार्ल्स वी ए इसमित ने उनों के संतारा बताया राज़कुतो को अगला असोक परमार को उपरमार के जागीर किससे प्राप्त हुई थी? अगला अगला अधिकान साइटे किस बोली में लेपी बंध है तो अधिकान साइटे है वो अपने एक बोली है दुम्लाडी उसमें लिपी बंद है उसमें लिखा हुआ है ठीक है डूनाडी में अगले प्रशन की बात करें तो अगला प्रशन है कि राजस्थान को कितने भोगलिक विभागों में विवगत कर सकते हैं तो राजस्तान को दोस्ता पड़े लगबग चार बोतिन विभागों में विवाजित कर सकते हैं पस्ति मरुष्तल चेत्रों का छेत्र फल लगबग आपसे पूछ रेता उपको रताई है एक लाख पिचत्र हजार वर्ग किलोमेटर पस्यमी जाजस्तार मुरुस्तिली शेत्र का शेत्र पर अगला अरावली प्रदेश का भाग कौन सा इनमें से नहीं है तो अरावली प्रदेश का भाग इनमें से कौन सा नहीं है तो आभू खंड है जयपूर खंड है अलवर खंड अपने अरावली प्रदेश का भाग नहीं है चलिए अगला प्रशन है कि पूर्वी बेसिन मैदान भाग नहीं है तो पूर्वी बेसिन मैदान का भाग इन में से कौन सा नहीं है तो चम्मल बेसिन है चपन बेसिन है बनाज बेसिन लेकिन नोनी बेसिन नहीं है बालू का इस् देखिए ये कौण सा लе थी कि यान्ष में बचान को बताना है तो जो जड़ी है सुक्डी है यह लेकिंद में टापने नौिकिस एक नदी नहीं है चली अगला परशन है कि जालोर सिवाना की पाडियां बनी है तो जालोर यानि जालोर में सिवाना है सिवाना की पाडियां बनी है किस चीज से मिलकर बनी है तो यह जालोर ग्रेनाइट वैर रायलो लाइट से मिलकर बनी है जाल और ग्रेनाइट से निर्मित पाड़ियां होती है यह लीजी वही प्रिशन दो बार रिपीट हो चुक है और एक गुंबदा कारों की है ठीक है पाड़ियां होती है गुंबदा भार पाड़िया होती है यह अपनी जाल और ग्रेनाइट तदा और रायो डाइट के द्वारा बनी हुई होती है अगला है कि निम्ड में से अंतर परवतिय मैदान नहीं है तो अंतर परवतिय मैदान इन में से कौन सा नहीं है तो कपासन है, पीपासन है, आज मेर है, ब्यावर नहीं है सैंजड़ा स्टेशन के पास چट्टाने किस आकर्थी में पाई जाती है तो सैंजड़ा स्टेशन के पास चट्टाने दोस्तो अपने एक आकर्थी है कुंबल गड़ और गोगंदा के बीच पठार इस्तित है गुरूशीकर की इनोचायब आपसे पूछ रहा है तो गुरू शीकर की इनुचाहिएपन बता सकते हैं और बेहदी आसान है और इसका जो राइट अंसर है 17-27 वर्ग मिटर ठीक है चलिए नई 17-27 मिटर या जाएग वर्ग नहीं है ठीक है जैसमान जील के पूर्वी में पठार कौन से स्थित है तो जैसमान जील के पूर्व में पठार एक पठार का नाम है उसका नाम है लसाडिय का पठार ठीक है संथों का सिकर अपने गुरु सिकर कोही कहा जाता है देख लिए दो बार हो रहे है प्रशन थीक है जड़ी तो इस प्रकारण से भी प्रशन पूछे गए थे और एक्जाम में चूलिया जलपरपाद कस नदी परिस्तत है तो चूलिया जलपरपाद ऐक प्रता पूर बाउस्वड़़ा दे रखा है और एक चित्तो बढ़ प्रतापुड़़ा करना होगा, ठीक है, लेकिन या पूरमाल का प्थाद नमर C को चुना ठीक है और यही राइट आंसर है अपना ठीक है चली दक्षिने पूरी पठार के दो बाग है तो विद्धिन का पठार दखने का पठार ठीक है चली उपरमाल का पठार मिल जाता है तो उपरमाल का पठार जाकर के मिल जाता है विद्धिन के पठार में ठीक है चलिए अगला है कि राजस्तान की प्रीकेंब्रियन चट्टानों का आधारबुत वर्णन किया तो राजस्तान की जो प्रीकेंब्रियन चट्टान है उनका आधारबुत वर्णन करने वाले शक्ष का नाम ऐम हेरून था को मता ऐम हेरून अरावली प्रवतक का प्रकार है तो अपसिष्ट है फ्ला हीला किसे कहते है वे जल रासियान जो इस्तल पर बने किसी भूखन से गेरे रहती है उसे क्या कहते pom- उसे जिल कहते है राजस्तान में प्राकर्तिक वे क्राकरिम दो परकार की जीले पाई जाती है कितने परकार की दो परकार की कौन से को से प्राकर्तिक वे क्राकरिम जीले अब जोस्तों जीलों के परकार जो राजस्तान के अंदर कितने जीले के परकार पाई जाती है चार परकार की जीले बाइदाती है कौनसी पहली जील है दोस्तू बोलसन जील कौनसी जील बोलसन जील कौनसी जीले होती है ये पहाडियों से गिरे अभी केंदरी अपवा वाले विस्तरत समतल गरत को बोलसन केहते है इस जील के परकार कौन से हैं दोतों जिस्टे की दोतों सांबर जील, सांबर जील किसका परकार है यह दोतों बोलसन जील का दूसरी है हमारे दोतों जो पलाया जील, पलाया जीले कौन से वो पिये मरुस्ते लिए छेतर में चोरस सत है और अंतरा प्रावाईत है द्रोणी वाले खारे पानी की छोटी जीलों को पलाया जील कहते हैं इनमें वर्षा का पानी जमा होता है प्रन्तु जल्दी ही बाप बन कर क्या हो जाता है उड़ जाता है इसके उदारण के तो उपर कौन सी जील है डीड वाना जील अगला कुन सा परकार है विवतरनी का परकार जैसे प्राथ्वी में होने वाली आंत्रिक हलचनों के कारण बनी जीर उसको क्या कहते है विवतरनी का जीर दोस्तों इसके उधारण कौन से है जैसे नकी जीर वुलर जीर या केस्पियन सागर जीर अगला दोस्तों मरे जो जीलों का परकार है वह है काला डेरा काला डेरा कुंसी जीले होती है जो जुआला कुकी से निकलने वाले लावा के परवासे बनी जील उसको क्या कहते हैं काला डेरा जील कहते हैं उदारण के तोर पर पुस्कर जील, लोनार जील, बुल्डणा जो माराष्टर के अंदर है दोस्तों जीलों के परकार राजस्तान के अंदर चार परकार की जीली पाई जाती है बोल सक पलाया, विव तर्णिका और काला डेरा अगला दोस्तों मरे पाने की गुणोता के आदार पर राजस्तान की जीलों को दो बागों में विबाजित किया गया और आग की क्लास के अंदर हम क्या पढ़ रहे हैं खारे पाने की जीले और दूसरा है मिठी पाने की जीले पहला है दोस्तों हमारे खारे पानी की जीले राजस्तान में खारे पानी की जीले क्या है सरवादिक पाई चाती है और खारे पानी की सरवादिक जीले किस जीले के अंदर है नागोर जीले के अंदर अगला अमील नमक से समन्धित अधिकारी और देवल नमक निर्माट में लगी नीजी सांस्ताव को कहा जाता है अगला दोस्तों हमरी सबसे पहली जील कुन से होने वाली है सांबर जील सांबर जील है कहां पे दोस्तों ये फुलेरा ते जील और जेपुर ग्रामिर जील है उसके अंदर इस्तित है अगला विजोलिया जिलालेक 1170 के अनुसार सांबर जील का निर्माण चोहान सासक वासुदेव ने करवाया था भोगलिक दरश्टी से सांबर जील मूलते प्राकर्तिक जील है कौन सी जील है सांबर जील प्राकर्तिक जील अगला ये जील जेपुर से 70 किलोमेटर दूरी पर इत्रित है अगला इसका विस्तार कौन से कौन से जीलों के अंदर है दोस्तु सामबर जील का विस्तार जेपुर गरामीन, डीडवाना, कुछामन, अजमिर तीनों जीलों के अंदर दोस्तों जो सांबर जील है उसका विस्ता जो छेतर है वक फेला हुआ है अगला ये बारत के सबसे प्राजीर खारे पानी की जील है ये बारत के खारे पानी की दूसरी सबसे बड़ी जील है और भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील कुन सी है? चिलका जील जहां क्या किया जाता है? जो नेवी के अंदर first candidate होती है उसकी क्याफ करी जाती है वहाँ पे training दी जाती है दोस्तों भारत की अंते परवा के सबसे बड़ी जील कुन सी है? सामबड जील इसका आकार है आईताकार जिसकी लंबाई है दोस्तु 32 किलोमेटर और चोड़ाई है तीन से पंदरा किलोमेटर तक अगला दोस्तु जो सांबर जील है उसके अंदर गिरने वाली नदियां कौन सी कौन सी है कितनी नदियां गिरती है सांबर जील के अंदर चार नदियां पहल दिख से जो सामबर जील और दकंस के अंदर जाने वाली नद 34 नदि जो üzञ नागूर कीTरफ से आती है 16 इंड़ कीं उसक तरफि और किर्द jornal ध्यरु01 – 18 आठ पोईंट सत्तर प्रतिसत नमक सांबर जिर से प्राप्त होता है अगला यहां नमक उत्पादन का कारिय सांबर साजर लिमिटेड जो केंदर सरकार के द्वारा कारियरत है और हिंदुस्तान साजर लिमिटेड कंपनी इसकी साहिक कंपनी है क्या है यहां पे नमक उत्पादन का कारिय सांबर साजर लिमिटेड केंदर सरकार करती है जो हिंदुस्तान साजर लिमिटेड के क्या साहिक कंपनी है दोस्तों अगला इसमें केंदर की इस्यतारी है साजर प्रतिसत और राजे की इस्यतारी है चालीस प्रतिसत किस जील के अंदर नमक उत्पादन की ये बाद चलिए सांबर जील के अंदर अगला यहां पे दोस्तों जो नमक उत्पादन है वो एक किस विदी से किया जाता है जो क्यार विदी है जो वास्पों सरजन पदती द्वारा क्यार बनातर तयार किया गया नमक उसको क्यार विदी काह जाता है जेपुर्पुलेरा नागोर रेल मार्ग इससे गुजरता है अगला देश की सबसे बड़ी पाश्चिम तरास्दी सामर्जील में नौंबर 2019 में सामर्जील में हजारों पक्सियों की एविलेल बोटुनिस्म नामक बीमारी से क्या मोत हो गई थी इस कारण सामर्जील की काफी चड़ चाओं में रही थी दोस्तों यह क्यों हो आता है क्योंकि यहां पे जो हजारों पक्सियों हैं किस बीमारी के ग्रफ तोई थे एविलेल बोटुनिस्म नामक बीमारी से सामर्जील को अंग्रेजों ने 1870 में जेपूर में जोटपूर रियासतों से लीज पढ़ लिया था अगला सामर में साल्ट म्यूजिऽम इसले थाह जो 1870 में अंग्रेजों दुवारा निर्मी था है और या राजस्तान का एक हमातास साल्ट म्यूजियम है कुण सा है सामर साल्ट मिूजियम कहा है दोस्तों तो यह जेपूर ग्रमिट जिले के अंदर है अगली दूसरी जील हमारी कौन सी है दोस्तों दूसरी जील है पंच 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 प नमक सरवची कोटी का खारा है और इसमें 98 प्रतिसत सूडियम क्लोराइड पाया जाता है कितना प्रतिसत पाया जाता है 98 अगला इस जील का निर्मान दोस्तों 400 वर्ट सपूर हुए पंचा नमक बीर द्वारा दल्दल को सुका कर किया गया था इस जील का निर्मान किसकी सपूर हुए पंचा नमक बीर द्वारा दल्दल को सुका कर किया गया था अगला नमक उत्पादम यहां पे दोस्तों नमक उत्पादम है वह खारवाल जाती के लोगों द्वारा मोरली जाड़ी के टहली का पल्यों कर वायू प्रावा पदतिस से इस पश्टिक नमक बनाते जिसे रेस्ता कहा जाता है क्या कहा जाता है रेस्ता और नमक यहां पे किस जाती के दुवारा बनाई जाता है दोस्तों को सिया या कोस्तिक कहते यहां 1960 में राजस्तान इस्टेट साल्ट वक्स पच्छपद राजसामर साल्ट लिमिटेट की स्ताफना जिसे 1900 ब्राण में विश्वी में पुस्तिनी नमक उत्पादनों को लीज पर दे दिया था अगला यहां हिरागडवे सामरा छेतर भी नमक उत्पादन के लिए प्रसिद है अगली जील गोंसी है दोस्तों जो डीडवाना जील है जो डीडवाना जील कोंसी जीले के अंदर आती है दीडवाना कुचामन जीले के अंदर इस जील का नमक खाने ही होगे नहीं क्यों नहीं 10 अक्टुम्बर 2008 तो इसका निर्जी करण कर दिया गया था अगला यहां निमने इकाईयां इस्तापित हैं कुंसी है पहली है सोडियम सल्फेट वर कागज उत्योग में उप्योग होता है सोडियम सल्फाइट फिक्ट्री यहां चमडा वर रंगों के उत्वादर में उप्योग आता है अगला आयो डाइजेसल सहीं तर इसमें सूद नमक बनता है अगला है ब्राइन नमक राजस्तान में लवण ये पानी की क्यारिया बनाकर उसे सुका कर नमक प्राप्त किया जाता है उसे ब्राइन नमक कहा जाता है क्या ब्राइन नमक अगला जो राजस्तान के अंदर खारे पानी की तीन पर मुख्जिले हैं उसके अलावा जो राजस्तान की अन्य खारे पानी की जीले हैं कौन सी है पहले है दो तो लून करण सर जील कौन सी है लून करण सर जील बिकानेर की है और उतरी राजस्तान की एक मातर खारे पानी की जील है नमक उत्पादन बहुत कब मातरा में होता है दूसरी जील ताल ताल चापर जील जो चूरू जीले में जील के पास का छेतर काले हिर्नों के लिए प्रसित है किसके लिए काले हिर्नों के लिए तीसरी जील है रूतू कावोद जील ये कावोध जील है जेसल मेर में है यहां का नमक आयोडीन की द्रश्टी से सबसे स्रेष्ट नमक है चोती जील फडोधी जील फडोधी राजस्तान का सबसे सुसकिस्तान है तीसरी चोती जील पांचवी जील हमारी कुचामन जील जो कहा है डीडवाना कुचामन के इंदर, नावा जील डीडवाना कुचामन, पोग्रण जील जेसलमीर, कोजोर जील सीकर, रेवासा जील सीकर, जो कर्णल जेम्स टोड़नी अपनी पुस्तक में रेवासा जील का भी उलेक किया था, चूति जील है वारे पांच यूँगा हो, डेगान कि अगने देगान नागोर के अंदर जोदपुर राशे का पहला है कोई ला आधारित उर्जा सेंदर भी कहां लगा दो जोदपुर के अंदर है अगला कि वह उसदियां जिरे पस्वों को खिलाने पर दस्त आते हैं यानि अपन बात करें ऐसे द्वाईयां जो पस्वों को कबज हो जाती है तो उस कबज को तोड़ने के लिए यानि पस्वों को दस्त लग जाए पस्वों में जो गोबराना है वो सुमाने स्तिति में वापिस आ जाए इसके लिए कौन सी उसदिया होती है रेचक या विरेचक एंटिसेप्टिक, पीडाहरी या जवर एरोधी तो चंदरपाल भाई का बिलकुल रैटन सरार है रेचक या विरेचक जिनको अपन लेक्जिटिव या परगिटिव भी बोलते हैं रेचक में अपन सधार्ण रेचक, मर्दू रेचक, तीवर रेचक सभी बढ़ते हैं तो आप फिलकुल जोती बेना का भी बी आर है, बी नहीं है, एंटिसेप्टिक नहीं है, ए बता रहे हैं उनका राइट है, ए नम्मर आप्सन राइट हो जाएगा, अब देखिएगा, ज्यादा मैं आपको बताऊंगा नहीं, थोड़ी सी बाते आपको बता देता हूँ, कि ज आता है, ये एक प्रकार का रेचक है, आपसे पुछलेगा कि इस बगोल क्या है, या इस बगोल क्या है, तो आप कहेंगे ये एक प्रकार का रेचक है, प्वेशन आपसे पुछा जाए, कि इस बगोल क्या है, रेचक है, एंटिसेप्टिक है, पीड़ा हरी है, या फिर जव रोद्ये ता आप पो कहेंगे यह रिचक है इसके लबारं अरंडी का तेल भी है अलसी का तेल भी है यह सारी क्या रिचक हैं बात करें एंट अन्ति सेप्टिक जिनको अपन बोलते हैं जिवानू रोधी याद रखना sinsUND क्या जिवाणू रोधी है यानि ये जिवाणू को रोकते हैं नेकी नश्ट करते हैं जिवाणू को नश्ट कौन करते हैं तो याद रखना कौन करते हैं बताइए कौन करते हैं देखते हैं कौन सा साथी बताएगा कि एंटिसेप्टिक क्या करते हैं जिवाणू को रोकते हैं जब भी याद रखना कि पेड़ा हरी को इंगलीस में या और अन्ने किस नाम से जाना जाता है तो एनाल जैसिक के नाम जैसिक और जवर रोधी को किस नाम से जाना जाता है बिल्कुल चंदरपाल बाई कatif करें एंटी बाईओटेकल देखिएगा एंटो एंटि बाइोटिक्स भी होती है लेकिन जो डिस इंफेक्टेंट है वो जिवाणों को नष्ट भी करते है और जिवाणों को रोक稼़़े बी है तो यहापे डिस इंफेक्टेंट राईटें Ed pierald परदि जे भी कोसडी है वो बात करें तो जिवानों को रोकती भी है नश्ट भी करके विल्कुल ये भी आपकी बात अच्छी है यहाँ पर बात करते हैं जवर रोधी तो इसको बोलते हैं एंटी पाइरेटिक एंटी पाइरेटिक और बात करें एंटी पाइरेटिक में जो महत्पुर्ण दुआ है उ याद रखना जवर रोधी या एंटी पाइरेटिक क्या है या इसका उधार्ण कौन सा है तो पेराशिटा मोल इसके लावा इसका एक महत्पुण उधार्ण याद रखेंगे कुनेन खीक है तो कुनेन है पेरासिता मोल है ये क्या जवरोधी या एंटी पायरेटीक है पेरासिता मोल नेक्ष अपन आगे बढ़ जाते हैं देखिए का दूसरा question यह question very very important question है star mark कर लेजिएगा दिल लगा दीजिएगा इस पे कि गाय के दूद में समानित है किस ततव की कमी पाई जाती है important question है कि गाए के दूद में बिल्कुल चंदरपाल भाई का DR है अभी तक चार साती देख रहे हैं तो सभी जो साती हैं वो बताएंगे एक बार right answer उसके बाद यह अपन बात करेंगे कि आपर चंदरपाल भाई का DR है और जो भी साती देख रहे हैं वो बताएंगे कि right answer क्या होगा तो यह अपर एक बार सभी साती बताएंगे जोती जी का भी DR है इसके लिए अपन देखते हैं और सातीयों का क्या right answer आ रहे है क्या चलो चार साती देख रहे हैं दो सातीयोंने तो बता जिया के D होगा अब जो बचे में दो है वो बताएंगे तो यहापर देखिएगा जो गाय का दूद होता है उसमें कैल सीम भी होता है बातकरें fat अप सभी को पताएं दूद में वशा होती है दूद में vitamin होते है दूद में आफनेוך LCM, Phosphorus, यह भी पड़ा है, लेकिन देखिएगा दूद में Iron, बिल्कुल निशा जी का भी DR है, बिल्कुल, यहाँ पर D No. Option राइट हो जाएगा, यानि काये के दूद में समाने तक किस ततव की कमी पाई जाती है, तो Iron की, जिसको अफी के, अफी इसका रसाइनिक नाम है, जि इसको अफी से अपन दिनोट करते हैं या दरसाते हैं, नेक्श अपन बात कर लेते हैं, समाने तहाँ, जो रुमिनेंट्स होते हैं, जो रुमिनेंट्स या जुगाली करने वाले या रुमिनेंट्स होते हैं, उनको कितने परसेंट सुस्क पदार्थ की आवशक्ता होती है, यानि उसका सरीर अपन सो परसेंट माल लें, तो इस सो परसेंट सरीर पर उनको कितने परतिसत सुस्क भार की आउशक्ता होती है, देड़ से दो, दो से डाई, डाई से तीन या तीन से साड़े तीन, तो चंदरपाल भाई कारे सी, देखते हैं और साथी क्या बताते हैं, तो अपन बात करें कि सरीर भार की कितना सुस्क परतिसत की आउशक्ता होती है, तो या पर दाई से तीन परतिसत के इस साथी, बी ओप्शन बता के काट भी रहें, कोई बात नहीं है, गलत होता है तो वैसे कोई बात नहीं है, अब आपको पता चले गया, कि दाई से तीन परति इनके टोटल स्रीर बार का डाई से तीन परसेंट सुस्क पजात इनको आवशिक होता है नेक्श अपन बात कर लेते हैं चोथा क्वेश्चिन यह देखिए बीस नवी पशुगर्णा दो हजार उनीस के मैतपून डाटा कि सुर्वादिक बैडों की संक्या वाला जिला है बिल आए साथ ही स्यी बतार, दोलपूर्वारे तो या पे देखिए का अब अन्बात करें जोती जिकार है यानि बाड मेर बिलकुल देखें बेड में आप किसे याद रखेंगे तो बैबै याद रखेंगे बेड बोलती है न बैबै करती है तो इसे याद रखेंगे बाड मेर और बाश वड़ा यानि सबसे अधिक बेड़े राजस्तान के किस दिने में बाड मेर में और बात करें कम तो बास वाड़ा में, ठीक है, मैक्सिमम कांपे है, तो मैक्सिमम है, वो बाड़ मेर में है, मिनिमम की बात करें, तो मिनिमम कांपे है, आप कहेंगे बास वाड़ा में, तो याद रखना, सरवादिक बेडों वाड़ा जिला बाड़ मेर, सबसे कम बेडों वाला जिला बास व राजस्तान का भारत में इस्तान की बात करें तो राजस्तान का चोता इस्तान है ठीक है राजस्तान का बेड़ों की संक्या के मामले में चोता इस्तान है जबकि बात करें राजस्तान में अपन बात करें बेड़ों के मामले में बाट मेरे टोप पे है जबकि भारत में राजस क्या के मामले में फर्ष्ट रस्तान किसका है तो याद रखना तेलंगाना का तो यह सारी बाते याद रखेंगे बेड़ से समन्दित और आप सभी को पता होगा कि वर्तमान अपन जो पशुगणना की बात करें तो बेड़ कितनी है तो 7.9 मिलियन याद रखना वर्तमान में रजस्तान में बेड़ों की संक्या कितनी है याद जो न्विंतम पशुगणना है उसके अनुशार तो 7.9 मिलियन या फिर 89 लाख नेक्श अपन आगे बढ़ते हैं पांचवा क्वेशन कि दूद के संक्टन को परभावित करने वाले कार्क यानि दूद के संक्टन में अपन बात करें कि दूद में खनीज लवन भी होते हैं वीटामिन भी होते हैं लेक्टोज भी होता है वहाशा भी होती है वाटर भी होता है तो इस सारे संगतन को यह दूद का संगतन होता है इसको परवावित करते हैं जैसे कोई भी पशुहार अगर आपन किशी पशु को अच्छा संतुलित पशुहार देते हैं तो उसका दूद उत्पादन भी अच्छा होगा उसके दूद में फेट भी ज़्यादा होगी ठीक है इसी प्रतार पशु ब्यांत की स्तीती भी इपोर्टेंट रहती है तो डी नुमर ऑप्शन यहापे राइट एंसर हो जाएगा बि अच्छने फिड़किया रोग या फड़किया जिसको बोलते हैं गल गोटू पशु पलेग या फिर चोता अप्शने ए वे बी दोनुम देखिए फिड़किया को इंग्लिस में एंटोरो टॉक्सीमिया बोलते हैं एंटोरो टॉक्सीमिया फिड़किया रोग जो की भेड़ बक्रियों में ज्यादा होता है इसको बोलते हैं एंटोरो टॉक्सीमिया यहां पर यह करें कि नहीं आता है चलो कोई बात नहीं अपन बात कर लेते हैं गल गोटू जिसको बोलते हैं क्या बोलते हैं बताएंगे गल गोटू को क्या बोलते हैं तो आप कहेंगे अचस बोलते ह जिसको अपन बोलते हैं हैमर्जैनिक सैप्टी सीमिया जो ती बहना करें चटे का ए होगा यहां पर बात करें पशु पलेग तो पशु पलेग मैंने आपको बताया ता कल रिंडर पेस्ट या इसी को बोलते हैं पशु माता यह वाइरस जनीत है जबकि उपर जो दोनों रोग जिसको एंटेरोट्सीमिया बोलते हैं गलगोटू जिसे हैमर्जैनिक सैप्टि सीमिया बोलते हैं इन दोनों रोगों की बात करें तो यह वेक्टीरिया जनीत या फिर जिवानु जनीत है तो आपे रैटंस रहो जाएगा D'N.'ON, याद रखना यह जिवानु जिनित यानि विक्तिरिया जिनित रोग है फिड किया जो कि बेड बक्रियों में ज्यादा होता है आफरा आ जाता है पशू में ठीक है इसके लाए गल गोट्टू की बात करें तो यह भी जिवानु जिनित है जबकि पशू पलेग रिंडर जोनों रेटेंसर हो जाएंगे नेक्श अपन बात करते हैं यह निकेगा जो आर्टिफिशियल इन्सेमीनेशन यानि करत्रिम गरबादान है उसे समदित क्वेशन पुछा गया है कि भारत में सरुवे परतम करत्रिम गरबादान का प्रारंब हुआ था भारतिये क्रिशी अ स्या अनुसंदान संस्तान इजित नगर बरेली यूपी जल्दी से बताएंगे सात्वे का रेट अंसर क्या होगा अब कई साती हैं वह इसमें कंफ्यूज हो चुके हैं निशा जी का रहें सी यानि सात्वे में सी आ रह गया चंद्रपाल भाई का रहें डी सात्वे में तो याद रखना जब अपन बात करते हैं करत्रिम गर्वाधान आर्टिफीशियल इंसेमिनेशन की तो सबसे पहले हमारे भारत में बात करें तो संपत कुमार के दवारा यापे अगर आपसे पूछे कि विश्व भारत में दोनों की बात करें जो आर्टिफीशियल इंसेमिनेशन है विश्व में किस रेस में तो इटली में किया गया और किस पशु में सबसे पहले तो कुतिया में ठीक है उसी प्रकार बात करें कि भारत में सुर्वा परतम जो आर्टिफीशियल इंसेमिनेशन करत्रिम गरबादान कापे किया गया तो रखना मैसूर करनाटक में कब किया गया तो 1949 में और किस के द्वारा तो डॉक्टर संपत कुमार के द्वारा और कहां पे किया गया मैसूर और मैसूर में एक है जिसका नाम है पेलेश डेरी फारम तो पहले इस डेरी फारम में संपत कुमार के दुआरा महसूर करनाटक में भारत का प्रतम करत्रिम गरबादान किया गया हलीकर नसल में हलीकर जो की गाय की स्तानी नशल है उसमें अपन बात करें संपतकुमार ने उलिष्टियन फ्रीजियन जो नर्य उसका सीमन लिया विर्य लिया उसको कलेक्ट किया और उसके बाद में हलीकर गाय की मादा ली और उसमें योनीके माडियम से आप सभी को पताए कि करत्रिम गरब ちゃ दान जैं ठीक है तो आपर याद रखना यहापश बात करिते आ나면 लेकिन ही यहापर देंते हैं कि यह तो कि कुमार ने किया लेकिन हमारा भारत प्रुद इंस्टिटीट है यह सो समंघीत यह पशूचिकोट्स से समंधीत सलस्तान उनकी बात करें तो 1922 में जो हमारा भारतिय पसू चिकित्सिया अनुसंदान संस्तान जो कि इजित नगर बरेली में वापे किया गया 1922 में सुर्वपर्तम करत्रिम गरबादान ठीक है अगर संस्तान पूछे तो आप कहेंगे भारतिय पसू चिकित्सिया अनुसंदान संस्तान इजित नगर बरेली और वेसे आए कि भारत में सरोंकूरतम करतरिम गरबादन किसके दवारा किया गया तोहरा आप कहेंगे चंदर्पाल माईब पूचने किस ने किया तो याप एक जो विज्ञानिक थे उनका नाम था पी भटाचार्रे क्या नाम था पी भटाचार्रे तो यह भी आप लिख लेंगे कि सबसे पहले 1921 में पी बटाचार्रे के द्वारा भारतिय पसू चिक्षिया अनुसंदान इजित नगर बरेली में कर्तरिम घरबादान किया ठीक है लेकिन सबसे पहला पुछे तो हमारे भारत में तो 1929 में संपत्कुमार के दौरा डॉक्टर संपत्कुमार के दौरा हलिकर नशल की जो गाय है उसमें किया गया और विड़ियें लिया गया तो हुलिषय त्यूमस में बात करें करतिम गरादान किया था।। उनका नाम है लाजारो सफलानिय। क्या नाम है एक बार देख लीजेगा विश्वे में जो आइटिफिशेल इनसेमिनेशन के अपन बात किरें किस रोपह तम की सsels नहीं किया तो इटली का विजानिक है उनका नाम है लाजारो .... सफलान जानी सफलान जानी तो याद रखना है इनका नाम है ये इटेलियन नाम है जिसमें इनका नाम है लाजारो सफलान जानी ठीक है इनके द्वारा सबसे पहले इटली में विश्व में सबसे पहले इटली में कुतिया में क्या है करत्रीम गरवादान यानि AI artificial insemination किया गया नेक्षे अपन बात करते हैं आटमा question कि दूद का पियेच मान है दूद का पियेच मान बिल्कुल सुरेस भाई आचुके हैं बिल्कुल स्वागत हैं एक बार मैं आवाज भी चेक कर रहा हूं किलियर आ रही है तो बताएंगे दूद का पियेच मान आप सभी को पता होगा कि जो पियेच मान है इसमें जो रीडिंग होती है वो जीरो से चोदा होती है सी बता रहे हैं सुरेस भाई बिल्कुल सी राटन सरे याद रखना दूद का पियेच मान चैपॉइच चार से लेके चैपॉइच साथ के मद्दे होता है और बात करें आप सभी को पता है कि जो पियेच स्केल होता है इसमें रीडिंग होती है वो जीरो से चोदा होती है और बात करें जीरो से चोदा में यह pH Scale हो गया यहाँ पर साथ है बीच में, यह 0 है, यह 14 है, तो साथ से जो इदर की वेंली हो है, यह अमली होता है तो दूद केसा माद्यम है, यानि दूद का माद्यम हो भाल कव्लती है, और साथ से उपर जाएंगे, तो यह माद्यम केसा होगा, अचा जीय होगा दूद का पियेच माने वो 6.4 से 6.7 के मद्दे होता है तो याद रखना दूद किस परकार की प्रकृति वाड़ा होता है तो आप कहेंगे हलका अमलिये प्रकृति का होता है नेक्ष अपन बात करते हैं कि विटामिन D का मुख्य कारिये क्या है विटामिन D का मुख्य कारिये क्या है मुत्तर दर बढ़ाना, परजनन दर बढ़ाना, मास पेश्यों को शक्षम बनाना, अडियों की वर्दी करना चंदरपाल भाई के रहे हैं D होगा तो यहाँ पर देख लेते हैं D होगा तो बात कर लेते हैं एक बार विटामिन D की विटामिन D आप सभी को पता है बिल्कुल जूती वेना का भी D आ रहे है तो विटामिन D के बारे में बेसिक चानकागी हम आपको बता हूँ तो विटामिन D अपन बात करते हैं कि सुरिये के प्रकास चैपन को विटामिन D है वो मिलता है और बात करें कि इसका विजानिक नाम तो इसका नाम है कैलसी फिरोल या कैलसी फेरोल ठीक है इसी को बोलते हैं डॉक्टर विटामिन और इस डॉक्टर विटामिन का काम क्या होता है तो हड्यों की वर्दी करना बिल तो रीकेटस रोग हो जाता है, कौन सा रोग ξ स्कोл या रखणा के से रीकेटस रोग स्कोल, तो याद रखना विटामिन D जिसका वियानिक नाम है कैल्शि फेरॉल और इसकी कमी से रीकेट्स रोग होता है और इसका कर्रेक होता है, तो पस्वों की हड्यों में गरदी करना ऐसा ही मानम में करता है तो नेक्स अपना देख लेते हैं कि पशू पालन में एक निश्चित स्टेंडर के अनुषार कितने परतिस्प वे किशी पशू के केवल आहर पर वे होता है यह क्वेश्शिन अभी जो एग्रिकल्चर सुपरवाईजर एक्जाम हुआ ता चार फरवरी 2023 को उसमें पूचा गया था सी बता रहे हैं चंदरपाल भाई सी बता रहे हैं तो ये क्वेश्चिन दिल लगा ले ना आपके पसुपरिचर एक्जाम में भी पूचा जाएगा बिल्कुल बिल्कुल निशा जी कह रही है बिल्कुल उस्टो मलेशय भी होता है और रिकेट्स जिसको पन सुखा रोग बोलते ये भी होता है तो दोनो याद रखना और बिल्कुल बिल्कुल दस्वे में भी आ रहा है भी नहीं होगा याद रखना लगबßen पसुपर जो जितना खर्चा आता है उसमें जो आल पर खर्चा होता है वे होता है वो लगबग 100% में से 70% होता है याद रखना अगर वो वैसे दे दे कि 50-60-60-70 तो 60-70 रैटन सरोगा ठीक है और वैसे एक पुछे तो 70 होगा तो दोनों बाते याद रखना अगर वो जोड़े में पुछेगा तो 60-70-70 तो 60-70 व याँ पर रैटन सरो जाएंगे अब देखिएगा ये 10 QUE के स्वंदित अब राजस्तान जीक्ट के के कव्वषिन आएगगे और आप सभी को पता होगा कि एनीमल परिभनरी और रस्तान जीक्ट क कि कितनी वेल्यbagai है रास्तान जीक्ट के लगबग अमारे पश्परीचर एक् सब्सक्राइब करते जाएंगे हमारे पास ताइम है वो उच्छा महिने का लगबग पढ़ा है और अपनको निरंतर त्यारी करने हैं तो रास्ताइब का पहला क्वेशन आ जाता है ज्यादा मैं आपको मोटिवेट करूंगा नहीं चलिए देखते हैं सबसे पहला क्वेशन राजस्तान एकिकर्ण से समंधित कि मतस्य संग का उद्गाटन किसी नहीं किया तो पहले का इया चंदरपाल भाई का यानि गाडगिल बतारे अन्वी गोडगिल दूसरा उप्षने सोबाराम कुमावत तीसरा उप्षने पंडित ज्वाला नेरू और केम मुनसी तो सुरेश भाई का भी भी आ रहे है तो भी याँ पर नहीं होगा याद रखना ए नमर उप्षन राइट हो जाएगा नमर उप्षन राइट हो जाएगा मैं बात करूं मतस्य संग की मतस्य संग का घटन किया गया 18 मार्च 1948 और बात करें इसका उध्गाटन किया गया अन्वी गाडगिल यानि नरहरी विश्णू गाडगिल के दौरा जबकि इसका पीम किसको बनाय गया परधान मंतरी गैजा तो सोबाराम कुमावत को और याद रखना मतस्य संग को मतस्य संग नाम किस ने दिया तो कनेया लाल माणिक्यलाल मुंसी के द्वारा यानि केम मुंसी ने मतस्य संग को मतस्य संग नाम दिया इसके परधान मंत्रिते सोबाराम कुमावत इसका उद्गाटन किया लोगड दुर से संग का जो विल्ले किया गया कब तो 30 मार्च 1949 को याद रखना नेक्षि अपन बात कर लेते हैं कि एकिकर्ण के किस चर्ण में परदेश के नाम में राजस्तान सबुद पहली बार जुड़ा यानि राजस्तान एक इकरण के अपन साथ चरण पढ़ते हैं, उनमें से कौन सा चरण था, जिसमें राजस्तान नाम है, वो हमें दिखाई पढ़ता है, परतम चरण, दुवित्य चरण, तरित्य चरण, या फिर चतोत चरण, तो यहाँ पर देखिएगा, चंदरपाल भाई क आए, सी, दुवित्य चरण, आप सभी को पता होगा, दूसरे का सी बतारें बिल्कूल रैटेंच रहे, पहला चरण था, उसका नाम था, मतस्य संग, ठीक है, दूसरा जो चरण था, उसका नाम था, राजस्तान संग, ठीक है, तुसका मतलव, कि हमारे एकिकरण के जो साथ चरण है, उनमें राजस्तान नाम दूसरे चरण में दिखाई पड़ता है, ठीक है, याद रखना, और दूसरे चरण की बात करूं, तो दूसरे चरण का गठन, तो आप कहेंगे 25 मार्च 1948, और पर्थम चरण, तो आप कहेंगे 18 मार्च 1948, ठीक है, तो याद रखेंगे एकि करन का दूसरा चरण जिसमें राजस्तान सब्द पहली बार जुड़ा था नेक्श अपन देखते हैं परजामंडल से समधित क्वेश्चन है कि 1931 में किसने जेपूर परजामंडल का गठन किया देखिए हमारे राजस्तान का पर्थम परजामंडल माना जाता है जेपूर इनका आरेत तीसरे में से सी आरा है बिल्कुल कपूर चंद पाठनी राटन सरो जाएगा जबकि बात करें कि इसका पुनर गठन कभ किया गया तो याद रखना इसका पूनर गठन किया गया 1936-37 में और यह किया गया जमनालाल बजाज जी के द्वारा तो यह भी 1936-37 में किसके द्वारा जमनालाल बजाज जी के द्वारा बिल्कुल चंदरपाल भाई बिल्कुल 1936-37 सुरेश भाई कर आ रहे हैं ए नहीं होगा अरजुलाल सेटी नहीं होगा कापूर चंद पाठनी नेक्ष एपन बात करते हैं चिया सफारी पार्क किस जील के किनारे है बाल समंद जील काइलाना जील कुलाइत जील सरदार समंद जील चंदरपाल भाई का रहे हैं बीनमर उप्षन काइलाना जील एक बार देखिएगा माच्या सपारी पार्क आप सभी को पता है जोधपूर में कहां पे जोधपूर में जबकि मैं बात करूँ सरदार समंद जी जील का तो यह पालनी जीले में तो इसका मतलब माच्या सपारी पार्क जोधपुर में सर्दार समंध जील पालनी में तो यह तो ऑप्षिन गलत हो जाएगा और आप सभी को पता है कौला बिका नेर में अब दो यह ओप्षिन बच्टे हैं कि बाल समंध होगा या काईला ना तो याद रखना कायलाना राटन चोरोगा माच्यास्वारी पार्क कायलाना जील के किनारे श्तित है, और लेकिन याद रखना ये क्वशण कई वار सिदे-षिदे पूँच लिए जाते हैं, कि बाल समंद जील काप है, तो यह जौधपूर में हैं, ऐसे ही पूछा जाता है कि काइलाना जील तो याद रखणा यह जोदपुर में जबकी मैं बात कहरूँ कोलायत जील तो यह विका नेर में है इसके लहाँ बात करूँ सरदार समंद जील तो यह पाली में है और माचियासपारी पार्क कापहे है तो काइलाना बिलकुल और याद रखना जो कालायना जील को अन्नी किस नाम से जाना जाता है तो परताब सागर के नाम से जाना जाता है और बात करें बाल समद जील के बाल लकराओ पडिहार के द्वारा बनाई गई थी नेक्शेपन बात करते हैं ये क्वेशन देखिएगा दिल लगा लेना स्टार लगा लेना कुछ भी लगा लेना मगर लगा लेना आनंद सागर जील कहां सतीत है ये देखिएगा इपोर्टें है बताएंगे और एक question important और माप से पूछ लेता हूं अभी अपन माचिया स्पारी पार्क पढ़ा था जो कि एक biological पार्क है तो हमारी राजस्तान में कितने biological पार्क है वर्तमान में अब के बार राइट एंसर नहीं आरह तो याद रखना मैं आपको बता देता हूं थोड़ा सा एक हिंट ने देदाओं उसके बाद देखते हूं कि कोछ शाथी रैट ंसर बताएगा अनन्त सागर जील का अन् illustrations का अन्ये नाम है बाई कातलाइब अब बताडो की बाई का तलाब किस Joshi में है। आनेत सागर जील का यह अन्य नाम है बाई का तलाब। तो बाई का तलाब बताईए किस जिले में हैं। दुंगरपूर बांशवाडा जहलावार परतावगज। तो याद रखना बांशवाडा में है। बेनमर ओप्शन राइट एंट सरो जाएगा याद रखना आनंद सागर जील पुछे या भाई का तलाब दोनों एक हैं भाई का जो तलाब है उसी का अन्य नाम है आनंद सागर जील तो राइट एंट सरो जाएगा बास वाड़ा और सुरेश भाई कह रहें कि हमारे राजस्त तो बता देता हूँ, बाइलोजिकल पार्क है, वो पाँच है हमारे राजस्तान में, एक तो है माच्या सपारी, एक है अभेडा, जो की कोटा में, एक मरूधर जो बिकानेर में, एक है सजनगड, कितने वे चार, एक आप बताएंगे कौन सा है? तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, आनन्द सागर जील काम पे है, बासवाडा में, और दोस्तों याद रखना, इसी का उप नाम है, वो है बाई का तलाब, तो यह भी कोश्चन, दोनों कोश्चन पुछेगे हैं, कि बाई का तलाब काम पे है, तो याद रखना, बाई का तलाब बांसवडा, बैसे बाई, बैसे बांसवडा, ऐसे याद रखेंगे, और याद रखना, बाई का तलाब है, इसी का अन्य नाव है, आन्ने शागर जीर, यह दोनोंगी क्वेशन प्रिवीश येर पुछे गें हैं, नेक्श एपन बात कर लेते हैं, वन रिपोर्ट का इपॉर् राजस्तान में कुल 1 चेतर कितना है आपको वर्ग किलोमेटर में बताना है कि 32,737 वर्ग किलोमेटर है या फिर 32,862 वर्ग किलोमेटर या 33,937 वर्ग किलोमेटर या 41,465 वर्ग किलोमेटर तो याद रखना वर्तमान जो न्विन्तम वन रिपोर्ट है सत्रवी वन रिपोर्ट भारतिय वन रिपोर्ट उसके अनुसार राजस्तान में कूल वन चेतर कितना है तो 32,862 वरक किलोमेटर बी नम्मर ओप्चन रैटन सरो जाएगा और याद रखना कि हमारे राजस्तान का वह जिला जिसमें स्रवादिक वन है तो नाम आता है उद्यपूर का और राजस्तान में वर्तमान बात करें वन रिपोर्ट निविन्तम के अनुसार वर्ग किलोमेटर में कूल वन चेतर कितना है तो 32,862 वर्ग किलोमेटर और टोटल अपन बात करें कि राजस्तान के कितने बुगोलिक चेतर पर वन है तो टोटल राजस्तान का 100% चेतर है उसमें से 9.55 परतिसत या फिर 9.60 परतिसत भाग पर वन है सुरेश भाई का भी आ रहा है बिल्कुल रैटेंसर है बिल्कुल भी रैटेंसर है चटे का सात्मा देखिएगा ये देखिए ये क्वेशन इपोर्टन क्वेशन है इसको भी स्टार मार कर लेना ये भी पूचा गया है कि सत्रवी भारत वन रिपोर्ट स्थिती 2021 के नुसार अते दिक सगन वन यानि वेरी डेंस फोरेश्ट कौन से जिले में स्तरवादिक है यानि अते रखना वेरी डेंस फोरेश्ट या अतेदिक सगन वन जैसे ही आपने देखा अतेदिक सगन वन सभी साती उध्यपूर लगाएंगे उध्यपूर लगाएंगे मुझे पता है तो यहाँ पर याद रखना अतेदिक सगनवन है वो अलवर में है जो साती डी बतारे उनका राटन सर है याद रखना अतेदिक सगनवन अलवर में है जबकि मद्यम सगनवन काम पर है तो उदेपुर होगा याद कर लेना दोनों बाते आपसे पुछेगा कि अतेदिक सगनवन या वो इंगलिस में देगा वेरी डैनिस फोरेस्ट अतेदिक सगनवन सरवादिक किस जिले में है तो याद रखना अलवर में है नोट्स बना लेना बहुत इपॉटेंट ये आपके लिए रहेगा और मद् सगनवन वाड़ा क्वेश्चिन पूछा जाएगा तो ये याद रखना उद्यपूर में है राजस्तान का वैजिला जिसमें सरवादिक मद्यम सगनवन पाए जाते हैं उद्यपूर में तो मादेव की लाड़ली बिल्कुल जुड़ चुकिया जैमाल काल का नाम लेके बिल परतिसत के अनुसार कौन से जिले टोप पे हैं राजस्तान में वन चेतरफल के दार पर चेतरफल के दार पर और परतिसत के दार पर मैक्सिमम वन चेतरफल परतिसत किस जिले में हैं बताएंगे दोनों क्वेश्चिन कि ऐसा जिला राजस्तान का जिसमें चेतरफल के मामले में सरवाधिक वन है और परतिसत के मामले में भी सरवाधिक वन है तो बताएंगे कौन सा जिला है याद रखना अगर आपसे पुछे कि छेतरफल के अधार पर सरवाधिक वन छेतरफल वाला राजस्तान का जिला तो उदेपूर और पुछे कि परतिसत के अधार पर तो भी उ तो भी राटेंस रोगा उधेपुर, तो उधेपुर के वारे में याद रखना बिल्कुल, मादेव जी की लाड़ली, उधेपुर बतारे हैं सुरेस भाई भी, उधेपुर बतारे हैं बिल्कुल, नेक्श अपन आगे बढ़ते हैं, आज का आठवा क्वेश्चिन ये देखि होती है, अरावली पर कम उचाई और कम वनसपती, अरावली का विष्टार अर्ब शागर की मानसून की साका के समारांतर हैं, या फिर अधिक उचाई और सगन वनसपती आवरन हैं, या फिर बंगाल की खाड़ी की मानसून की साका में अधिक नमी होती हैं, तो देखिए, सो दक्षनी भाग है एक बार देखेंगे मेप में कि ये अमारे राजस्तान का देख्येगा बढ़ा ही प्यारा सा दक्षनी भाग बढ़ा हुआ आपके सामने ये देखिए ये हमारे राजस्तान का धक्षणी भाग है इसमें देखिएगा कि वर्षा बहुत अधिक होती है आप सभी को पता है लेकिन ये वर्षा होती किसकान है तो याद रखणा इस प्रकार अराउली फेली हुई है और ये अराउली बहुत ही उंची है और इसमें अरा ये ईयो आरो एक्जाम होता मैई में 14 मैई 2023 को उसमें ये क्वेशन पुछा गया और याद रखणा अधिक उंचाई और सगन वानस्पतिक आवरण के कारण अराउली क्या है वो बंगाल की जो मांसूरी साक्या उसको रोक लेती है उसको रोकने के बाद दक्षिनी और से अधिक तो सी नमर ओप्षन राइट एंसर हो जाएगा जो साथी ये बतारें गड़त है सी राइट एंसर होगा नेक्षपन बात करते हैं कि राजस्तान का वह जिला जिसमें ओस्त वर्षा सबसे अधिक होती है यहाँ पर देखिएगा दो कोशिन बनते हैं एक तो से राइट एक बताएगे नमर में का राइट अंसर क्या होगा भरतपरहुगा वास बाड़ा होगा या फिर जाला वाड़ या फिर इसी र zweiten बताएं वेंगे सबी जुड़ेई है शीय सरेश बबही का शीयर है नो साथी जुड़ेवे ये क्या एक कोई पता है क्या चलो इतनों कोई पता है। कि राजस्तान का वह जिला जिसमें ओस्त वर्षा सबसे अधिक होती है तो जालावाड और सरवादिक वर्षवाडास्तान तो माउंट अबू। दोनों क्वेशन पूछे के हैं प्रिवेश एक्जामों में। नेक्स्ट क्वेशन देखेगा। जिले में सरवादिक परती भूमी हैं। दस्वा क्वेशन आपके सामने हैं। अधिकास साती मुझे लगता है कि कौन सा उप्षन लगाएंगे। अभी देखता हूं एक साती का आएगा तो मुझे पता चल जाएगा कि कौन सा राइटेंसर लगाएंगे। दस्वी क्वेशन का। चंदरपाल भाई बी लगारे चूरू। बिल्कुल गलत है चूरू तो बिल्कुल ही गलत है। चलो देखते हैं कौन सा राइटेंसर होगा। दी लगारे सुरेस भाई ये भी गलत हो जाएगा। देखिए का दो क्वेशन बनते हैं। दो क्वेशन बनते हैं। एक तो बनते है बंजर भूमी का, एक बनते है परती भूमी का। तो आपर ही बता देता हूँ, एक बनते है बंजर भूमी। एक बनते है परती भूमी। ए तो बन्जर भूमी सरवादी कहा जेसल मेर में याद कर लेना लोट बुक में लिख लेना, जबकि परती भूमी का नाम आता है तो सबसे ज़्यादा परती भूमी है, वो जोदपूर में है, याद रखना सी बता रहे हैं सी भी गलत हवदिपुर में काँ परती भूमी आएगी यानि परती भूमी अपन बात करें तो मारवाडी में परती भूमी इसको थोड़ा हिंदी में परती भूमी लिख देते हैं तो यहाद रखना जब अपन एक भूमी पर बार बार अपन क्या करते हैं खेती करते हैं तो उसमें जो उपजाओ चमता है वो घट जाती है उस उपजाओ चमता को बढ़ाने के लिए इसको बाद में दो तीन साल खाली छोड़ दिया जाता है उसके बाद फिर से क्रिसी करना कर दिया जाता है तो बीच बीच में अपनक्या करते हैं खेती करते हैं और जैसे jakam hoפता है तो दो तिन साल फिर से उसको छोड़ देते हैं दो कहलाती पढ़ती भूमी और बंजर भूमी इंदीघर होती नह नहीं है बंजर भूमी सरवादिक झाशल मिर में है जबकि पड़ती भूमी जोदपूर में है अब बिल्कुल घूम फिर के आप ए पे आए हैं इस लाइट सेशन का सबसे महात्रपूर कुश्चा नहीं आपका फर्स्ट अमबर कुशन आप लोग यहां पर इसकी निपर सोग हो रहा होगा कल कर टॉपिक क्या रहेगा अभी ल से बात करेंगे मद्य प्रदेश की मानियता प्राप्त गिलास तो भी आपको पर आंसर करने तिक बंशन जो है सबी लोग भादावरी यहां पर उपसन नमबर सी आप लोगो दिख रहाँगा भादावरी निवारी गिर ऑपसन नमबर डी क्या बोल रहा है कॉंक्रेज माल भी अगिर तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा अगर हमा आप से बात करके निवारी कहा कि नसल है तो निवारी आप लोगो पता है जो आपका मद्द प्रदेस में निवार का चेतर है MP में जो निमार का छेतर है ये वहां की ब्रीड आपकी जैसे आपको पता है निमारी को और किस नाम से जाना जाता है सभी लोग बता है निमारी को और किस नाम से जानते हैं तो निमारी को आप लोग पता हो का इसको खरगोनी इसको खरगोनी ब्रीड भी बोलते हैं यह खरगोन जास पास का छितर है इसलिए इसको खरगोनी नसल भी कहते है किसको निवाडी को आप लोगो को पता हो का याद रखना सभी लोग इसको खरगोनी ब्रीड भी बोलते हैं बिल्कुल गोरव सिर्वास्तो तीवू सांध्रा है ना इसको खरगोनी breed भी बोलते हैं और आपकी मालवी जो नसल है यह बहुत ही पेस्ट नस्रेशा देहां जाते हुआ याद रहना मालवी कहा से 193 का ORIGIN इस्थन क्या है आपका मालवी का तो मालवी का ओरिजन स्टर है मालवा का छेत्र आपको पता मालवा बिल्कुल गौरव सिर्वास्त मालवा का छेत्र आपका इसका माना जाता है और मालवी जो नसलेश को और किस नाम से जाना जाता है तो मालवी को अपन मन्थनी भी बोलते हैं आप लोगों इसका नाम सुनाओगा इसको क्या बोलते हैं मन्थनी ब्रीड भी बोलते हैं किसको मालवी ब्रीड को मन्थनी ब्रीड भी कहा जाता है बिल्कुल महक है न तो याद रखना मैंने आपको बता है निमाड को क्या बोलते हैं निवाडी को खरगोनी बोलते हैं और माल भी जो यहाँ पर आपके ब्रीडेश को क्या बोलते हैं मन्थनी भी बोलते हैं और कैन कथा तो आपको पता है कैन कथा के बारे में कैन कथा आपकी कहां की ब्रीडे ब सब्सक्राइब आपको इन सब्सक्राइब बता है तो यहां पर इसका प्रिमिन करेक्ट आपका ठीक है इसको यहां रखना सब्सक्राइब कुस्ट नमबर जो आपका फर्स्ट है इसका एक exact correct answer next आपके कुस्ट नमबर आपको आप लोगों दिख रहा होगा बहुत ही important question है कुस्ट नमबर second कि मुड़े हुए सींग का पाया जाना मुड़े हुए सींग है ना horns is a found wisp of arrow grid तो यहाँ पर वहस की कौन सी ऐसी breed है जिसके सींग मुड़े हुए होते है तो यहाँ पर सभी का answer निकल के आ रहा है आपका मुर्रा निकल के आ रहा है कुछ लोगा कुछ लोग यहाँ पर जोए सी answer कर रहा है तो यहाँ पर option आप जेख सकते हो निली राभी, सूरती मुर्रा या यहाँ पर महसाना तो कौन सी यहाँ पर breed जिसके सींग मुड़े हुए होते है सभी लोग बिल्कुल basic कुसंदा बिल्कुल सभी answer correct कर रहा है बिल्कुल मुर्रा यहाँ पर सबसे basic पैचान है मुर्रा की सबसे important और पैचान अगर मुर्रा को पैचानना है तो क्या उसके सींग मुड़े हुए होते है बिल्कुल प्यू सांजना है यहाँ पर मिल्कॉप मशीन तो यहाँ बिल्कुल बर्ल्ड में सबसे ज़्यादा milk production करती है आपकी मुर्रा में पर पता होगा ठीक है तो यहाँ पर आपका C is a correct answer यहाँ पर सबसे correct answer क्यों सा है आपका मुर्रा बिल्कॉप आपकी भैस की बहुत ही famous breed है यह सब हुए चार्थ नहीं यह मुर्रा बिल्सक्ट की सबसे famous breed वाने जाती है खासतोर से अगर हम आपसे बात करें तो 4500 लीटर आप लोगों को बता हुआ ठीक है 4500 लीटर प्रती ब्याद इसका मिल्क प्रोड़क्शन है कि इसका मुर्रा का बहुत ही जादा जो ही यह भैस आपकी मिल्क प्रोड़क्शन करती है बिल्कुल दिल्ली रोता खिसार बिल्कुल सही आंस आपका 4500 लीटर के आसपाल यह मिल्क प्रोड़क्शन करती है प्रती व्याद में और इसका सबसे इंपोर्टेंट करेक्टर आप लोग एक तो पता लगे कि मोड़े हुए शीम्नेक्स इसका जो है सबसे इंपोर्टेंट करेक्टर क्या होता है कि इसकी पूछ लंबी होती ह तकने ठीक होती है इसका सबसे इंपोर्टेंट एक और करेक्टर है कि पूछ क्या होती है लंबी होती है तीक पूछ लंबी होती और टकने तक पैली हुई होती है यह अब्य याद रखना इम्परेंट करेक्टर सबी लोग लाइक करें बिल्कूल अभिनाश्ट है वह लोग लाइक स्थ्टी में मुर्रा होता है red बहुती फेमस ब्रीड भई तो यहां पे आपका इज़ा करेक्टान से क्या सी आपका यहां पे करेक्टान चरूगा ठीक है मुर्रा जहिंद सर अभी अभे चोधरी जहिंद भई तो मुर्रा के बारे में कुछ खास-खास बात है थी अपने ने कर ली कि इसको मुर्रा को जन्रली आप लोगों ने सुनाओगा इसको क्या बोलते हैं काला सोना भी बोलते हैं मुर्रा को यहां पे काला सोना भी बोलते हैं किसको मुर्रा को है ना काला सोना भी बोलते हैं मुर् और हड्याना की सान यह दोनों नाम जिसके हैं मुर्रा के है ना वफैलू आपकी बहुत ही फेमास है भाई मुर्रा नेक्स्ट आपके हम बात करते हैं अंग्ले कुस्चंज कि अगर आप लोगों को नहीं पता हूँ जो लिए फेक्टर में आपको बताइट हूँ नेक्स्ट आपका यहां पे कुश्चंज नमबर 3 निकल आ रहा है की भैस में क्या नहीं पाया जाता है तो यहां पर देंख सकते तो वाट इस दा मोस्ट फाउंड इन वफेलू तो वफेलू में क्या अपसेंट होता है वाई सर आज मेरा फर्स्ट दिन है मनीज बिल्कुल भाई सभी का स्वागात है और सभी लोग लाइक करते हैं जो भी नए लोग है चैनल पर सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सभी लो यहाँ पर बोल रहा है कि बहाएंसट में क्या नहीं पाया जाता है तो देly आपको पता है रहा है वहें बहुच इंपोर्ट करेक्टर अम्रत शुर्मय यहाँ फिया रहे हैं जो भी पशीना ग्लेंड यहां पर याद रखें यहां पर आपकी वाक्षेलू कोसे उसमें अनुबस्थित होता है कूबर नेक्स आपका यहां पर पशीना ग्लेंड भी अप्षेंट क्शल आप लोगोंने मूर्गी के भारे में भी Им hormasिना घ्रक्षी होती नहीं जाते हैं नहीं इस चीज का याद रखनी है तो इस चीज़ आप याद पे ग्रिंति होकी यह पसेंट होती है किसमें मुर्गी में और दांत भी नहीं पाए जाते हैं तो इस चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है वाकि यहाँ पर कुस्त नंबर थर्ड इसका डी आपका correct answer होगा यानि भेस में आपके जो है काला दाना घिजर्ड है ना घिजर्ड पाया जाता है बिल्कुल पेशडी भी जिसको बोलते हैं है ना उनकर पस्थठ पीछने का काम करता हूं नेक्स तब आपड़ यहां पर निकल के आरा देख सकते हो त्वूंटीक्स चाप लोगो दिखरा होगा 40 ucz 16 क्या यहां पर आंसर होगा भरत में कितनी नसले सब्सक्राइब हो से इंद हैं तोल 184 व पैस। तोटल लगे बात करें पस्वों की तो टोटल 184 लिख लिए अगर नहीं पता हो तो बन एटी फोर जो आपकी पशों की नसले हैं टोटल अभी आई सीयार में रजिस्टर्ड है ठीक है अब सब्सक्राइब फिलाल में वो जो आपकी सोला नसले हैं तो आपको बदा सकता है ठीक है अब सब्सक्राइब पूछ रहा हूं इस वाएग पूछ रहा हूं कि जो ICR की कौन सी ऐसी पुष्टा के जिसमें इन सभी को बीट्स का नाम लिखा जाता है तो आप लोगो नहीं पता हो तो मैं बता दो उस बुक का नाम है आपका सेंट्रल हार्ड बुक याद रखिएगा क्या नाम उसका सेंट्रल सेंट्रल उसको नाम है सेंट्रल हार्ड जो यहां पर आपकी नसले आपको देख रही है यहां फिलाल में आपकी 16 नसले रेजिस्टर्ड है ठीक है सब्सक्राइब यहां पर इसका प्रफिलाल में रजिस्टर्ड है तो यहां पर बात करते हैं अंगले पर सक्में तो आपका किसंद किया है अग्यूंधल में डिकांशे लिएक फीट्ट्क यहां पर बात कमई एक है एक मिनिट हैं जब भी लोगे रुख किएगा ठीक है यहां पर आपने बात करते हैं आपके कि यहां पर आपकी बात करते हैं अंगले कुस्सन की आप लोगों को दिखरा हूँँ उससे नमर आका फाइब नमबर कुस्सन है यहां पे आप लोग देख सकते हो फिफ्ट नमबर कुस्सन ठीक है तो यहां पे आपका फाइब नमबर कुस्सन क्या पूछा है वही आप लोगों को दिख रहा है कि साफ नजर आ रहा है सभी लोगों को यहां पे सभी लोगों को साफ नजर आ रहा इस कि बताके अभी अभी फिलाल में आवाज आ रही है मेरी आवाज आ रही कि आप लोग पास अभी लोग बता हैं वह कि सब्भी लोग के पास आवाज आ रही कि अदिक नहीं रहा है अभी आप लोग पास आवाज नहीं आ रही कि मेरी आवाज आ रही है वाई आ रही है अच्छा थुड़ा सा नेटवर्क इश्यों हो गया था ठीक है भई तो आवाज आ रहे हैं अभी सभी लोग के पास सभी लोग बताएं वहीं इस थोड़ा क्वाइल नहीं कर लोग कर ले तो आप लोग को दिखने लगे है ए अब आपका यहां पर बात करते हैं सबीस बताएं यहां पर एहमेद निगर महराश्ट कौन सी गहां कीवाता एख़ती सिंधाने नंबर अंपर यहां पे की ब्रीड का झूट्पक्त सी इस्फान है बिलकुर यह crafts पर आपका सभी लोग अप्र सब्सक्राइब घले करें क्यों जो यहां प available फाईब एक सब्सक्राइब क्योंगा इसको इसको पूला जाता है है ना याद रखेगा सभी लोग इसको कनाडी के नाम से भी बोलते हैं और यह आपकी एहमद रगर महारास्ट से संबंदित है और इसका सबसे important character है आपका डांगी का एक लिखली जागा नहीं पता हूँ आप लोगों को सबसे important इसका character है कि यह नसल जो है इसमें सबसे बड़ा कूबर पाया जाता है यानि सबसे बड़ा क्या होता है इसमें हम्प जो होता है इसका सबसे बड़ा होता है सभी गायों की नसलों में सबसे बड़ा हम्प किसमें पाया जाता है यानि कूबर तो वह आपका यहाँ पर मिलता है किसमे यहां पर सबसे बड़ा कूबर मिलता है और याद रखना पूर फिलाल पोचिंग नहीं पना यह आपना यूट्यूब चैनल के माध्याम से जो भी चल रहा सभी थी के माध्याम से चल रहा ठीक है नेक्स्ट आप करें कुस्स नमबर शिक्स की कि निम्न मैंसे कौन सी गाय की नसल है जो उत्तर पदेश के पहाड़ी छेत्रों में पाई जाती है बहुत ही न्यूव इत्ये बढ़ साथ करिक्त आन्फर यहां पे आप देख सकते हो उत्तर पदेश में जोपारी लाखों में कौनसी ब्रीड बाई जाती है कौन वर सीरी गंगा-तीरी या मिथुन, कौन सी ब्रीड है जो उत्तर तो देश के पहाडी इलाकों में अपने को देखने को मिलती है ये ब्रीड, कोई बता सकता है बई यहाँ पर कुछ लोग्रां बी कर रहें कुछ C कर रहें है, जीतू यहाँ पर कर रहे हैं, बिल्कुल यहां पर आप लोग गलत आंसर दे रहे हों, जो आपकी यहां पर पहारी छित्रों से बिलॉग करती है, वो आपकी पोन बर नसल है, यहां देखना सभी लोग, यह बहुत ही new question और important question है, जो आपकी गाय की नसल है, यह पोन बर, यह आपकी उत्तरप्रदेश के पहा पहाड़ी एंहिली अरिया से बिलॉग करती है, ठीक है, शिरी भी आपकी प्रकार की जो है, यहां कहां से बिलॉग करती है, इसका उत्पत्ति इस्तानगर आपसे कभी को इपूछे, Sir, which book is the best for self study, लिए के लिए तो बहुत सारी book है, भाई आप लोगी ठीक है, बहुत सारी book उस्टन दागा है, बुगाति बहुती बहुती बहुति बहुत सकते है, खास्तोर से एकरी कल्चर थी एक हम आपसे बात करो, Sir का origin इस्तल आप लोग लिख लिए विल्कुल यहां पे सिक्किम और आपका, क्या होगा, पस्चिम बंगाल, विल्कुल यहां पे सिक्किम और बै गंगातिरी जो आपकी बीड है यह उपी की बीड है बहुत ही अच्छी बीड है आपकी यूपी की बीड है याद रखना सभी लोग ठीक है कि यहापके गोरो श्री वास्ता बहुत आंसर करें दाज चलिंग की नहीं रहे है यह आपकी जो ब्रीड है सीरी लिखते जाएगा मिठुन के बारे मारे में आप लोगों नो सुना ग़ा कि मिठुन आपकी ब्रीड है जंगली एरिढ की ब्रीड होकि अच्छी बीड यह नई आसे सबसे ज़्यादा में नाम की ब्रीड है इस पर सबसे ज़या साइंटिस्क आ पढ़े में अभी को इसके बारे में खोज मीं चल रही है फिलाल में थीक है तो यहां पे मैं भी एंदिसिया इसे कर रहा हूं भई ठीक है और तीक है सर सिक्किम डाजलिंग ले सकते हैं ठीक है इसक्किम और पश्चिम भी ले सकते हैं ठीक है तो यहां पर आपको सब्सक्राइब करेक्ट आपका यहां पर सेवन निगल के आ रहा है बहुत ही इंपोर्टेंट कुश्चन है कि विश्व में प्रिथम केंद्रिये 22 अनुसंदान संस्तान की इस्थापना कब हुई वेन वाजड़ा फर्स्ट चेंट्रल वाफेरो डिशूर्स इस्टिट्यूट इस्थापना कब हुई 1995 1985 1975 2000 को सब्सक्राइब यहां पर यहां पर आपका यहां कर रहे हैं और प्रवाई टेग्बल काम यहां पर दीए आंसर करें बिल्कुल यहां पर चुछर्म नंबर सैबने इसका आपका करक्ट आंसर क्या है बिल्कुल बिनाइंटेटीफाइग 15 1995 में आपका केंद्रिय बहेस अरुसंदान संस्तान की सथाफन ती कहां थी कहा हुई थी लव्यू भाई हिसार हरयाना कॉछ लोग कर नाल भूल रहे हैं कुछ लोग हिसार भूल रहे हैं जहां पर आपका क्रेक्टान साम्सार क्या है हिसार हर्याना ठीक है हिसार में आपकी स्थापना हुई थी इसकी 1985 में भी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा ठीक है करनाल हर्याना यहाँ पर सोरी हिसार हर्याना है न तो याद रखना सभी लोग कि अन्हां गरा की है तो यहां पर आप लोगा अंगला कुश्शन है इस बहुत ही नया और इंपोर्टेंट कुश्शन है आपका कुस्सर नमपर एट आप लोगो दिख रहा होगा अब आरे होगी अब मिलों को अबाज आ रही हुए थोड़ा इसु चल रहा है सभी लाइक करो है ना मिल्कुल भाई बट यहाँ पर आपके बात करते हैं कि स्थान पर भैस प्रजिनल अनुसल्णान के अंद प्रारम हुआ था यह आपका जो सुमेड नामा के स्थान है वहाँ पर भैस अनुसल्ण अनुसल्णान केंद प्रारम हुआ था वहाँ कहां इस्थिद है वहाँ कहां इस्थिद है आपका यह सर बस बिजूल जाता है अच्छा थोड़ा सा प्रोब्लम आरें डेट बरक इसु की बज़े से क्योंकि आर बरसात और बोट टाइम से पूरा दिन निकल गया है बरसात ह होते होते हैं तो थोड़ा हो शकता है नेट बरक इसु की बज़े से होता है ठीक है उसके लिए आप लोगों सभी से मापी चाहता हो मैं है ना थोड़ा आपनों को मैनेज करना पड़ेगा जो आपका सुमें डाम अगस्तान है उस वहाँ पे 20 प्रतिल अंसंदान केंद प्र लो सोरी सर होता है यहां पर आपका आंसर यहां पर बुल्गरिया में इसका जो आनुसंदान संस्तान है आपका फैस का प्रतिलन और अनुसंदान केंद कहा प्रारम हुआ सार आप कहां से हूँ तर मैं भही है अपका ऍचातर पूट से हो कि कि कै चतर पूट है यह यहां से थंब करता हूँ मैं next part कि आपके बात करते है क्ऴस्टन नम्ब 9 जित्व कि तो अ भारत में हैं दुनिया की कितने पर्सेंट बेड़े हैं तो भारत में पाईजाती है फॉस्ट कि परसंट परसंट बार्ट में हैं यह यहां पर कहने का मतलब है सर गष्वत है कि दुनिया में कितने सब और बहुने जाती है वहया पर 12 परसंट बोल रहे है कि गौर्व यहां पर बिल्कुल यहां पर अपका जो भी त्रीपरसंट आशार कर रहे हैं बिल्कुल यहां और दुन आटीक है तुनिया की कितने प्रितिशत बेड़े तोकल भारत में पाईब जाती है तो डुनिया की तुनिया कि तोटल थ्री पर कहां सा इस्टेट आता है इसाब से सट पे भी और की शंक्या में कौन सा मतर से भाषी को काव देखने को मिलती है तेलंगाना में सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता हुआ करता हूँ यू और बेस्ट यहां पर देख सकते हो तेलंगाना अंदर प्रदेश और करनाटका यह तीनों है इंडिया में अपको देखने को मिलेगी अगर हम बात करें आप तेलंगाना में तो तेलंगाना में तो तेलंगाना में अपको 90 मृटर. आपको तेलंगाना में पल् conscious पि एनकृत विला मेंगी करनाकाब्रम कि अब tips कर लिखन सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पे आपनों देख सकते हो तो यहां पे आपनों देख सकते हो तैलंगाना आज प्रेस और करनाट का कहां कितनी भेड़ा है यह भी मैंने आप लोगों को बता दिया सब्सक्राइब करके रखा है अगर्ण कितनी मिलियन है भारत में अरुन अभी फिलाल में देखा जाए अगर भारत में वेड़ों की शनक्या की बात कर तो 74.26 मिलियन याद रखना ठीक है सही कुछन पूछा आपने कि 74.26 मिलियन अभी फिलाल में भेड़ों की शंक्या है लेटेस्ट डाटा के अंशा कितनी संक्या है फुल भेड़ों की 74.2 मिलियन याद रखना ठीक है फुल सपोर्ट है रही जी बस आप ऐसे ही पड़ा देरो थेंक्यू भाई सर आपकी ग्लास का टाइम के रहता है जीक सा आट बसे के आसपास वह टाइमिंग रहती है ठीक है तो 74.26 मिलियन आपकी टोटल भेड़ों की संक्या है फिलाल में अभी ठीक है और आप अगर हम बात करें आपकी तो पिर्थाम राज मैंने आपको तीनों बता दिया ठीक है इस चीज को आप लोग सभी लोग याद रखना यह आपका यहाँ पर एक करेक्ट आंसर होगा ठीक है आप लिडियो आप लोगो डाल रखी है आप लोगो देखते नहीं है। सभी लोग ठीके है आप लोग देखते हो नहीं मैंने ऊघ्ने करेंव हैस Radio हों सभी्तार लोग देखते हो इन सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा नेक्स्ट आपके हम बात तरते हैं अंगले कुस्सन की तो कुस्सन नमबर आप 10 नमबर कुस्सन यहाँ पर निकल के आ रहा है कि भेड की नसल है जो दुनिया वाली नसल के अंतर गताती है दूदु वाली नसल के अंतर गताती है तो यहाँ पर आप देख सकते हो भेड की जो दूदु वाली नसल के अंतर गताती है यहाँ पर ओप्शन भी दे रहा है कौन सी ऐसी बेड की नसल है जो दूद के अंतर गताती है तो क्या यहाँ पर आंसर होगा आपका या हसन, कुका, भातरवाल या उप्रुफ्त वैसे सभी, क्या यहाँ पर आपका परेक्ट आंसर हो, कौन सी ऐसी ब्रीड है, तो दूद वाली भेड के अंतरगर्ट आती आपकी, बता है बाइ सभी लोग क्या होगा इसे परेक्ट आंसर, शत्यम शाहू का यहाँ पर D. आंसर इकल क्या रहा यहाँ पर C आंसर कर रही हैं, और बैभी और कोई आंसर करना चाहेगा, धिक है, अनुष का जैन्नी आप चैन्सक में रही हैं, और किसज लोग सबने यहाँ इसे परेक्ट, सभी यहाँ पर गलत आंसर कर रहा नहीं, आप लोग ठीए state, गएग। यहाँ पर बेड की नसलों जो दुनिया में यहाँ पर option में आप देख सकते हो तो यहाँ पर B option के साफ़ से is a correct answer है ना यहाँ पर आपकी जो कूका breed है यह जो है दूद के अंदूद वाली नसल के अंतरगत आती है कौन से breed कूका याद रखना हसन भी आपकी बेड की breed है और जो है दूद के अंतरगत आती है याद रखना यह सर कंफर्म नहीं था ठीक है आप लोग याद रख सकते हो कूका सुना है बिल्कुल है ना कूका आपकी बहुत ही फैमस बीड़ की याद रखना है ना बेड के बारे मैं जैसे जादा कुस्ण तो आते नहीं है बड़ कभी क कूछ भी लेता है मुद्जाम में तो यह आपको कम चकम याद होना चाहिए कि जो आपकी कूका बेड़ है यह आपकी क्या है कि जो है आदूद के अंतरगत आती है ठीक है नेक्स आपके अगर बात करें कुस्ण नंबर 11 की तो आप लोग देख सकते हो कुस्ण नंबर 11 कि न Bak you can आता है है और ही कि कि क्या चाहिए नियुंट किस में से कभी-कभी जो अगल्चरम देखने को मिलने मिल जाता है तो आपनों को बतना ही तो दी आपकि जो बकिरी है बकिरी में कभी-कभी गल्चर्म देखने को मिल जाता है ठीक है गल्चर्म का मतलब पोन चार्चले पिदायो नहीं मईने को पूरा दिन मेरा काम भाइख up ऐ बड़ा चल रहे स्टड़ी तो पुरा दीन में निकल जाता है मेरा निम्न-मैंसे किस पसमें कभी-कभी गल्चरम देखने मिल जाया घल्चरम आपका जर्रम क्या होता है बकरी में आप देखो के तो मिलता है। उसको जनली गल्चनम बोलते है तो यह घ्री जननी करके आप लोगो नहीं पता हो तो आप लोग वहां पे जूड़ सकते हो। कि आपको बदा दुँग टेलिगराम चेनल पर ठीके वाहँ तो यहाँ पर कृस्तर नमर टोट आपके निकल कdı आ रहा है कि गंगा तीरी गाय़ की किस पर शाइब इसके बारे में आपने पहली बात कर लांदू को पया तक कहांके आपको तो पहलेму तो सोफ है आदա पाइजा में आंसर कर रहा है तो यहाद रखना सबी लोग बहुत ही important है आपके लिए इक्जाम में पूशकता है नया कुसर गंगा तेरी और बहुत ही अच्छी ब्रीड है ये गाय कि आप भी गंगा तेरी बहुत ही पैस्ट ब्रीड माने जाती है वाई गंगा तेरी उत्तर पुदेश मों कहीं कहीं आपको जो है जन्रली बिहार में भी ये देखने को मिल यहार भी याद रखना सब्सक्राइब बिल्कुल कल आपने बाइलीजी क्लास रखने वाले अधित यहां पर आपका जो है गंगा तेरी मैंने आपको बताया उत्तर पडेश और बिहार का कुछ छेत्र यहां पर किस्य मिलकर गंगा तेरी का उत्पत्ति स्थान माना जाता है अब आप लोगोंने एक ब्रीड सुनी ओगी बहुत ही आच्छी ब्रीड माने आती है आप लोगोंने कभी जो है अपकी ब्रीड है कौन कन क aired बद बता हैंग। कौन कर्ठ के बारे मं अभी तक सुना है बहुत इंपोटेंट इसलिए मैं इसके बारे में जिकर करना हूं यहां पर कि कौन आपकी ब्रीड इसका सबसे इंपोर्टेंट करेक्टर क्या है वह अनजली सौनी नो सर और सर कैसे हो बिल्कुल भाई ठीक हो आपके से हो जीते जीत ह तो यहां पर बोलते हैं तो मैं आपको सबसे इंपोर्टेंट यहां पर सबसे करेक्टर क्या है यहां पर कॉनकर कपीला का सबसे यह क्या है तो यही याद रखे कि बिलों करती है यह इंगलिस में करो सर यह इंगलिस में यह भाई ठीक है यह आपका कॉनकर कीला इंगलिस में लिखेंगे ठीक है तो यह आप देख सकते हो Goa और महराष्ट की breed है second इसकी जो important बात है कि यह A2 Milk के के लिए बहुत ही famous है ठीक है A2 Milk होता है इसके लिए बहुत ही famous मानने जाती है आपकी breed A2 Milk के के लिए कौन सी breed ओन कन कपीला मोक टेस्ट कप्षे चालू करोगी सर बिलकुर आप कर देंगे भाई ठीक है अभी वेट करो थोड़ा सा तो यह यहां पे जो आपकी ब्रीड है एक एक टू मिलकी के लिए बहुत ही फेमस ब्रीड माने जाती है कौन सी ब्रीड कौन कन कपीला करके यह ब्रीड है आपकी बहु सर्व पैलो की है नहीं भई आपका यहां पे कौन कंपील पील या ब्रीड है वह दिए अपक्वशब करो आप्टेिक है न मैं आप Sedarmul में आपना जो सब्सक्राइब आपके बिलॉग कर तो कहा से विलॉग करती उत्तर्पदेश से बिलों करती और बिहार के चित्र से सही बिलॉँ विलॉग करती है तो यह आपकी एटुम मिल में बहुती कम मतलब खार जाता है इसलिए जीडो बजट फार्मिंग लिए बहुत ही फेमस है और यहां पर आपका मतलब है यहां पर मतलब होता है कि जो है अपने को देशी और सुद्ध दूध राप्त होता है तो यहीं बताना पूरा एड्रेस बिल्कुल भाई अब एड्र इसको बोलते है ठीक है इसको ही बोलते है यहां पर उसमें केरोटिन की मातरा जाता होती है इसलिए जो है सब्सक्राइब करेक्टर में आपको बता दी कि जीरो बजट फार्मिंग एक्जाम में बिल्कुल पूंच सकता है आप लोगों सही बिल्कुल इस बात को सभी लोग जो भी अवे फिलाल में फिट्टी नाइश नोग लाइब हैं वह सब्सक्राइं इस्टार लगातीी लिखता है कि जीरो बजट फार्मिंग के लिए आपको जीरो बजटा फार्मिंग के लिए कौन से ब्रीर गर्षिए सर बता है कि यहां पर बात करते हैं कुछ नम्बर 16 निकल रहा क्रिश्टना घाटी नसल है यहां निकल क्या रही है यहां पर कुछ्छनस नसली के बारे में ज़्यादा से ज्यादा लिख्या आया है ठीक है, कोई को पिला, ओके, ओके, बिल्कुल है ना, सर नमबर तो, नमबर राजन, रागे बेंदर बाई, आप टेलीगराम मेरा चैले पर जूट सकते हो, वहाँ से आपको सारी जानकारी मिल जाएगे, ठीक है, आप परसनली मेंको मेसेज कर सकते हो, मेरे टेलीगराम गुरूप से एग्री जन्नी करके है, आपको कोई भी दिक्कत हो, आप मेंको परसनली मेसेज कर सकते हो, लिलीं कर दे को चैनल को जरू सब्सक्रीब नहीं किया सब्सक्राइब ।si है यहाँ पर कि italiano गाटी नसल है यह कहां से बिलोग करती है आप टिर्ष्णा गाटी नसल बसंत यहां पर किंग बोल रहा है कि नंबर से दो सर थीखे यूपी सी एटी का कोर्स है सर क्या हाँ निकल दुबे मैं कुछ है मेरे पास में सेंड का दूँगा तीक है आप लोग बेट करो सबी कृष्णा गाटी नसल कहां से बिलोग करती है किसकी नसल है बैए क्रिश्णा गाटी गौट की ब्रीड है बफेलू की ब्रीड है सी किसकी ब्रीड है घाए डरी समखिस लोग को और jeśli ना हम से जानते हैं एक किस नाम से जानते हैं। पिल्कुल यान इतना तो बनता है टीक है वैश्यक आपको चेतर है यहाँ पेर इसको बोलते हैं az रखना भाई सभी लोग ठीक है बिल्कुल आदेति राज जो है केमिस्टी भी क्लास चलेगी बैलोजी आप बेड़तों करो ठीक है मैक्स वोलिगर तुम बहुत इंटलियंट हो सही मैं अच्छा तो करनाट का जो यहां पर है इसका ओरिजर इस्थल माना जाता है यह गाय की बहुती फेमस ब्रीड है आपकी किसना गाटी और किसना बेली है ना नेक्स आपके हम बात करें अंगले किसन कुस्सन नमर 14 नमर यहां पर कुस्सन निकलके आ रहा है में कि बरवरी बरवरी बकली का ओतिपती स्थान यहां पर पूछा हुआ है फई ना सर आप दिख नहीं रहे क्या बाई बसंद लिख नहीं क्या धखना है ब्लुकुल करनाट का बिल्कुल यहां पर कर दिया से क्या देखना यहां पर सब्सक्रार टो सब्सक्राइब करनाट को इसका और भी अफ्रिक है पंजाब आंधरा प्रदेश या सुरक इसका और इसन क्या इसे एक नसल है बहुत भी फेमस नसल आपकी ब कर लेंगें अगर आप लोग पढिने के लिए छ मैं पर तो अठाबा उसे इस धने जम न लिएन जमना पानी है इताबा तीक है यहां पे आपका चुएist पूर्वी अफ्रीका याद रखना थीक है जो बर्बरी यहां पे इसका उत्पत्ति इस्थांग क्या माल जाता है यहां पे आंसर क्या लेंगे पूर्वी अफ्रीका इसलिए मैंने यहां पे इस तो पुर्वी अफ्रिका या नहीं जो इस्टन अफ्रिका है यह आपका जो है बर्वरी का हएं बहुत ही थिमास मतलब उत्पत्ति स्थान माना जहता है नहीं सर शाम को सही है ठेक है भाई साम को ही रखेंगे ठीक है बर्वरी तो आप लोगों को पता इसका प्रवरी को और ब किसका बरबरी बकरी का और City of God के नाम से इसको जाना जाता है सब भी लोग याद रखने बई सब 7 बज़े सुबहे की टाइमिंग दूसरी क्लास जबाते हैं अच्छा वाई तो यहां पर 1.5 से 2kg के आसपा जो आपका इसका बरबरी बकरी का इसको City of God भी कहते हैं और 4.5 इसम बशंत कींग के आँपर बोल रहे हैं कि इस सरे कितने बज़े से चालू होती है और बज़े से आपकी कलास रहते हैं ठीक है आठ बज़े क्या सपास आप किसी चीज से पढ़ते हो बता दो अच्छा वाई पढ़ने के लिए बुक से है यार तो तुम लोग पढ़ते हुआ सब लोग सब्सक्राइब, सबी लोग याद रखें, नेक्स्ट बीलकुल बात करें, नेक्स्ट आपकी यहाद करें, से किन इसका साइज भी स्टा होता है ने हैं इसका सब्सक्री बजन कि फेलिक चालिस कि यहाद है कितना 35 से 40 kg की आज पास ठीक है थार पात कर अच्छा सर आपकी चैनल नहीं आता है टेलिग्राम पर आज आएगा भाई ठीक है आज आएगा आपका टेलिग्राम प्रदी भाई आप डालोगे एगरी जन्नी आपको मिल जाएगा बिल्कुल भी आप पटेशान मत हो बागी सब्सक्राइब करना चाहते है तो वहां पर आप लोग जूट सकते हो ठीक है सर ठीक है भाई लोग नेक्स्ट आपके हम बात करें कुछ सरमर फंदरा की तो भारत में सबसे अजिक सबसे अच्छी गाए की दुई-काजी नसले आपको पूछी हुई है डवल परपस ब्रीड आपको उसकी पीडिएफ चाहिए क्या आप मुझे सुनदा की दे दो अच्छा बाई सन इस्टाग्राम पर मेरे मिल जाओंगा मैं ठीक है आप वहां पर भी जूट सकते हैं जिसको टेलीग्राम पर प्रोग्लम आ रही तो वहां पर भी आप लोग जो है जूट सकते हूं यहां पर पूछा हुए दुई-काजी नसले कौन सी है यहां पर बेस्ट ब्रीड ब्री किसान की सबसे पहली पसंद भी इसको बोलते हैं नबल ओमने बिल्कुल यहां पर ए आंसर है ठीक है यहां पर क्या होगा किसान की पहली पसंद किसको बोलते हैं सबसे पहली पसंद होती है किसान की हर्याना किसान की पहली पसंद भी इसको बोला जाता है किसको आपकी जो हर ब्रीड ओटी इसको है ना थार पार करती सर नहीं बाई यहां पर आपकी दुईकाजी सब्से कोई ब्रीड है तो मैं आपको बता दू हर्याना ठीक है हर्याना इसार बैस्ट आंसर ठीक है और भी सकते मतलब जो है सबसे ज्यादा उत्तम माने आदे इसके बेड़ किर्सी कारो सबसे सबसे बैस्त बैल कोंसे ऒते या सार इसके होटे तो आपको याद हogना चीन हर्याना के ठीक है सबी लोग याद रखना का आंके लोग नियुश चıtके इकलिए ना प्रेजेंवल भी करों से टृकती चीशेंड करो देटेट 120 वाई जाएंगे इंस्टाग्राम पर भी मिल जाएंगे तो यह गलग चीजे नहीं चलाया करो बट इसका सही उपयोग किया करो ठीक है कोई बिल्कुल उसमें गलग बात नहीं है सर फाल्दू कमेंट पर ध्यान मत दिया गरो हाँ बिल्कुल ठीक है नेक्स्ट आपका हम बात करें भारत में सबसे अच्छी गाय के गुई काजी नसल कौनची है तो यहां पर हर्यारा आपका करक्ट आंसर होगा नेक्स्ट आपके हम बात करें अंगले कुशन की यह आपने सह सबसे अधिक लंबे कानवाली नसल कौन चीङंए आपे तो व्ल्ड हैस लॉंग own your सभी मतलव हिहां भी सब्यों खंटि कौन सब सबसे सबसे लंबे कान मिल जाएक कों recrui तुमान सबसे quand लंबे को दो लोही नसल की नसल होती जिसके दुनिया मैं सबसे लंबे कान तीक है लोही बिल्कुल पर अगरवाल ठीक है इस आ परक्ट आंसर क्या होगा सी दुनिया में सबसे लंबे कार अगर इछी ब्रीड के होते हैं तो वह लोही नाम के आपकी ब्रीड नसल है इसके सबसे लंबे कान पाए जाते हैं याद रखना सबी लोग ठीक है मैरीनों भी आपकी जो है फेमस यह बाट उन्हें के लिए बहुत ही फेमास भीड है आपकी मेरीनों ठीक है बड़ इसके इतने काल लंबे नहीं होते हैं सब्सक्राइब काल लंबे आपकी लोही नसल के होते हैं ठीक है याद रखना तो यहां पे सी इसा करेक्टा आंसर ठीक है वही नेक्स्ट आपकी अगर हम बात कर कोष्चा है कुस्टन repent 17 कर दिख रहा है कि आप है कोरी डेल कोडि बेल से प्राप्ट होता है वहीं कर डेल नाम के बेढ की नसल है इससे क्या पिर आप्प से इसे छए सर्वोर्तब ़ूर प्राप्ञत होता है या आपका सर्वोर्त्तं माक्त्रा अको सर्वोत्तम बाल दो है शब प्लीजर कर रहा है है एक कर राप्त होता है क्या होता है रसफोन आपकी इसले पेड़ की से क्या प्राप्त होता है कि तो नमर 17 का अंसर करें सब्लोग कैसी प्रीड़ है आपकी दूइक अजिप यह तो यहाँ पे सर्भूत्तम माश्वली ब्रीड है तो यहाँ पर जो भी आपका टी आंसर करना किस कोई भी आपके डी आंसर नहीं करना है बहुत सभ डया सभी लोगों का क्योंकि कोई भी किया रूद है अभी और सकते क्रेक्ट उपम डिंगल निकल के आया Όतो आपकी बेड़ है वह डावर परेड़ है रहिए याद रखे कि एकलोती ऐसी ब्रीड़ है थो आपको बिभेड़ किसी आंसर कर रहे हैं तो नहीं आपके सीनियों का सर्वुत्तम बाल के लिए नहीं पाई जाती है ना सर्वुत्तम जो आपके यहां पे उन के लिए आपको पता है मेरी नो है सरवत्तम मून के लिए ब्हेर दो छिसे कए आँ पाए लुगे का या कंसос है मेरीनो अपकी सरवत्तम मून के लिए ब्हें सरवत्त के लिए आपकी प्रीड लुक्त बहुत ही फैमस ब्रीड है नंबर दिक अच्छा इसाद डेल है सर नहीं भाई वेदान कहां पर हिसाद नीए ठीक है आपको बता है तीक है मेरी नों के बाद आपकी बुलेट होती है पिर आपकी पूलवर्ट होती है बट यहां पर मास की भी अगर बात कर तो मास के लिए सबस चोटी बातों में ये सक छोटी-चोटी बात हैं क्लियर हो đीच यह ठीक है exam में आगया तो फिर्ट्या करोए गलती करों पता है जहां भी कुष्टन में confusion आया जहां भी कुस्टन में confusion आया वहां पे 100% कुस्टन आपका बलत होगा ठीक है जहां भी खुशन में चला यहां आप मानके सब्सक्राइब लोग तो यहां पर आपकी डबर परफस बीड़ है और खाल के लिए सबसे फैमस बीड़ को चाहिए किसी पर खुशन के लिए एक ही लिए इसकी बेड़ की बहुत ही फैमस है कारा कूल याद रख सब्सक्राइब कि कि गाय को उजलि सिंधी गद्धी लोही दूइकाजी में आती है तो यहां पर अपने से स्फ मुछा हुआ है कि गाय की नसल को उजली सिंधी कहा जाता है na सब्सक्राइब बताएगा यहां पर किसको बोलेंगे सभी लोग आंसर करें यहां पर यहां पर कुछ लोग सिंदी भी करेंगे यहां पर यहां पर कर तो मैं आपको बता दूँ गाय की जो नसल है जिसको उज्दी नाम से नाम से कहा ना तो इसको उज्दी सिंधी भी कहा जाता है उजली सिंधी के सासर इसको सफेद सिंधी याद रखें सफेद सिंधी ठीक है इसको सफेद सिंधी भी कहा जाता है किसको थार पारकर को शभेद सिंदी ऊजली सिंदी ठीक है ठारी भी इसको कहा जाता है ठारी ठारी भी इसको बोलते है किसको ठार पार कार कॉछ यह इसके नाम है अगर हम आपके बात करें तो ये रज़स्थान की रजहुत्तान की बहुत ही फार कार ओith राजस्टान की बहुत ही फैमस भी यह राजस्थान की बहुत ही प्रिस्टीरिवी कहते हैं याद रखे सभी लोग है ना तो यह पहुत ही इंप्वर्टेंट है कुछस्टन है आपका सबसे अच्छी ब्रिदें निश्टानी परिष्टे लिए और अगर बुला जाए तो बहुत ही अच्छी और बेस्ट ब्रीड है आपकी उच्छी सिंधी कहते हैं थार पार का को ठीक है नेक्स्ट आपके हम बात करें अंगले कुशन जी तो कुस्त नंबर यहाँ पर आपका निकल के आ रहा है कुस्त नंबर 90 नंबर कुशन ठीक है तो 90 को लाने पड़ेंगे minimum minimum 145 या 140 के असवास आपको नंबर लाने पड़ेंगे GMKB के लिए जनल के टग नीच अगर हम आपसे बात करें ठीक है क्यों कट ओफ इसवार हाई जाएगा वही सभी लोग तो हसिया या दराते नूमस सिंग हसिया या दराते नूमस सिंग भेज की कि कि लेहां है दो कि लाग को ओन्स नूमस सिंग्ञिंग या आनसर दें यां को सूर्ती मुर्रा भाडा यहां नांगपूरी तो क्या यहाँ इसकाatri祂 सबसे बड़ी करतलिमजीन है पहला है कालाना जीन दूसरा राजिसमन जीन तीसा नक्की जीन जोता महतं समय जील यहां जैसे में जील राजिस्तान की सबसे बड़ी करतवी में जील है इसलिए आपका डी ओप्शन एक्जाम राइट अपसे लो जाएगा अगला प्रसंद किस व्रक्स को तार का तरफ प्रफ्रक्स का जाता है पहला है नापपनी दूसरा है खेजिडी तीसरा है बर्कद प्रफ्रक्स को तार का तरफ प्रफ्रक्स का जाता है पहला है नापपनी दूसरा है केजडी तीसरा है बर्गद चोता है दूसरा है दुसरा है तरफ टी दौरारी कविताकर के लेका कौने पहला फिंद नापस सघ्लित यह को त्रीव डालेंस, लिख भूर्पस कहा लिए घृति तरछा है बर्फियृ कोईंस। जो पूरे के पूरे तीन नमबर दिलाएगा जर्थी दोरारी कविता के जो लेकर के बिल्कुल कने अलार सेखे हो जाएंगे जो जो की मौ से बजाएंगा जाएगा जाएंगा जाएगा आसापूरा माता किस वंस की कुल देवी है पहला है चोहन वंस, दूसरा है रपोर वंस, तीसरा है खेंची वंस, चोहता है गोल वंस, राइट अंसर मतना है दोस्तों आपको आसापूरा माता किस वंस की कुल देवी है पूरे के पूरे आपको त्री नमर दिलाएगा अपला पसंदेखे चटा प्रसंद है राजिस्तान में ब्लू पोर्टरी का परशिद केमरे बहुत इंपर्टन प्रसंद है पहला जैपूर दूसरा एलवर तीसरा पोर्टा चोता उन्हेपूर दोस्तो राजिस्तान में ब्लू पोर्टरी का परशिद केमरे कौन सा है बतना राइट उन्हेपूर दोस्तो राजिस्तान में संगीत अकादमी इस्तित है राजिस्तान में संगीत अकादमी जो इस्तित है वो जाएगा जोगपूर आपको तीन अनका दिलाएगा अगला प्रसंट के और बड़े नमा कोश्टन है राजिस्तान का सब से पहला कोलेज इस कहां पर कोला गया था पहला अपशन है दोस्तो पहला उपसे है दूसरे जोद्पूर तीसा अजमेर चोटा है जैपूर तो दोस्तो राजिस्तान का सब से पहला कोलेज जो है तो आप जो जो आपका तो डाई अन्सर हो जागा आपका ह 뻗ा आजमेर में जो है राईजितान का सबसे पहला कोलेज को लाला जाता है इसलिए C घैच्था प्रसन है लिए और जैच्पर प्रसनिगте देश वा कर दोंसों इस पाफी जान मंदिर है जिए को सभास्ट करें कर दो कम दोंसों फरॉप्ड उन्होंने ही एक प्रेसर इसका निर्मान कराः था जो दार्नक्षा है उन्हाने जो है रनाटपूर जयन मंदिर का निर्मान कराःता पाले जिल्ए में इस्तिते हैं तो कितने खंबे हैं उसमें पहलाई 1.100 चमाणिस हैं हाले प्रसमिंदे 부탁 केहां दोस्तार कम यह सम्ब और उसंद नहीं दुस्तार को बहुत ही तो धीले ट oppose रेंडा मता चोबता रलाषल की सचEMA के साथ वह भ्रतकों के बात ठोछु ग bothers नहीं को जाएके दैक। फैस जाज को ते दिद भाट करें तो अब पूरी रजेतान में तो और लुक जयात्या लुजान्य काई से लुद्धो तुर्व धाधा मता है कि करी लुद्ध्ध लुद्धोद मैं不用 अझिवर्ण क्रलाक। जो हडुत की सबसे ἂरें पुरस्षार की चेतर में दिया जाता है। पूरे के पूरे आपको तीन नमर दिलाएगा महलना पुरुषकार आपके खेल बुच से समिन दीते हैं दोस्तों अगले परसंट के अबड़े किस वरस से केम्देश चासित परदेश अजमेर महरोड है राजिस्तान में मिला किसी वरस से केम्देश चासिप परदेश अजमेर महरोड है राजिस्तान में मिला था राजिस्तान में राजिस्तान में जो आएगा सर लेगे पर साथ समावत करा अंदे नाम में से लिए राजिस्तां में राजिस्तां में साथ साथ मका मंदिर आ हैं पर बंदार सिर्ट नागदा को शोगता पार बंदार दिस्तां से वाहता हुआ है जो मंदीर है इस्टी थे इसमें सी ओप्षन एंदम राइट उप्षन जाएगा अगले पसंद के बड़े सद्रवा परसन है मेवाती बॉली से संबंदी थे जिला है पहला है जैपूर दूसरा है सीखार है तीसरा है कोटा है चोटा है अलवर राइट अंसर बतादा दोस्तों मेवाती बॉली से संबंदी थे सिक्याइब आगए अरेट इसे संबंदी थे लेकिन अब मेवाती से संबंदी थे दोस्तो दी ऋप्षन एगगा ऑलियत अटारे उससन है जय कोटा है जोट्दाar में राजिस्तान लोकसे भायो कादिक्स कोन ने राखिस्तान की बी एस टीशीर हो हो या पिर प्राइट हो में जो है । अप्र नाम ओर o fís है वार्तमार कोना दिक्स कोन है कि अगासर की बात करें ने टाल ने राजिस्तान विदानसभा के अध्यकרי您दा सिंग बना दोसरा दिविया सिंग उल्टर सनी ऑलता असल से कोघार कुछ राजिस्तान विदानसभा के अध्यकश कुछ राइट हमसुद्टण sìप जोच्श को जा है नियू ब्लाइड ऐसू ग्नार इस नियू सबस्थ के राइड़तान फ naar मरत्र मीद्जाद में भञाइव ल्क बातान साथ कि उर्थ ग्ला म現在 करके रटाहि घ्थ वो सब्सक्राइब नहीं आप ने जिस्वी नहीं होग। कि श॥े रास्ट पती होगा कियूंकि नहीं आजजिस्वीत नहीं से जाती है राई प्सषण करो लाई, पिया प्रामुटर लाईए बची सब्सक्राइब तो आईगा नहीं, बचल कोनछा बासवड़ा? ठीक है चलिए अगला प्रशन है साथियो और बेहदी इंपोर्टेंट प्रशन है अगला की राजस्तान में इनमें से कौन सी रभी की फसल नहीं है तो रभी की फसल इनमें से कौन सी नहीं है राजस्तान के अकोडिंग बात करनी है तो राजस्तान के अकोडिंग बात करें तो गेहू रभी किया है जो रभी किया है चना रभी किया है लेकिन बाजरा क्या है बाजरा अपने किस की फ़सल है दोस्तों जी हाँ खरीब की फ़सलों में सामिल किया जता है बाजरा को ठीक है चलिए अगला प्रसन है राष्टिय सरसो अनुसंदान केंदर कहा पे है बिल्कुल इस सरल प्रशन है राष्टे सरसो अनुसंदान के अंदर अपने सेवर बर्थपूर के अंदर इस्तित है ठीक है चलिए अगला प्रशन है मैं तुन प्रशन है कि निर्म में से कौनची एक मीठे पानी की जील नहीं है तो दोस्तो यानि कि ये प्रशन कहरा है कि इन में से एक कौनची खारे पानी की जील है तो पिचोला मीठे पानी की है आनसागर मीठे पानी की है पुसकर मीठे पानी की है लेकिन तालचापर जील चूरू की अपने किसकी है खारे पानी की जील में शामिल है चलिए नेक्स प् में भी मैदनी छेत्र में अपने बाजरा बोया जाता है ठीक है चलिए next persons बारे में बात कर लेते हैं तो next person बेई important person और कहरा है कि राज़तान में सबसे छोटा कृशी जलवायु प्रदेश कों Japan चाहे तो satu में सबसे छोटा कृशी जलवायु नदी नहीं है यानि कि ऐसे कौन सी नदी है जो अंत्य परवा की नदी नहीं है अंत्य परवा की नदी नहीं है अंत्य परवा यानि कि जो नदी अपना जल और केवल और के वह रास्तान के अंदर अंदर ही अपना जल दिखेरती हो बहती हो रास्तान के अंदर अंदर ही बहती उसको बोलते हैं अंतर परवा की नदी ठीक है अब ऐसी कौन चीह जो रास्तान के बार भी बहती है तो important question बन जाता है साथ आपने इस question के बारे में सुना भी नहीं होगा बिल्कुल important question है क्योंकि link नदी के बारे में साथ मुझे आपको पता है कि आपने पहली बारी सुना होग ठीक है और link है मेंटा है खंडिला है ठीक है चलिए next question दोस्तो और बेदी important question है कि राजस्तान में सबसे बड़ा कृष्णी जलवाईव प्रदेश कौन सा है तो राजस्तान में सबसे बड़ा कृष्णी जलवाईव प्रदेश आपसे पूछ ले तो first c यानिकि अती सुष्क आन्सिक सीचित छेतर अपने राजस्तान का सबसे बड़ा कृष्णी जलवाई प्रदेश की छर्णी माने वाला भाग है ठीक है first c यानिक अती सुष्क आन्सिक सीचित छेतर next question है कि निम्ड में से कौन सी नदी सामर जील में मिलने वाली नदी कौन सी आ जाएगी next question है कि निम्ड में से कौन सी नदी जापूर जिले में होकर प्रवाइट होती है जापूर में बारण गणाई होती है जो अपने बहराज की पाड़ेंट से निकलती है नीचे दीगे राजस्तान के जिलों में से किसकी सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती भई पाकिस्तान से किसकी सीमा नहीं लगती श्रिक नंगा नगरी लगती है जैसर में लगती बाड़ में लगती है जोतपुर की नहीं लगती ठीक है अब अनुगणी की भी लगती है ठीक है ये भी याद रखना, निम्री के दिजियों को में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है, इसके बारे मताना है, एक तरफ वन्नी जी अब्रान एक तरफ है जिला, और बेर इंपोर्टन प्रिशन बनने वाला है, सज्जनगर उद्यपुर में है, सही है, रामचा गर दोनपुर में है तालशा पर चूरू में बच्सा कौन सा से अगर, शिरोही जिले में इस्तित है, नहीं है, चलिए। करम में सही है मतलब कि बड़े से छोटे की करम में कौन सी सही आजाएगी नीचे दियेगे option के according बात करना है तो बड़े से छोटे की बात करें दोस्तों सबसे पहले सेर आजागा फिर तेलवाड़ा फिर जर्गा फिर आचल लगा राइट आंसर उप्सन नंबर भी जर्गा फिर आज़ेगा तीक है इसके बारे में option नंबर भी राइट आंसर ज़ेगा अगलाए निमल के तमें से कौन शी नदी अपना संपूर्ण प्रवाय राजस्तान में ही सीमित है यानि कि राजस्तान में ही बैने वाले नदी एकमातर नदी कौन शी surrounding कौनल शीए अगला है कि रावत बाटा और अनुए कूल गर電व में से किस जिले में आउस दित है भी रावत बाटा का पर आप सोजने जिले में है तुछ चित्तोर में है Erido هو albums मर्दा राजस्तान के किस एडलवाई छेचरों मिनती है तो Erido caférus मर्दा है उर राजस्तान के दूस्तों बात करें तो राजस्तान के सुस्क छेचरों में जातर देखने को मिलती है Eridoıs heartfelt चलिए अगला प्र liaison है कि राजस्तान में लाल लोम बरदा मिलती है तो राफ्तान में लाल लोम बरदा की बात करें दोस्तों तो ये जातर अपने उद्यपुन में मिलती है अगला एक निमले कितमे से वैजिला जानती नदियों का संगम होता है तो कुराल नदी का संबंद, निमलिकत में से रास्ता निए किस जिले से है, कुराल नदी का संबंद, किस जिले से है, तो इसका जो right answer आ जाएगा दोस्तों या जाएगा बूंदी जिले से है विस्व जैविता दिवस कम मना जाता है, बिल्कुल बेदी important प्रिशन है, इस तरह से प्रिशन भी आपसे पूझ जा सकता है, 22 माई को मना जाता है, विस्व जैविता दिवस अगला प्रिशन है, कि project tiger वर्ष किस वर्ष में आरम में किया गया था, तो project tiger, जी हाँ दोस्तों project tiger, important प्रिशन बन जाता है, project tiger, तो ये दोस्तों अपनी 1913 में लागू किया गया था important question है, अगला प्रिशन की राजा अजमल किस लोग देवता के पिता थे, तो राजा अजमल अपने किस लोग देवता के पिता थे, बेहदी important प्रिशन बन जाता है, और ये राम देवजी के पिता थे, राजा अजमल अगला है कि राजसम्बन जिले में इस लोग कला के लिए विख्यात है, तो मुले लगाओ आप सब को पता है, ये अपने मरण में मूर्ति कला के लिए प्रिशिद है, मुले लगाओ राजसम्बन का चलिए, अगला प्रिशन है कि जैपूर चित्रकला सैली की विशेस्ता परगरती किस सासक के काल को मना जाता है, तो यानि कि जैपूर चित्रकला सैली को उचाई ओपर किस के सासनकाल में लाया गया था, तो इस सवाई प्रताप सिंग के सासनकाल में ही जैपूर चित्रकला स विद्रो के समय मेवाड का पोलिटिकल एजेंट कौन था तो पोलिटिकल एजेंट मतलब पी ए कौन था अटरो से ताउन के विद्रो के समय मेवाड का तो मेवाड का आप सबको पता है कौन था भई मेवाड का सबको पता है सरी तो सबको पता है तो बताओ कौन था तो कप्ता कठावा यह कणावा ठीक है चलिए अगला फर्षाय सिंग के दूस्तो बेढ़ इंपोर्टिन परिशन है कि 1793 में सवाई जैसंग के बाद जैपुर की गद्दे पर कोन आसिन हुआ तो 1793 में सवाई जैसंग'd अगला है कि मेवार के किस महाराना ने अजमेर दरगा के लिए चार गाउं अनुदान में दिये थे और ऐसे महाराना का नाम था महाराना जगत सिंग दिती है मुगनों से निरंतर संगर्ष में रहने वाला मारवाड का सासक कौन था तो मुगनों से निरंतर संगर्ष में रहने वाला मारवाड के एक मातर्ष रासक चंद्रश हैं तो जिसको मारवाड का प्रताबी कहा जाता है ठीक है चली प्रदान मंतरी को नियुक्त किया गया था प्रदान मंतरी को नियुक्त किया प्रदान मंतर प्रदान मंतरी को नियुक्त है अगला सातियों की सहल्य ी बाढ़ी रादस्तान गी इक सेर में कि इस्तित बताये। भहत ही इंपोर्ट में इस्तित है सहल्य की बाठी अगला सुर्यमल मिशन इसको मिशन विकोते हैं ग फ rates कि राजपूत राज्य reliedится की अगला है गोसुंडी सिलालेक निवन में से किस लिपी में लिखा गया था तो गोसुंडी सिलालेक दोस्तों आप सबको पता होगा यह अपने किस लिपी में लिखा गया था तो ब्रामे लिपी में लिखा गया था किस एक रपन स्थन से जुते हुए खेथ के साक्ष परप्थ हुए हैं जो में से प्राप्त हुए हैं लेकिन गुमा फिरा की पूछने का अंदाज आप देख सकते हैं कालिपिंगा वर्तवान गंगानगर में किस नदी के काठे में इस्थित है तो भाई सब को पता है घंगर नदी के काठे में इस्थित है ठीक है चाहिए अगला और बेहती इंपोर्टन प्रेशन है निम्ड में से सुम्रित नहीं है एक तरह पुष्टक एक तरह पर लेकक तो बताएए कौन सा सुम्रित नहीं है रास्तान जीके का बेहती इंपोर्टन प्रेशन है दोस्तों बताएए तो बिसल्देव रासो नरपती नाले दुआर खुमार नासो तरमत विजय दुवारा वैली कृष्मन रुख्मनेवी प्रत्वरा रठोड के दुवारा ओड्राव जैचिरो चंद सीवदास गांडण के दुवारा नहीं लिखा गया ठीक है ओप्शनमबर दी ही राइट आंसर है आजएगा चलिए अगला प्रश्ण है कि र या जिए अधिन के जिले में पत्थर माल होली परश्ण है नई पत्थर माल होली कहले जाती है अगला है कि दुवेंसर को तो आपसे पूछ लए तो यह कर वाई खाल सा खाकी नागा और राज़ता के सम्परदाई की भागा तो खाल सा खाकी नागा ये अपने संपरदाई संटेज्इनों संपरदाई लिया ग collector बेद इंपोर्टन प्रिशन रसाइन सास्तर में उस मिसंट को क्या कहते है जो समरूप हो तदा जिसके अब उसको आसान इसे पैचान नहीं जा सकता क्या कोते है उसको समरूप ही कहा जाता है दोस्तों क्या समरूप कहा जाता है आगला पारस मोंबती के जल्ने के प्रक्रम में सामील है क्या सामील थो तो बोतिक और रासाइलिक दोनों अभेकिलिय की प्रसन्ट थो मोंबती Lynёт कि ड्रावंइन के प्रसन्ट पोछ जाता है तो बोभती प्रक्राव्य् gets vérit अगला करका कौंछ बदा नाम क्या है अगला प्रशे है नाम Sulfuric Acid क्या Sulfuric Amul Option है? पहला Option जैए हो जाएगा अगला फ्रसंट Hydraulic Amul का अन्य नाम क्या है? Hydraulic Amul का अन्य नाम है प्रसंद आपके सामने है इसका Option सही हो जाएगा Option सही Option No.3 अगला फ्रसंट उधे दर भी Coupleужд का सही होँदार का कुछ सा है एल्टू क्या एल्टू सी ओथरी क्या एल्टू ऊप्सन वी अगला परसंड वेडिन पाउडर कुसका मिश्रान होता है यह वह तो वह शुडियम हाइव राघॉजन कार्पोरीर्ट दा टाटरिंड एसेड का एक मिक्सर होता है को सा उसन में और हम सही हो लाइक हो संपिस्पान यह मिश्टात नहीं बताना कुन इस रूप के इंदर प्लास्ट जिसको लिए कि आलिका में हेलोजन के साथ रखा गया किसको रखा गया दोस्तों पदेए को बाल्ट और इसको बाल्ट और निकल को रखा गया दोस्तों बहीं सही हो जाएगा अगला प्रसाइख कि ट्रा इकलोरो मौ फ्लयोरो मिन्थं कहलता है क्या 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 था दोस्तूं штami क्या फिरियोन इलै exhale क्या थे क्या है उसन और रहेuster हीरे और ग्रेपाइट के समद्ध में कौसा कतन असत्य कतन बताना है हीरा एक प्रकदास रंचना है दो पड़ते मंडरवाल बनों के द्वारा जूड़ी रेती है ये क्या गलत हो जाएका किसी पिंड की उस गटी को क्या कहते है जिसकी कुछ समिफ के अंतराल के बाद पूर्णा वर्धी होती रहती है उसको क्या बहुते है दोस्तूँ उसको आवदी क्या आवदी गदी कहा जाता है और सा उप्सन उप्सन पहला अगला प्राशन जब किसी पिंड को दर्वे में डुबाए जाता है तो उस पर क्या कार्य रहत होता है तो इस पर क्या कार्य रहत होता है अगला प्रासन की सिधानथ पर कार्य करता है रोकेड दो तूब है न्यूटन के थाइड लोग के उपर इसके न्यूटन के तर्थिय नियम के उपर क्या कार ये करता है दूश्तू अगला प्रासा उत्तर दर्पन का उपियों क्या जाता है उत्तर दर्पन का उपियों क्या जाता है वहनों के पश्चे द्रसे दर्पन के अगला प्रासा आंत्रिक्स या दारी को आला धिखाई देता लिए निकट भिंतौ मतता निक्स से दूनी का तारत वर निर्फर करता है विधान से चाहते है किया किखा जाता हूँ अगला प्रास today आवनी को हमंभा काणों के उच्छ गड़त्व काचेतर क्या कहलाता है संपिड़न कहला दो निमल कित मैं पाचे ए उसमसर नगियों क्रो सकतिए किसके इंदर करती है उस इंपोर्टन प्रसंद बताइए ग्रसली के अंदर करती है दूस्तों अगला प्रसंद एंजाइमों द्वारा सरवादिक बोचन पाचन की किरिया संपन की जाती है किसके द्वारा बताए दूस्तों संपन की जाती है दूस्तों ग्रहली के द्वारा ओ हमारे जुस्वाना से लेते हैं उसको नियतर करता है किस कोशिकांग दूआ चलता है तो अगना से की कोशिकांग कर दूआरा वरश में सबता पुर्वक जनम लेने वाले प्राथम परकनली सीसू का नाम क्या रखा गया लूसी ब्राउन नाम रखा गया अगला प्रसक विटामिन का यह अच्छा सुरूत है जाता है अगला मचली में मुझूदा राइसो फ्लाविन को किस विटामिन के रूप में भी जाना जाता है में विटामिन के रूप में sollat कीश डिचात्य सचत्र एक्हटन राखक अगला प्रसंति मीनावाट का रोग कारत यह k gaz भी फ्लान संबрах और नंबर 270 योग करने की सबंगन अगला सबाने पसान कि बुंतिक आवस्ता में सामीने यह क्या कोल ऑप्रोलाइड दोस्तो 21 के इंदर रेडोक्स डिक्सन की अंदर 00 लेडोक्स अगला प्रशए इसन अमधर बैग से है संचन की प्रकिरिया है उस्मा से सही ओक सी करण अभिखीरिया, option A, अगला प्रसंट, निमलिकित में से कुनसा योगिक अमल यह दता, साथ यह दो नुझ वजाता हूँ, कुनसा योगिक है, A and O3, option number A सही हो जाएगा, अगला प्रसंट, निमलिकित में से एक दूरबलाउं, जिसे वोतें weak base कहलाता है, कौन क अगला तो वीक भी इंपोर्टन पासर हच टू-C-O-3 कुल सा ओप्षन ओप्षन नंबर भी अगला प्रासन दूब्रवभ बनाने के लिए किसका प्रीयोग इसका प्रीयोग फोसस्का अगला प्रासन नीवल मेंसे एधात्यू है एधात्यू कूल सा नियुए अगला पराजन पर दातों का मू की अस्यक है 12 नंवारी विंग कितने तत्वों को अपने चानी में वेवस्थित किया था प्देशु न्यू लेंड ने कितने तक्टों को अपने अस्टेक वाली आवर्ठ सांडी में वेवस्दित किया था कितनों को 56 ब्यूंब क्लोरोफ्लोरो कारवल कांदर होता है एरॉसल बनाने में रूप में रूपमें प्रतिसकों के रूप में उप्रोग सबी सबी के अंदर होता कि लुप सब्सक्राइब करने वाले गुरुत्वा बलको किस रूप में जाना जाता है बते हैं गुरुत्वा बलको जाना जाता है दोस्तु किसके बार में जाना जाता है अगला प्रासर एक वस्तु का दर्वे मांद 85 kg है जड़ा वेग 60 मिट्र स्कॉयर है और वस्तु का सवेग हो जाएगा दोस्तु 1100 केस्वी ओप्सन नंबर बी अगला प्रासर ताथकालिक वेग और उसजवेग बराबर होते हैं तो वस तुम में सुने तावरण होगा क्या वस्तु के दर सुने तावरण होगा अगला यदि 10 kg दर्वे मांद कि किसी वस्तु पर 20 न्यूटल का पल लगाए जाता है तो तावरित किता हो जाएगा दो मेंटर स्कॉयर अगला प्रासर दूर देस्टी दोस्त से पीडित वेक्ति के किसी वस्तु का प्रादि विम कहा पर बढ़ता है कहा करत ला एकि दर्वे प्रादिवीं वन्यूटल के प्रासर श्तर मता है रहे हुं से कि एक उसलने उसंने रहरा है जैए द्क्रडिक diferen द्क्रबांद और मेंटाय फ दो तो इनके द्वारा इनके मत्ते रखिवी वस्तुवाले प्रतिविमों की संक्या कितनी हो जाएगी तीन हो जाएगी अगला प्रसर एक दावनिक अनुर्वा प्राति दावनी जो तंपन होने में होने पर नियत सवर्मान पर गूजता है बते जो तू ट्यूनिंग फोक कहते है अगला प्रसर दिये के एक तापमान पर दावनी की गदी अधिक्तम होती है कब है बते जो तू एलूमीनियम के अंदर अधिक्तम होगी किसके अंदर है एलूमीनियम के अंदर अगला प्रसर दावनी की तिर्वता दावनी के दुआरा निर्दारित की जाती है किसके दुआ सब्सक्राइब के द्वारा अगला प्राइब सब्सक्राइब करेक्ट हो जाएगा अगला प्राइब एक समान चपो के छेतर में बूर्णर करती कुडली में प्रेविद वहक बल अधिक्तम होगा जब कब होगा अधिक्तम दोस्तों जब कुडली से जुड़े इफ्लेक्स में परिवर्टन की दर अधिक्तम हो जाती है अगला प्राइब वीदू दिदाना की अंतराष्टिय मानक ही काई बोल सी है इंपोर्णर एम प्राइब क्या है एम प्राइब ओप्सन बी अगला प्राइब इंजाइबो दोड़ा सर्वादी के बोजन पाचन की किरिया यही संपन की जाती है कुला प्राइब आपकाली जिस्ति के दोराण कौंसा हॉर्म२ उत्सांजित होता है कौंसा हॉर्म२ है वो ऱुत्सांजित होता है q बदे दोफु कुसा ओस सही हो जाएगा अगला प्रासन कोब्रा कोड्री जेमिना पाया जाता है कहां पाया जाता है तो तो नंबर डी सही हो जाएगा आगला प्रास सामाने जुकान के इलाज कीविटामीन का उप्योग किया जाता है विटामीन प्रौक विठामीन प्रौक यहाइज आजिना फिन tubingेटी अगलेर से संदीत नहीं कोंसा नहीं है एडीम मत्छ्य सबसे पहले ले क्लून के आवीज़ का नेधर्ण किसने किया था कुसा कोञत था इंकूर्टन परसन किसी तत्व कि सम्भि स्थाने को कोवा कौख सा गुंञड़ बिन्स है अगला पस्ट पर दोनों में अगला प्रसंट किस से प्राप्त किया जाता है क्या अगला प्रसंट किस आयोटिन का गोल होता है इंपोर्डन प्रसन पोटीसियम आयोडाइड का अगला प्रसन निमलिकित में से कौन सा एदातु कमरे के तापमान पर दर्व आवस्ता में मिलता है बता ही दोस्तों ये भी एक्साम के अंदर पूछा गया जो प्रोमीन है मारा वह कमरे के तापमान के उपर हमें क्या दर्व में जाथ के अंदर मिलता है अगला प्रसन ये कि आवरद में बोषूत आधुनिक आवरद सानिके ततो अगर 17 पर्माण कर्माण के तो ये एक क्या है? हेलोजन गेस है दूट अगला प्रसाद क्लोरोफलोर कार्बन के विसे में निम्न में से कोंचाता थे जो सही नहीं है ये वाईो मंडल में ओजोन परत के सुरुक्सा करते हैं ये सुरुक्सा नहीं करते हैं क्या करते हैं? उससे हानी पहुंचाते हैं CFC अगला प्रसाद वाईो मंडल की किस परत में 90% क्या ओजोन पाई जाती है किस परत के किस परत के अंदर समताब मंडल के अंज़र अगला प्रसाद मिथेर की अतरिक्ट कूंसी ग्रीन हाउस गेस क्रसी छेतरों द्वारा उत्पन की जाती है कूंसी नाइट्रस ओक्साइड कूंसी है नाइट्रस ओक्साइड अगला प्रसाद एक बस पूर्वे दिसा में घतिमान है यह बस चार गंटे से 200 किलोमेटर चलती है तो बस का वेग ज्यात कीजिए बस का वेग क्या होगा 50 किलोमेटर पर गंटा पूर्वे की ओर ओप्सन बी अगला प्रसाद रेखे सा वेग किसके बराबर होता है रेखे सा वेग है तो तो जो दर्विवान और वेग कूंसा ओप्सन ओप्सन बी अगला प्रासाद एक कार का वेग क्या है एक कार का वेग है पांच S में 18 किलोमेटर पर हार गंटे से 36 किलोमेटर गंटे समान रूप से बढ़ता है तो कार की तवरन की गणना कीजिए क्या हो जाएगी वन बेटर स्कॉइट उप्शन B अगला प्रासद बन की परिबासा बन क्या होता है बन होता है दोस्तु दर्वेमान गुणा तावरन ओप्शन एग अगला लेस की समता का SI की मात्रक होता है क्या डायोप्टर क्या होता दोस्तु इंपोर्डन प्रासद डायोप्टर अगला प्रासद मायोपिया किस अंका दोस है अगला प्रसंद माना उचे नेतर की जिस बाग पर किसी वस्तु का प्रातिपिम बनता है उसको क्या पते हैं उसको क्या रेदी ना या द्रश्टी पटल कहा जाता है अगला प्रसंद एक अल्ट्रासोनिक दावनी तरगी आवर्टी से भी अधिक होती है बीस हजार हट्स से भी अधिक होती है उप्सन डी अगला प्रसंद दावनी का वेग दावनी का वेग जो सर्दियों की तुल्ना में गर्वियों में अधिक होता है उप्सन डी अगला प्रसंद एक वेग्ति ने चटान के पास तालिव जाई और उसे चार सेकेंड बाद सुरी क्या होगी यदि दावनी की गती 346 मिटर पर सेकेंड हो तो उसकी गती क्या हो जाएगी उसकी गती हो जाएगी 960 बरांड प्रसंद अगला प्रसंद वायू में दावनी के वेग से अधिक की चाल से यादा करने वाले तरंगों को क्या कहते हैं क्या कहा जाता है अगला प्रसंद सरहानिये प्रतिरोद वारे चालक को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है प्रतिरोदक कहा जाता है अगला प्रसंद हमाचे ग्रंदियों की पेपसी इसरावी कोसी कहीं है उनसी है जो तु कोसी कहीं हूखे कोसी कहीं अगला प्लसन आरेच रोग के क्या लक्सन आरेच रोग के लक्सन है दो तू ये तीज हदी रती होती है उर्जा की कम होती है और बड़ा प्लसन दी सब्सक्राइब तो आपर देखिएगा क्वेश्चन पुछा है रादस्तान इत्यास कलियर सर बोईस बिलकुल थेंक्यो देखिएगा पहला question राजस्तान history का question पुछा गया रास्तान इत्यास का जिसमें जो राजस्तान साहिते हैं यानि राजस्तान में जब अपन रास्तान साहिते पड़ते हैं तो उसमें अपन जो पुस्त के पड़ते हैं उनके बारे में बताएगे बिल्कुल चंदरपाल भाई नामें पूछा गया था तो आप देखिएगा सबसे पहले बात कर लेते हैं जो ये क्वेश्चिन आया इसका राइटन सर्फ बताएंगे ऑप्शन देख लीजिएगा तो आप ये बात कर लेते हैं ये एक तरफ पुस्तके दी गई दूसरी तरफ उनका लेखक का नाम दिया गया तो पहली पुस्तक का नाम दिया गया भारतेश्वर भावु बली रास दूसरी पुस्तक परत्वी राज रासो तीसरी पुस्तक राज विनोध चोती पुस्तक गरं पर्तुराज रासो चंदर बरदाई नहीं लिखी थी, तो बी में थर्ड आएगा, तो बी में थर्ड की बात करें, तो यहाँ पे नहीं है, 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 यह भी खट जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पे A option नहीं है डी नमेर उप्शन राइट हो जाएगा क्योंकि अपनको एक ही पता है कि परत्विराज रासो चंद्र बर्दाई ने लिखी थी और यह दरबारी कवी और साथ में उसके तरित्य के दोस्त बहें थे नहीं में उसके दोस्त आपको यह जाए बरदाई दूसरी बात करें कि भारतेश्वर भावबली रास के जो लेकक है उनका नाम है साली बदर शूरी तो यह याद रखिएगा भारतेश्वर भावबली रास जो पुस्तक है उसके लेकक है साली बदर शूरी बात करते हैं राज विनोद तो राज विनोद लिखी थी भ अब देखिएगा एक्जामिनर कोई नेक्ट एक्जाम होगा उसमें पूछ लेगा कि भारतेश्वेर बावबली रास पुस्तक के लेखक कोन है तो याद रखेंगे साली भदर सुरी उसी प्रकार परत्वी राज रासो तो चंदर बरदाई ये तो कोमने याद रेता ही है क्वेशन पूछा गया यह देखिएगा ऐसे क्वेशन बहुता है कि मैच लिष्ट फॉस्ट विद मैच जो लिष्ट शेकिंड यानि सुची एक को सुची दो से सुमिलित कीजिए यहाँ पर देखिएगा आर्ट एंड कल्चर में जो महतपूर्ण स्तान है महतपूर्ण जो स्ताप्ते कला के जो महल बगेरा हैं उनसे क्वेशन पूचा गया यारी अपने बात कर सकते हैं महल मिनार के लिए इनसे समदित क्वेशन पूचा गया और बताएंगे जिन साथियों को नहीं आ रहे हैं उनको मैं बताने के लिए आपर बैठा हूँ विकास आचुके हैं चं महल दूसरा मुबार्क महल तीसरा नहर खान की मिनार चोता मेरानगड किला अब देखिए आपने को मेरानगड किला पता है कि जोदपूर में तो डी में त्री तो डी में त्री देखेंगे तो दो अप्शन मिल रहे हैं डी में त्री डी में त्री तो यहाँ पर इसमें नही और बात करें मुबारक महिल याद रखना जेपूर में है तो बी में फर्स्ट इसी में है तो बी नमर आप्सन राइट होगा याद रखना एक बार बता देता हूँ मुबारक महिल जेपूर में है मेरानगड किला जोधपूर बादल विलास याद रखना जेसल मेर में है और ज देखेंगे C में दो नम्मर तो इसमें यह है इसमें एक नम्मर तो यह नहीं होगा तो आप एक बार लिख लेंगे एक बार नोट बुक में छाप लेंगे विकास भाई पूछ रहें कि सर आपके किस इस चैनल से कितने रुपे कमाते हैं तो अभी देखिएगा रुपे वड़ा अभी सिस्टम हुआ नहीं है आपको बताओं कि अभी तो कुछ नहीं मिल रहे हैं यूटूब से नेक्षिबन बात करते हैं कि बादल विलास महल जैसल महर याद रखेंगे मुबारक महल जैपूर याद रखेंगे नेर कान की मिनार इपोर्टेंट करके लिकेंगे कोटा और महरांगड किला जोधपूर तो फिलकुल सभी साथी बता रहे हैं जोधि का ए आया था चंदरपल भाई का ए आया था लेकिन B is the right answer of this question, याद रखेंगे, नेक्श अपन बात करते हैं, ये देखिएगा, ये question मुझे बहुत ही प्यारा लगा, और मुझे लगता है कि ये question पढ़ाया गया, आज तक नहीं पढ़ाया गया है, कि थार रेगिस्तान का कुल छेतरपल है, the total area of thar desert is, कितना है, स्केर में पूछा गया था, तो बताइए, question का राटन से कौन सा होगा, बिल्कुल सभी जो बाइबेन है, सभी को good evening, और सभी जो बाइबेन जुड़े हैं, सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, इस चैनल पे, और मैनत करते जाहिएगा, important जो ये class रहे की, और जो भी शाती सभी बताइए, कमेंट में, मैं याद, यानि जो आपका इंतिजार कर रहा हूँ, तो आपे देखीगा, राटन से रोगा, याद रखना, दो लाक, 38,254 किलो मेटर स्केर, याद रखना, ये question आगे चपेगा, मतलब चपेगा, ये जियोग्रोफिक का question है, और ये question लगातार अब एक्जामों में पूछा जाएगा, तो आपके पसु परिचरे एक्जाम की दर्श्टी से important है, थार रेगिस्तान का कुल चेतरपल, दो लाक, 38,254 किलो मेटर स्केर, जिस परिकार आपको राजस्तान का चेतरपल याद रेता है, कि कितना है, तो आप कहेंगे, तीन लाक, 42,49 उसी परिकार याद रखना, दो लाक, 38,254 थार मुरुस्तल का कुल चेतरपल है, जो साथी डिये बतारे हैं, उनका गलत है, बी इस देर एटेंचे अप दिस क्वेश्टिन, दो लाक, 38,254 नोट कर लेना, नेक्स क्वेश्टिन अपन देखते हैं, इस क्लास म की विकास आपका गलत है, यहाँ पर देखिएगा कि राजस्तानी भाषा का सब्दकोस किसने निर्मित किया, वो प्रिपेर्ट दे, डिसकनरी ओफ राजस्तानी लेंग्वेज, यानि जो राजस्तानी भाषा का सब्दकोस है, वो किसने लिखा, कॉमल कोठारी, कनेहलाल भीजेदान देटा सितारां मलालस बताएंगे. तो बताएंगे, पांच साती देखरें, पांच भाइडें देखरें, जो साती सी बिता राजस्तानी भाषा किसने चल वोगा, याद रखना, रास्तानी बाहशा का सब्त को उसकिसने लिखा सिता रांद लालसु नहीं Next अपन आगे बढ़ते हैं कि यह देखिए यह कोशी नाया पशुमेलों से समंदित आपके स्लिबस में पशुमेलों से समंदित चैप्टर दिया गया है टोपिक दिया गया है कि निमलिक्त में से राजस्तान के किस स्थान पर तेजा जी की याद में मवेशी मेला लगाया जाता है असंद परबत सर जालोर और तिलवाडा अब देखिए चंदरपाल जाकर केरें भी और जोती जी केरें कि I am प्रॉम हर्याना यानि यह हर्याना की है तो बिलकुल हर्याना वाले जो साती है उनका भी स्वागत है जो हर्याना वाले भाई बेन है उनका भी स्वागत है तो आपर देखिएगा जो तेदा जी की याद में जो पशु मेला लगता है वो लगता है परबत सर नागोर में ठीक ह वर्तमान में पर्वतसर कहांपे है तो डीडवाना कुचामबन में डीडवाना कुचामबन हाली में आप सुभी को पता है कि राजस्तान में जो ने जिले मने थे तो पर्वतसर वर्तमान में डीडवाना कुचामबन में है लेकिन यहाँ पे सिधा स्थान पुछा गए है देखिए किस परकार के question पूछे जा रहे हैं कि राजस्तान के किस स्थान पर तेजाजी की याद में मवेशी मेला लगाया जाता है तो यहाँ पे सिधा परबत सर स्थान पूछे है जैसे जालावार में जो चंदरभागा मेला लगता है वह जालरा पाटल में लगता है तो दोस्तों देखियेगा जब हो चंदरभागा पुछु मेला पूछेगा तो वह कभी भी आप से जिला नहीं पुचेगा वो स्तार ही पुचेगा जालरा पाटल ठीक है इसी परकार यहाँ पर डीडवाना कुचामबन वर्तमान में परभत सर है वो डीडवाना कुचामबन जिले में आता है तो यहाँ पर याद रखेंगे नेक्ट आपन बात करते हैं यह देखिए यहाँ पर ऐसे यहाँ रखेंगे के बहुत जादा आते हैं तो जो भी साती जुड़े में सभी बताएंगे यहाँ पर देखिएगा जियूगरूफी इपॉर्टेंट रहेगी राजस्तान की जियूगरूफी से सबसे जधा जादा रास्तान आर्ट एंड कल्चर इन तीनों में से सबसे ज़्यादा क्वेशिन आती है रास्तान जिग्रोफिक है तो आप देखेंगे कि युगम सही सुमेलित नहीं है राणा परताब सागर प्रियोजना राजस्तान और पंजाब तो यही पहला ही क्या गलत है क्योंकि आप सभ को पता है भाकड़ा नागल और व्यास प्रियोजना यह राजस्तान पंजाब हर्याणा तीनों की सिंक्त प्रियोजना याद रखना नेक्शिपन बात करें चंबल प्रियोजना तो चंबल प्रियोजना आप सुमी को पता है राजस्तान और मद्य प्रदेश राज्जी की सि पी है और याद रखना इसमें जो अपन बात करें कि राजस्तान और गुजरात का जो वित है वो कितना कितना परसेंट है तो राजस्तान का 45 परसेंट है जबकि बात करें गुजरात का 25 परसेंट है ये भी याद रखना माई बजाज सागर प्रयोजना में जो वित है वो गु तो यहां पर याद रखेंगे राणा प्रताब शागर वैसे ही आपको पता है चितोडगड में है तो पंजाब से चितोडगड का समद्ध कैसे हो सकता है ठीक है तो यहां पर अनुमर ऑप्शन राइट हो जाएगा बात करते हैं चंदरपाल भाई अब राइट एंसर नहीं बता रहे हैं यह देखिएगा यह क्वेश्चिन भी पोर्टेंट है इसको मा आर्ट एंड कल्चर के अंतरगत या फिर करंट अफेर में भी यह चर्चा मेरा था संसेरा जल्देवी माता जी का मंदिर निमलिक्त में से किस मेगर में स्थित है in which of the following city is the temple of संसेरा जल्देवी माता जी is located यह पूछा गया जल्दी से बिताएंगे option है जालो और राजस्मंद जोदपूर अजमेर तो यह पर याद रखेंगे जो संसेरा जल्देवी माता जी का मंदिर है वो है राजस्मंद में और राजस्मंद में एक स्थान रेल मगरा तो यह रेल मगरा राजस्मंद में स्थित है और यह question आगे भी पूछा जाएगा संसेरा जल्देवी माता जी का मंदिर याद कर ले रेल मगरा राजस्मंद। नेक्षपन आगे बढ़ते हैं कि निमलिक्त में से किस असेर में इंदरपरस्त आध्योगिक चेत्र इस्तित हैं। देखेगा एक बार सुभी साथी बिताएंगे कि वाज कैसी आ रही है। विल्कुल थोड़ी सी कटिंग मुझे भी नजर आ रही है वाज में एक बार मैं ठेक करता हूं। तो आप एक बार थोड़ा सा वेट करेंगे। तो आप एक बात कर लेते हैं। जो इंदरप्रस्त खुद्योगिक छेतर हैं। अब आवाज कलीर आ रही है न। जो इंदरप्रस्त खुद्योगिक छेतर हैं। तो याद रखना ये कोटा जिले में स्थीत हैं, कोटा सहर में स्थीत हैं। तो याप एंदरप्रस्त खुद्योगिक छेतर याद रखना। डी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स एपन आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में अपन को पशुपालन वाले क्वेशन भी देखने हैं। ये देखिए राजस्तान जिके में राजस्तान पॉलिटी का क्वेशन आया है। राजस्तान जिके के अंतरगेत राजस्तान पॉलिटी का क्वेशन के राजस्तान राज्ये का वर्तमान में जो चटा वितायोग है। इसके अध्यक्स कोड है। अप्शन है मानिक चंज सुराना, बीडी कला, कुवर करदोमन सिंग, डॉक्टर जोती कर्ण सुकला। तो बताएंगे जो भी तीन साती देख रहे हैं, तीन भाईवें देख रहे हैं, सभी बताएंगे। तो यहाँ पर याद रखना, जो चटा वर्तमान में वितायोग चल रहे है राजस्तान का, इसके जो अध्यक्स हैं वर्तमान, वो है कुवर परदोमन सिंग, तो स्री नुमर आप्शन यहाँ पर राटन्स रो जाएगा। देख शेपन आगे बढ़ते हैं, कि जेपूर से पहले राजस्तान की राजदानी कहां थी, बिल्कुल ओपीसियल हर्यों, बता रहे हैं, बिल्कुल सी आ रहे हैं, बिल्कुल राइटन्स रहें, यह देखिएगा, यह जो संगरक परिक्ष्या जो आज हुई, इसका क्वेश देखिएगा, बिल्कुल उद्यपूर, आप सभी को पता होगा, राजस्तान एकिकर्ण का तीसरा चरण, जिसमें उद्यपूर सम्मिलित हुआ, और उद्यपूर को रादानी बढ़ाया गया, लेकिन चोते चरण में, जब चार बड़ी रियास्ते, जेपूर, जोदपूर, बिकाने, जेशलमेर, ये सम्मिलित हुई, तो जेपूर को रादानी बढ़ाया गया, चोते चरण में, तो याद रखना, जेपूर से पहले, राजस्तान की रादानी उद्यपूर, डी, जो भी साती बता रहे, डी, राटेंसर है, चंदरपाल भाई, डी बता रहे, सारा को स्वागत है अपने चैनल पर, और सारा जुड़ जाओ, और राटेंसर बताओ, ये स्वाध को नियाओ, ये मजो को नियाओ, ठीक है, तो बताओ, कि निवलिक्त में से कौन से चेतर में, रतवई लोक गीत गाये जाते हैं, अब देखिए, रतवई रन बाजा, रतव से बताओ, और देख्ते हैं, ये तो याद रखोला, ये मेव जाती के है, तो मेवात उयतना जेतर की, तो मेवात खैतर साथी चेतर के लोक गीत हैं रतवई तो बी नमर उप्शन यह पर राइट एंसर हो जाएगा याद रखिएगा ठीक है जो साथी डी बितारे उनका गलत है जो साथी बी बितारे उनका सही है नेक शेपन बात करते हैं राजस्तान की परशिद खिलाडी अरुंदती चोधरी नि अरुंदती चोधरी बताइये जो कोटा की है अरुंदती चोधरी का समंद किस जिले से हैं तो कोटा से हैं ये बताइये मुख्के बाजी से समंदित है होकी से badminton से या फिर गोली चलाना यानी shooting तो देखते हैं कौन से साथी बताएंगे एक चंदरपाल बाइ विकास बाइ भी देख रहे हैं जोती बेना भी देख रही है तो यहां पर सभी बताएंगे तो देखिए जोता देता हूं अरुंधिती चोजरी कोटा कोटा जिले की हैं और इनका खेला वो है बोक्सिंग यानि मुक्के बाजी ए नम्मर उप्शन यहापर राटन सरो जाएगा और यह जो आज की संगनक परिक्ष्यावी थी उसमें आया था तीन मार्च को यानि आज ही एक्जाम होगा था उसके क्वेश्चन है यह देखिएगा इपोर्टन क्वेश्चन यह देखिएगा आपके पसुपरिचर एक्जाम की दृष्टन से इपोर्टन एक क्वेश्चन यहापर चुपावा आपको नजर आएगा कि राजस्तान की उन्नी मील यानि सूची एक के साथ सूची दो को मिलाना है और यहापर एक तरफ आपको पहला ही ऑप्शन दिया गया है कि राज्य उन्नी मील तो आपको पताई होगा कि राजस्तान की जो उन्नी मील है सबसे बड़ी उन्नी मील है एशिया की सबसे बड़ी उन्नी मील है कहां पे है तो आप कहेंगे विकानेर सर तो यहापे ए में बी हो जाएगा बिलकुल याद रखना बिकानेर में है जबकि बात करें ACC Cement Factory यह याद रखना अपने राजस्तान की परतम Cement Factory या राजस्तान का परतम Cement कार खाना ACC Company के द्वारा लाकेरी बुंदी में लगाया गया तो आपे B में हो जाएगा 3 बात करें राजस्तान राज्यरसाइन कार खाना यानि रा आपे तो डीडवाणा में है जबकि बात करें सिमको बेंगन फेक्टरी जिसका फुल फोम है Central India या मसीनरी मैनुफेक्टरिंग कंपनी जिसको अपन सोट में सिमको बेंगन फेक्टरी बोलते हैं यह कहां पर है तो यह भरतपूर में तो अब क्वेश्चन जो अपन देख लेते हैं कि विकलप कौन सा सही होगा तो यहां पर राज्य उन्ही मील यानि एक में होगा B तो ए लाखेरी बुंदी में तो B में थर्ड होगा इसका मतलब B में निचले वाली में है तो D निम्मर ऑप्शन राइट हो जाएगा D is the right answer of this question याद करेंगे राज्य उन्ही मील बिकानेर SEC Cement Factory बुंदी लाखेरी बुंदी में है बात करें राजस्तान स्टेट केमिकल वर्क्स ज तो याद रखेंगे D निम्मर ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा Next यपन आगे बढ़ते हैं A बतारे हरियों भाई और विकास नहीं बतारे हैं चंदरपाल भाई भी नहीं बतारे हैं तो यह तो नहीं होगा यहाँ पर D होगा ठीक है Next question देखिएगा कुछी देर United Nations Educational Science and Cultural Organization B.R.A. जैपूर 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 बिल्कुल जोती बेना का B.R.A. बिल्कुल राइटेंसर है याद रखना याद रखना कि 2019 में जो जैपूर सहर है उसको युनेसको के दोवारा विश्वे दरवारस्तल में सामिल किया गया और 2010 में जो जंतर मंतर है जंतर मंतर को सामिल किया गया था यह भी कुशन कही बार पूचा जाता है कि जंतर मंतर को कब विश्वे दरवार स्तल में शामिल किया गया 2010 में और याद रखना जो हमारी पगड़ी है जो हमारी राजस्तान की आन बानशान है उसी पगड़ी को युनेसको की विश्वे दरवार जो अमूर्थ सांस्क्रित विरासित है उसमें सामिल करने के लिए परस्ताव 2010 में बेजा गया था लेकिन वो परस्ताव UNESCO के तवरा मंजूर नहीं किया गया और 2010 में ही जंतर मंतर का जो परस्ताव बेजा गया था उसको मंजूर कर लिया गया था तो याद रखना आपसे examiner question पूछ लेगा कि राजस्ता में जंतर मंतर को विश्वे जो UNESCO की द्रोवर्स तल सुचिया उसमें सामिल किया गया था तो भी राटन से रहे जेकपूर ठीक है नेक्शेपन बात करते हैं मेरा बाई रोजनम किल स्तान माता होयो बताओ राजस्तानी बाशामतन बताओं कि question यह आसक है मेरा बाई रोजनम किल स्तान माता होयो बताओ चितोडगड नागोर कुड की मेरता तो मेरा बाई का जनम देखिए जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा question को मेरा बाई का जनम किस स्तान पर वा बताएंगे चितोडगड नागोर कुड की मेरता तो आप सभी को बताएंगे question कि मेरा बाई का जनम हुआ था कुड की गराम पाली जोकी वर्तवान में चला गया है ब्यावर में कुड की गराम पाली कब हुआ तो 1488 में देखिएगा मेरा बाई के बारे में question आता ही रहता है C बतारे बिल्कुल जो ती समुरी जो निशा जी है वो बता रहे है C किसाथ elfर दी बतारे मेरता में नहीं हुआ कुड़की गराम पाली 1488 में में जनम हुआ मीरा भाई का इनका नाम है पिम्मल बायसा याद रखना है इनका मूल नाम पिम्मल बायसा याद राकियो मेरा बाई का जनम 1408 में कुड़की ग्राम पाली और ये कुड़की वर्तमान में चला गया है कुड़की जेतारण जेतारण चला गया है ये आपका ब्यावर में सर आप कौन सा क्वेशिन पर हो 84 नमर क्वेशिन पर हो 84 नमर क्वेशिन पर ठीक है तो मेरा बाई का जनम याद रख लेंगे नेक्षिपन चलते हैं कि राजस्तान के किस नगर में औरियंटल रिसर्च इंस्टूट ये इपोर्टन कोईशिन है और ये थोड़ा मुझे काफी खोजना पड़ा इस कोईशिन का राइटन सर तब जाके मुझे ये मिला कि राजस्तान के किस नगर में औरियंटल रिसर्च फहीं इन्स्टूट अब देख़ेगा सभी साती बताएंगे हर योम बाई देख रहें कि योती यह दरेख में देख रहें अबory सब्सक्रांविज को अब बाइस है को अच्गर कि वाच्झा आपके मैं अनुसर्च इला में नंवानकर से घर खांठ करने अद्म साथ भी बिता रहे हैं तो याद रखना औरियंटल रिसर्च इंस्टूट अजमेर में नाव के जोधपूर में हैं तो ये भी लिख लेना ये ने क्वेशिन है राजस्तान जिक्षे से समंधित जो आज के संगणक एक्जाम में पुछे गये हैं तो सभी साती जिनको पता नहीं है लिख लेंगे और आपको अपडेट रहना चाहिए आपको जितने भी राजस्तान में जो एक्जाम हो रहे हैं राजस्तान में जितने भी एक्जाम हो रहे हैं हाली में उसमें राजस्तान जिक्षे आपके पसूप रिच्षर एक्जाम की दर्ष्टी से इपोर्टेंट है त ठीक है तो यह पर बिल्कुल बात कर लेते हैं जोदपूर राइटेंस रो जाएगा डी नेक्षपन बात करते हैं थोड़े ही क्वेशन रहे हैं बताएंगे कि निमलिक्त में से कौन सा टाइगर रिजरू देश का बाउनवा टाइगर रिजरू है राणिपूर टाइगर रामगड विश्दारी टाइगर रिजरू या फिर रनतमबो राष्टे रूद्यान तो राजस्तान का यह यानि भारत का बाउनवा टाइगर रिजरू कोण से बताएंगे यह तो आसान सा क्वेश्चेन है और कई बार यह प्रिविश यह राजस्तान में जितने भी एक्जाम होते हैं उनमें पुछा गया है कि राजस्तान का चोथा और बात करें देश का बाउनवा सी बतारें बिलकूल रामगड विश्दारी टाइगर रिजरू जो की बुंडी में है याद रखना यह क्या है हमारे देश का यानि भारत का बाउनवा टाइगर रिजरू जबकि हमारे राज्ये का यानि अपने राजस्तान रा चोथो टाइगर रिजरू है राजस्तान का चोता टाइगर रिजरू और बात करें देश का 52 टाइगर रिजरू है राममगड विश्दारी टाइगर रिजरू और आप सभी को पताओगा कि एक हाली में पीछे बना था राजस्तान का पांचवा टाइगर रिजरू उसका कोई साती नाम बताएगा क्या या बताएंगे कौन साथी बताएंगे देखते हैं, साथ साथी अभी लाइफ चेट में देख रहे हैं तो next question अपन चलते हैं, ये question देखीएगा, राजस्तान history से समानित question पुछा गया important question है, इसी को notebook में लिख लेना, चाप लेना, star mark कर लेना, आगे भी ये question आ सकते है दिल लगा लेना, जो भी लगा लेना, ठीक है, राजस्तान की किस राजा को वाक पती के उपादी से समानित किया गया है which king of राजस्तान was honored with the title of वाक पती परताब सिंग, मुंज, राव जोदा, अबे सिंग, जल्दी से बताएंगे, C, R, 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 जोदा, A, R, परताब सिंग देखिए अभी A बता दिया, C बता दिया, दोनों गलत हैं, दोनों गलत हैं, A भी गलत है, C भी गलत है तो बताइए याद रखना ये question important है, वाक पती की उपादी है, वो राजा मुंज को प्रापत है राजा मुंज को ये प्रापत है, उपादी राजा मुंज की है, वाक पती, ऐसे लिखना है, ऐसे याद करना है, वाक पती राजा मुंज ठीक है ऐसे याद रहेगा वाकपुती उपाती है वो राजा मुंज की है बी नमर आप्सन राइट हो जाएगा जो साथी A बतारें C बतारें गलत है नेक्श अपन बात करें यह देखिएगा जियोग्रोफिक के क्वेशन जदा है जियोग्रोफिक के क्वेशन हर एक्जाम में रास्तान के हर एक्जाम में बात करें रास्तान जियोग्रोफिक के क्वेशन जदा पूछे जाते हैं तो यह देखिए एक तरफ राश्ट्रे उद्यान है एक वन्यजीव अभ्यालने है इनका युगम सई सुमेलित नहीं है सुरिसका वन्यजीव अभ्यालने अलवर अंदरपाल भाई का भी राटन सराय भी विर्कुल मुकंद्रा रश्रि उद्यान याद रखना बुंदी में नया होकर कोटा में है कोटा में है साथ में यह जालावार में भी इसका कुछ हिसा आता है तो याद रखना यहापे बी नम्मर आप्शन राइट हो जाएगा मुक चितोडगड फोर्ट वोज कंस्ट्रक्टेड भाई यानी चितोडगड का किला किशने बढ़वाया चितरांग द मोरी ने मारना कुमा ने राजा बदन सिंग ने या विजेपाल ने तो बताएंगे ए आर है बिल्कुल जो साती है बतारिये सभी का राइट इंसर है चितरां करते हैं तो यह याद रखड़ा यह कुशिन आगे भी एक्जाम में चपेगा तो इसका रिजिन में आपको बता देता हूं हाली में आप सुभी को पता होगा कि जो हमारे राजस्तान के जो पांच वेक्तितव हैं उनको च्यार पदम स्री अवोज दिये गे जिनमें एक जो कला के चेतर में दिया गया धुरुप्त गाईकी के कलाकार जिनका नाम है लक्षमण भट तेलिंग तो लक्षमण भट तेलिंग का नाम याद रखना कि हाली में कला के चेतर में पदम स्री से समानित राजस्तान के कलाकार तो लक्षमण भट तेलि तो इसलिए दोस्तों ये देखिएगा जो धुरुप्त गाईकी है उससे समंदित क्वेश्चन एक्जामिनर ने पूछ लिया उसने पदम सिरी नहीं पूछ कर जो पदम सिरी क्या सपास यानि धुरुप्त गाईकी से समंदित जो कलाकार है उनके बारे में पूछा और याद रखना लक्षमड बट तेलंग जिनका हाली में जारा फरवरी को पिछे सोरी दस फरवरी को निदन हुआ था जो कि पदम सिरी से समानित किये थे दोजार तोईस में और इनका निदन कब हुआ ये भी पूछ सकता है दस फरवरी दोजार तोईस और यह दुरुप्त गाईकी के कराकार हैं जिनको हाली में पदम सिरी से समानित किया गया और याद रखना लक्षमड बट तेलंग की पुत्री थी मदू बट तेलंग जो कि राजस्तान की पुर्थम महिला दुरुप्त गाईका है जिनका नाम है मदू बट तेलंग वैसे भी बात करें कि आपे चारो ही आपसे पूँछ लेगा कि याद राखना लक्षमड बट तेलंग का समध किस तुरूप्त गाईक से या किस की पुत्री थी याद पिर आपसे पूच लेगा कि मदू बट तेलंग के पिता कों थे तो याद रखना लक्षमण भट तेलंग जिनका दस फरवरी द्वाजार चोईस को निदन हुआ और इनी को हाली में द्वाजार चोईस का कला के चेतर में पदम सिरी से समानित किया गया नेक्स कोईशन देखेगा आज के एनीमल अस्वेंडरी के कोईशन आ जाते हैं अब तो पहला कोईशन देखेगा और इपोर्टन कोईशन अभी तक अपने जो रास्ता अंजिके के संगनक प्रिक्षिया में पूछेगे के कोईशन देखे अब अपन देखेंगे कि हमारे पश चैनल को सबस्क्राइब कर लो ठीक है क्लास बहुत इपोर्टेंट है बहुत मैंनत के साथ बढ़ाई जाती है और बहुत ही मैंनत के साथ इस क्लास को मैं डिलीवर कर रहा हूं तो चंदरपाल भाई का डी आया है मुझे लगता है डी आया है और इनकी त्यारी काफी कराकुल वह है जिसके नर्म में तो सींग होते हैं मादा सींग रही तो होती है मैरी नो जैसल मेरी चोकला कराकुल देखिए जोती बेना जो की हर्याना से जुड़ी हुई है इन्होंने भी मुझे लगता है पसू परिचर का फारम बढ़ाया है और ये राजस्तान के जो एक जो नर होता है उसमें तो सींग होते हैं होन होते हैं जबकि सो मादा होती है वह होनलेस यानि सींग रही तो होती है कराकुल के बाले में मैंने आपको बताया था कि यह मद्दे एशिया की बेड़ की नसल है कराकुल मद्दे एशिया मद्दे एशिया की बेड़ की नसल है औ उनकी जो गुंगराली उन है वो खाल सेथ उतार ली जाती है और उस खाल सेथ उतारी हुई उन को बोलते है पेल्ट और इस पेल्ट से सर्दी में जो अपन बात करें सर्दियों के वस्तर बनाये जाते हैं और इस पेल्ट से जो सर्दियों में खोड़े जाने वाली टौपी का निर्मान किया जाता है याद रखना पैल्ट के लिए परशिद नसल है बेड़ की याद रखना कराकुल कराकुल मद्दे एशिया की नसल है नेक्श अगे बढ़ते हैं यह देखिए कि सिंगों तवारा पस्वों की आयू ग्यात करने का सुत्र है याई आप सभी को पता होगा कि पस्वों में जब अपन आयू ग्यात करते हैं तो सारी लिक दसा देखकर सिंग देखकर या पिर अपन दांतों को देखकर ते आपे भी आ रहा है बिल्कुल आप सभी को पता होगा कि जब अपन सिंग के दुआरा पस्वों की आयू निरदारित करते हैं उसमें अपन क्य जाता है तो उसके सिंग पर परतम चला नजर आता है परतम चला नजर आता है तो दोस्तों यहां पर सुत्र द्यान से समझीएगा कि अपन को पता है कि कोई भी पशुण है उसके सिंग पर एक चला आ चुका है इसका मतलब वो तीन साल का है अगर दो साल यानि दो चले आ चु संक्या तो बी नम्मर उप्शन राइट हो जाएगा अब देखिए क्वेशन में आपको दे रहा हूं क्वेशन को समझीएगा कि एक पसू है जिसके सिंग पर चलों की संक्या पांच है तो बताइए उसकी उमर कितनी है तो चार साती चार भाई बेंड देख रहे हैं एक देखते हैं कौन बताएगा चंदरपाल भाई के रहे साथ एक पसू है जिसके सिंग उपर संक्यों की चलों की संक्या पांच है तो उसकी उमर कितनी होगी तो अभी मैंने आपको सुत्र बताये था जितने चलने हैं उसमें दो जोड दो तो कितना हो जाएगा साथ क्यांपे चंदरपाल भाई का राइट अंसर आया है तो उस पसू की उमरों की साथ साल नेक्श बात करते हैं यह देखिएगा क्वेश्चन बहुत ही प्यारा बहुत ही मैनत के साथ लाया गया है कि पसू के गरवासे यानि यूटरस में दोने में प्रयोग किया जाता है यानि पसू क जब पशू बियाते हैं उसमें मैं बात करूं जो जेर है वो पशू के गरवासे से निकल जाए पशू का गरवासे जो मादा है उसका साप हो जाए उसके लिए कौन सा अपने इस्तेमाल करते हैं लाइजोल करते हैं फारमेलीन करते हैं या फिर फेनायल करते हैं तो है वो लेते हैं ए नम्मर ऑफ्सन यहां पर राइट हो जाएगा नेक्श यपन बात कर लेते हैं देखिए का जो भी साती ने जुड़ रहे हैं उनसे मैं निवेदन करूंगा कि इतनी महतपूर तराश चल रही है सभी जुड़े और कलास देखें ऐसा मत समझे कि यह इतना चो कि ऊसके बाद करिएगा कि लास कैसी है कंटेंट कैसा है कैसा पड़ा रहें ठीक है तो यहां पर देखिएगा खीस में जिसको बोलते हैं कोलेश्टरम क्या बोलते हैं क्या होता क्या है तो दोस्तों ये पर्थम दूद यानि डिलिवरी के बाद जो पर्थम दूद होता है यानि मादा जब कोई दियाती है उसका जो पर्थम दूद होता है उसकी को बोलते हैं खीस पर्थम दूद जिसको बोलते हैं कोलिस्ट्रम जो की नवजात के लिए बहुती पुर्ण हार है और यह कोलिस्ट्रम और खीस है यह रेचे के रूम में काम करता है और यह नवजात के अंद्रगत जो परतम गोबर है पोटा उसको बाहर निकालने में मदद करता है और जो नवजात के अंद्रगत परतम पोटा होता है उसको क्या बोलते है म्यूकोनियम क्या भी लिखेंगे और मैं बात करूँ यहां पर question पुछा गया है कि खीस में दूद की अपेक्षिया lactose की मात्रा यानि बात करें lactose जिसके कारण दूद होता है मिठा lactose जिसके कारण दूद होता है मिठा और बात करें यह lactose इसी को बोलते दूद सरक्रा यानि दूद का मिठा अपन किसके कारण होता है तो lactose के कारण होता है और बात करें इसको दूद सरक्रा के नाम से भी जाना जाता है lactose को lactose क्या है तो यह दो बात करें जो अबन जाता है तो ये किस दो उत्पादों में बढ़ जाता है तो ग्लूकोज और ग्लेक्टोज में यानि जब लेक्टोज को तोड़ा जाता है यानि इसका पाचन होता है तो ये दो किन भागों में बढ़ जाता है तो ग्लूकोज और ग्लेक्टोज में बढ़ जाता है और ये ले Gלקose ग्लेक्तोज में तूटता है. तो इसकांड इसको D-sacryide बोलते हैं. क्या बोलते हैं? इसको D-sacryide या फिर D-sacryide बोलते हैं. तो यह भी पूचा जाता है कि Lactose क्या है? Polysacryide, D-sacryide तो आप कह verses Disacryide तो Lactose क्या है? D-sacryide है. लेक्टोज जब पाचन होता है तो तूटता है किस किस में ग्लूकोज, लेक्टोज में लेक्टोज के कांड दूद मिठा होता है इसी को बोलते हैं लेक्टोज को बोलते हैं दुख्द सरक्रा और सबसे ज़्यादा गाई में ये लेक्टोज पाया जाता है किस गाई की नसल क दूद मीटा है क्योंकि इसमें लेक्टोज की मात्रा जादा है अब देखेगा यहांपे मैं बात करूँ कि खीस में दूद की अपेक्षा लेक्टोज की मात्रा होती है तो याद दूद में क्या है लेक्टोज की मात्रा खीस की अपेक्षा जारती है तो बात करें खीस में दूद की अपेक्षिया लेक्टोज की मातरा तो खीस में दूद की अपेक्षिया लेक्टोज की मातरा नियून होती है यानि केड़े की बात है कि बात करते हैं सिधा सिधा समझें कि खीस में लेक्टोज कम होता है दूद में लेक्टोज ज़्यादा होता है तो यहाद रखना दूद में लेक्टोज ज़्यादा होता है तो यहाद रखना दूद में लेक्टोज ज़्यादा होता है तो यहाद ठीक है इसके लिए आपन जो पर्थम दूद है उसी को बोलते हैं खीस और एक बात करें दूद इन में आपसे लेक्टोज पूछ सकता है तो याद रखना लेक्टोज की मात्रा दूद में दही से भी ज़्यादा होती है खीस से भी ज़्यादा होती है तो आप अगर वो न्यून तो न्यून राइटेंसर हो जाएगा अब देखिए जो अन्य बातें बता रहा हूं न वो भी बहुत ही इपोर्टेंट है अब देखिए इपोर्टेंट जो पसू रोग है पसू में होने वाली बीमारिया है उनसे समद्धित क्वेश्चिन पूछा गया है अभी त बात कर लेता हूं ए आर्रै की पसू पलेग यानि जिसको अपने रिंडर पेष्ट बोलते और पी बोलते रिंडर पेष्ट उसकी रोक थांक के लिए वेक्षिन लगाते हैं जी टीवी वीचिन लफिन वाइरस वेक्षिन पक्षी या पक्षिय वाइरस वीक्षिन या सभी तो याद रखना पशू प्लेग जिसको बोलते हैं रिंडर पेस्ट जो की एक परकार से बात करें जो पोक्स वाइरस है उसके कारण होता है और ये पोक्स वाइरस है वो एक परकार से छनीत वाइरस होता है तो याद रखना वो एक्जामिनर पूछ लेगा कि कौन सा रोग जनीत वाइरस के कारण होता है तो जिस परकार आप पढ़ते हैं कि एम्टरक्स है वो मर्दा जनीत वाइरस से होता है उसी परकार पशूप लेग रिंडर पेस्ट है वो जनीत वाइरस से होता है और याद करें कि इसकी रोग थाम के लिए कौन-कौन सी वेक्षिन है तो सबसे पहले आती है रिंडर पेस्ट वेक्षिन याद रखना एक तो आती है रिंडर पेस्ट वेक्षिन पशू पलेग या इसी को बोलते है पशू माता इसी को बोलते है रिंडर पेस्ट और इसी को बोलते है पोकनी रोग ठीक है इसी का अन्य नाम है पोकनी रोग और बात करें कि इसकी रोग थाम के लिए जो सबसे महत्पूर वेक्षिन आती है वो है रिंडर पेस्ट वेक्षिन जो के एक बार जब लगाई जाती है ये जून माह में लगाई जाती है और तीन साल बाद लगाई जाती है यानि एक बार लगाने के बाद ये तीन साल तक परतिरक्षा परदान करती है इसे रोग के विरुद रिंडर पेस्ट के लिए बात करें यहां पर जी टीवी बता रहे हैं तो याद रखना मैं आपको बता देता हूँ पशू पलेग या पशू माता या रिंडर पेस्ट रोग की रोगताम के लिए जो वेक्षिन है वो टोटल कितनी है च्यार वेक्षिन है सोरी च्यार वेक्षि जो कि आपको देती है तिन साल तक परती रख्षा उसके बाद में आती है GTV वेक्षिन उसके बाद में आती है लेपिनाइज्ड वेक्षिन उसके बाद में आती है पक्षी वारेस वेक्षिन तो इसका मतलब D number option right हो जाएगा जो साथी बतारे ना GTV ही तो जी टिवी नहीं होगा ये सभी होंगे यानि लेपिनाइचल वाइरस वेक्ष theaters इस रोम के लिए रोकताम में काम आती है पक्षिय वाइरस वेक्षिन इACH पंग में आती हो ज़ाग के- único गोर्ड टिशू वाइरस वेक्षिन और एक रिंडर पेस्ट वेक्षिन ये भी काम में ली जाती हैं तो अब देखिएगा एक बार मैं आपको समझा देता हूँ डी नमर उप्षिन राइट हो जाएगा और सभी सातियों का पॉपट हो गया सभी साति ये बता रहे थे ये नहीं है यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ याद रखणा जो जी टीवी वेक्षिन है जो कि पशू पलेक पशू माता या फिर रिंडर पेस्ट रोग की रोग थाम के लिए काम में ली जाती है इसका फुल फॉम है गोट टिस्यू वाइरस वेक् इसके फुल फॉम लिखेंगे देखिएगा ब्लेक डिजीज नहीं बोलते इसको नहीं बोलते ब्लेक पॉर्टर रोग होता है उसको अपन लंगडा बुखार बोलते है जो कि एक जीवानु जिनित रोग होता है यहाँ पर देखिएगा गोट टिस्यू वाइरस वेक्षिन याद रखना रिंडर पेश्ट रोग की अपन बात करें कि साथ साल तक यानि एक बार जब यह वेक्षिन लगाई जाती है गोट टिस्यू वाइरस वेक्षिन तो यह साथ साल तक परतिरक्षा देती है लिख लेडा कि जो रिंडर पेश्ट वेक्षिन है वो जून मैने में लगाई जाती है और तेन साल तक परतिरक्षा परदान करती है जबकि बात करें जी टीवी गोट टिश्यू वाइरस वेक्षिन यह साथ साल तक परतिरक्षा देती है जबकि बात करें दूसरी वेक्षिन आती है लेपिनाइजड वाइरस वेक्षिन यह पांच साल तक मैंने चाल वेक्षिन बताई, रिंडर पेस्ट वेक्षिन, गेटीवी वेक्षिन, लेपिनाइजीट वायरिस वेक्षिन और पक्षी या पक्षी वॉयर्स वेक्षिन नेक्से बनर आगे बढ़ते हैं , बेड़ वे उन विवाग की स्तापना किस वारस हुई चटा क्वेश्चिन जो भी भाईवें जुड़ें सभी का स्वागत है तो देखते हैं बेडवा उन विवाग की स्थापना कौन बताता है तो मैं ज़्यादा टाइम बेस्ट करूँगा नहीं याद रखड़ा 1963-64 में बेडवा उन विवाग की स्थापना हुई थी बुल डिपार्टमेंट की स्थापना हुई थी 1963-64 में बी नमर ओप्शन राइट हो जाएगा और बात करें ए नमर ओप्शन कि 1907 में क्या हुआ था तो राजस्तान का जो पशुपालन विवाग है पशुपालन विवाग की स्थापना हुई थी राजस्तान पशुपालन विवाग की स्थापना कब हुई तो 1907 में बेडवा उन विवाग की स्थापना कब हुई तो याद रखना 1963-64 में जबकि बात करें 1990 में तो 1990 में चली थी गोपाल योजना जो कि राजस्तान के 10 जिलों में चली थी और विवाग के स्योग से चली थी याद रखना गोपाल योजना 10 जिलों में विवाग की सायता से 1990 में चली थी उसके वाद में मैं बात करूँ कि सबसे पहले ये जवाब का बेडव उन विभाग है इसकी स्तापना 1963-64 में की गई लेकिन बाद में 2001-2002 में क्या किया गया हमारा जो राजस्तान का पशुपालन वे मतस्यपालन विभाग है उसमें इस बेडवाई उन विभाग को मर्ज कर दिया गया विल्ले कर दिया गया तो याद रखना question examiner पूछ सकता है कि बेडवाई उन विभाग की स्तापना तो 1963-64 और इस बेडवाई उन विभाग का विल्ले राजस्तान पशुपालन वे मतस्यपालन विभाग में कब किया गया तो 2012 में ठीक है बिल्कुल सभी साथी बोल रहे हैं यस सर इसका मतलब बहुत हैं वो एक बार में कितना विर्य यानि स्परम उत्सरजित करता है 0.2 से 0.5 ml 0.5 से 0.7 ml 0.9 से 1 ml या 1 ml से 2 ml तो बताइएगा एक जो व्यसक मुर्गा होता है वो एक बार में कितना विर्य यानि स्परम है वो उत्सरजित करता है तो ये देखिएगा करत्रिम घरबादान में अपन पढ़ते हैं ए आ रहा है बिल्कुल चंदरपाल भाई का कते जीवडा खुस कर दिया चंदरपाल भाई ने के पढ़ते हैं जो भी भाई बेन देख रहे हैं मैनत करते हैं तो ए नमर जो ओप्शन राइट आया है बिल्कुल जीरो पॉइंट दो से जीरो पॉइंट पांच एमल याद रखना इतना ही विर्रे एक बार में एक वैसक मुर्गा है वो उतसरजित करता है ए नमर ओप्शन राइट हो जाएगा नेक्स देखते हैं आठवा क्वेशन कि स्वर्णक दांत यानि जिसको मॉलर टेथ बोलते है होते हैं एस्टाई स्टाई दोनों सभी एसते हैं बिल्कुल एक बार सभी साते मुझे बताएंगे कि राजस्तान के कौन-कौन से जीलों से जुड़े हुए हैं और इतने मैं आपको बता देता हूं कि अपन पढ़ते हैं कि आई सी पीयम मोदी ये ट्रिक मैंने कही बार आई सी पीयम मोदी यानि जो दांतों के करम अपन पढ़ते हैं इनसीजर केनाईन का मतलव क्लितनक ठीक हैं तो आप यह मैं बात करूं चंदरपाल भाई के रहें सिकर से जुड़े हैं बहुत-बहुत स्वागत हैं खाटू-शाम की दरह से यानि खाटू-शाम की दरह से आ आप बोल रहे हैं तो स्वागत आपका बात करते हैं चवर्ण दांत याद रखना इंसिजर कैनाइन प्री मोलर यह जो तीनों ही दांत हैं यानि मैं बात करूं किरदनक रदनक और अगर चवर्णक की यह ऐस्ताई होते हैं जबकि चवर्णक दांत है यानि मोलर टीथ हैं वो बाद में स्टाई होते हैं लेकिन चुबल्रक दांत है मोलनर दांत है यह तो भाई सब स्टाई होते हैं यानि एक बार निकलते हैं और एक बार एस से एकदम स्टाई है जिस परकार अपन रिलेशन में बात करते हैं कि एक बार जो खड़ गया ना खड़ गया तो वह बड़ी बात है बिल्कुल यहां पर पता नहीं यह जो निशा बहें जी बता रही है फॉर्मूला बता रहे है दो एक दो तीन दो एक दो तीन बिल्कुल यह जो अपना मानव का दंथ सुत्र है यानि हुमन का डेंटल फॉर्मूला बता रही है बिल्कुल बिल्कुल S-T-I का भी formula है ये नहीं नहीं S-T-I का नहीं है ये human जो अपना दंत सुत्र है यानि बात करें कि इनको formula में अपन 2 से गुणा करेंगे न तो ये total 32 दानत हो जाएंगे ठीक है ने शेपन बात करते हैं permanent के रहे हैं permanent बिल्कुल नहीं है जो बात करें पस्वों की जब आपन उमर गयाद करते हैं तो दंत सुत्र के दवारा आपन गयाद करते हैं दानतों के दवारा तो दानतों के दवारा जो मैंने पस्वों के उमर गयाद करने वाला topic पढ़ाया हुआ है अब कहेंगे आप कहांपे मिलेगा तो आप अभी जाएंगे चैनल का जो सब्सक्राइब वाड़ा बटन है उतकर स्टेडी लिखा हुए आप पे जाएंगे तो जैसे आप उस पे कलिक करेंगे प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको एक अनुवरत बेंच के नाम से प्लेलिस्ट मिलेगी उसमें देखना कि उसम यानि anti-dode के रूप में सुरुवत्म 2% injection hay to dवा है यानि 2% dवा किस की इस्तेमाल करते हैं जब अपन बात करें कि अपन को सांप वगेरा काट लेता है तो जैर फैल जाता है तो anti-dode के रूप में अपन किस दवा का इस्तेमाल करते हैं यानि पशू को अगर सांप ने काट लिया तो भाई साब चेरपल वाई करें. To याद रिखना राइट है पोटेशियम पर- 46 जिसको अपन के कार्ण यानि सांप के काटने सो जो जेर फिल है वो खतम हो जाता है ठीक है तो पोटेशिम परमेगनेट लाल दवा के अमनो फोर बी नमर ओप्सन राइट हो जाएगा नेक्स देखते हैं कि गाय के दूद का आपेक्शिक घंतव होता है यह पी वाई क्यू क्वेशन है प्रिवेशियर एक्जामों में पुछा गया है गाय के दूद का आपेक्शिक घंतव तो याद रखना 1.028 ए नमर ओप्सन राइट हो बिलकुल चंडरपाल भाई का भी AR है याद रखना नेक्स अपन बात करते हैं राजस्तान जी के के बहुत ही महत्पूर क्वेशन राजस्तान जियोगरूफिक के क्वेशन आये हैं क्लास बढ़ी प्यारी हो रही है आज का सेशन तो पहला क्वेशन है आड़ा वाला प्रव बूत होंगे तब ही जाके पसुपरिचर में सेलेक्शन होगा ऐसे सेलेक्शन नहीं होगा तो रहस्तान जी के और पसुपरिचर में एनिमल हस्वेंडरी बहुत इपॉर्टेंट है लगबग दोनों के सो क्वेशन आपके एक्जाम में आएंगे और यह बड़ा नंबर है ब अवाला परवत के नाम से तो से नमर ऑप्सिन राइट हो जाएगा बुंदी नेक्श अपन बात करते हैं कि आरावली के निमलिक्त परवत चोटियों का सही अवरोई करम है यानि अवरोई मतलब देखिए इसमें चार अक्सर है तो चार अक्सर है यहाँ पर देखिएगा अ है जाले भी होः तो है वरोई में अपन को चलना हैं आवरोई बढ़ा है तो बड़े से चोटे की और याद रखड़ा बात कर लेते हैं सेयर हमारे राजस्तान की दूसरी सबसे उंची है क्या पे सेर सभी option में नजर आ रही है और सेर की मैं उंचाई बात करूँ तो पंद्रा सो स्ताण में मिटर ठीक है दूसरी मैं चोटी बात करूँ तो दिलवाडा आती है तो जो भी दीव बतारे ना चंदरपल वैड़ दीव बतारे उनका गलत है तो दूसरी चोटी है दिलवाडा तो आपे देखिएगा यहाँ पे तीन option में दिलवाडा नजर आ रही है और दिलवाडा के जो उंचाई है वो 1442 मिटर है उसके बाद में आती है जरगा जो कि उद्यपूर में है और इसके जो उंचाई आती है 1431 मिटर उसके बाद में आती है अचलगड जो कि शिरोई में 1380 मिटर उसके बाद में आती है सजनगड जो की है उद्यपूर में 938 मिटर तो याद रखेंगे राइट एंसर हो जाएगा सेर उसके बाद में दिलवाडा फिर जरगा फिर अचलगड फिर सजनगड तो C number option right हो जाएगा जो साथी C बता रहे हैं उनका right answer है एक बार उनकी लंबाई उन्चाई है वो लिख लेंगे कि जो सेर है उसकी उन्चाई है देखिएगा मैं बोल देता हूँ ना चलो लिखी देता हूँ सेर की उन्चाई है वो है 1570 मिटर उसके बाद में आती है दिलवाड़ा दिलवाड़ा सिरोई में है 1442 मिटर उसके बाद में आती है जर्गा जो कि है उद्यपुर में 1400 सोरी आप बिलकुल जर्गा आएगी क्या बिलकुल जर्गा आएगी 1431 मिटर उसके बाद में आएगी अचल गड तेरा सू असी मिटर उसके बाद में आईगी सजन गड़ सजन गड़ जरगा ये बात करें उध्यपूर में ये 938 मिटर ठीक है एक बार सबीशाती नोट कर लेंगे सी नमर उप्शन राइट हो जाएगा नेक्ट कुशन देखते हैं तीसरा कुशन ये देखिएगा निवलिक्त में से कौन सा कतन सही नहीं है उध्यपूर वेशन को गहरे हुए तस्तरी नुमा पाड़ी सकंद को गिरवा बोलते हैं या दृकना उध्यपूर सेहर के चारों और जो पाड़ी चेत्र हैं उसको बोलते हैं उसको बोलते हैं गिरुआ तो पहला तो सही है बात करें पुर्वी सिरोई के पस्मी भाग में तिवर डाल वाली उबड़ कबड़ पाड़ियों को भाकर बोलते हैं ये भी सत्य कतन है और बात करें बोराट का पठार अर्ब सागर और बंगाल की खाड़ी के जल परवा के मद् आर उडिया का पठार। कितना उची है यह बदाना और उडिया का पठार सीरोई मिए हैं जिंकि बात करें बोराट का पठार गोगंदा पंगाल की खाड़ी का जो जल परवाएं उसके मद्दे जल विवाजक का कारिये करता है दी नमर ओप्षिन के हैं ऐसो मुलित हैं यानि गड़त कतरें नेक्श अपन बात करते हैं हाडोती का पठार किस पठार का उत्री भाग है यानि हाडोती का जो पठार है वो किस पठार क का उत्री भाग है रांची का पठार मालवा का पठार दकन का पठार बंगेल का पठार तो आप सभी को पता होगा हाडोती का पठार दक्षणी पुर्वी राजस्तान वाड़े हिस्से में है और राजस्तान का दक्षणी पुर्वी हिस्सा मध्यप्रदेश से सीमा लगाता है और मद्य प्रदेश में पठार है उसका नाम है मालवा का पठार तो मालवा का जो पठार है इसी का उत्तरी हिस्सा है जो राजस्तान में फेला हुआ है इसी को बोलते है आड़ोती का पठार तो याद रखना आड़ोती का पठार मालवा के पठार का उत्तरी भाग है बी नमर option right हो जाएगा, निख्शेपन बात करते हैं कि निमलिक्त में से कौन सा कतन सहीं नहीं है, कि गगर नदी का जो पाठ है, उसको हनुमानगड के पास नाली का जाता है, बिल्कुल याद रखना हनुमानगड में जो गगर नदी का पाठ है उसको नारी बोलते हैं क्या बोलते हैं तो ए नमर उप्शन बिल्कुल सकते हैं सेकावटी परदेश में अंतर बालुका स्थूप में वर्शा का पानी एक्टरो हो जाता है उसको सर या सरोवर बोलते हैं तो याद सेकावटी परदेश में जो कुए हैं कच्चे कुओं को बोलते हैं जोहड और पक्चे कुओं को बोलते हैं नाडा तो ये भी कतन सत्ते हैं इसका मतलब डी नमर है वो हमारा सही नहीं है कतन क्या है कि नागोरी उंच भूमी की खारी जिलों का नमक मेगनीशियम चटाने से है तो याद रखना नागोरी उंच भूमी में जो बात करें नमक है यानि यहाँ पर नागोरी उंच भूमी में यानि जो नागोर क्वाडा छेतर आता है उसमें जो खारी जिले हैं उनमें किस परकार की चटानों की लवणता पाई जाती है तो माईका सिस्ट यह याद रखना ये कोशिन पुचा भी गया है यहां पे मेगनेशियम चटानों से लवणता नहीं है माईका सिस्ट चटानों के काण नागोरी उंच भूमी की खारी जिलों में लवणता पाई जाती है और नागोरी उंच भूमी आप सभी को पता है यहां पे आप सभी को पता है फलोराइड जो मिलता है जिसने यांके जो जल में फुलोराइड की मात्रा बहुत ज्यादा है जिसकेख debit के लोग हैं उन में अडिया है वह बंगूर होती हैं दांत पीडे साथ में बात करें कि नागोरी उंहुंच भूमी में जो नागोर पुसकर तक का यानि नागोर के जाहिल से पुसकर तक का जो चेतर है उशी को बोलते है बांका पटी, कूबड़ पटी या फलोरोसिस पटी क्योंकि यहां के जल में फलोरोसिस या फलोराइट की मात्रा जादा है जिसके कार्ण यहां के लोगों में हडियों में बंगूरता आ आगिए हैं ठीक है नेक्श अपन बात करते हैं चटा कोशल तुस्करव नाग पहाड के समेप वर्ती चेतर में किस परकार के बालुका सुपवों का स्रवादिक विस्तार है रेखिये बालुका स्टूप, अबरोदी बालुका स्टूप, बर्खान बालुका स्टूप या फिर पैराबुलिक बालुका स्टूप तो बताएंगे, अब की बार मैं वेट कर रहा हूं, दो साती देख रहे हैं, जो जितनी देर तक देरीये के साथ जुड़ेगा, उसको बहुत फाइदा होगा इस कलास से, जो ऐसे ही आएंगे और चले जाएंगे, उनका कुछ वड़े वड़ा नहीं है, यह मैं लिखके दे र अवरोधी बाल का स्थूप याद रखना बड़े बड़े पाड है, उन पे जब रेता जाएगा, तो रेता रुक जाएगा, यानि जो मिट्टी है, वो इनके पास रुक जाएगी, क्यानि एक प्रकार से यह पाड है, वो अवरोध का काम कर रहे हैं, तो इन पाड़ों के प बर्खान-बलकास्तूप है इनका कार कैसा होता है तो अरद कि महिला के एंचाइब आजरा कार उसा होता है जब क्टी और पॉर्थ और पॉलते हैं और बड़े बड़े पहाड माटी को रोक लेते हैं माटे के व्रोद बढ़राएं तो यह जह लाते हैं और दिबाल का स्टूप तो यह परिंप उख्षकर वनाग पॉख्षक मेदनी परदेश का इसा नहीं है यानि बात करते हैं अपन पस्मी मुरुष्टलिये परदेश हमारे रजस्तान के चार बोतिक परदेश हैं उनमें जो एक बोतिक परदेश है उसका नाम है पस्मी मुरुष्टलिये बोतिक परदेश और इसी पस्मी मुरुष्टलिये बोतिक तर пर दिष कि नागोरी उंचब्वूमी और गोडवार. वेसिनाओं यह पर देखेंगे घंगर का मेदान भी मिल रहा है गोडवार. प्रदेश यह दूरीर。 यह भी आता है यह वी आता है. लेकिन बस्तो प्रदेश दोस्तों जो हमारा पसमी मृष्ट्रीय-प्रदेश ऊसnia मुरुष्टल ये पर्देश है उसके दो भाग है जो सुस्क मुरुष्टल पर्देश है उसके दो भाग है जिसमें एक पुआता है बालुका स्थूप मुक्त है और एक बालुका स्थूप युक्त है ठीक है तो आपके जो भी साथी ए बतारे उनका राइटें सरह साथ में का यह हो जाएगा नेक्श एपन बात करते हैं लिमलिक्त में से किस परकार के बालुका स्टूप का विस्तार राजस्तान के जेसल मेर जिले में नगणने पाया जाता है यानि ऐसे बालुका स्टूप जो जेसल मेर में नहीं पाया जाते हैं आप सभी को पता हैं कि बरकान बालु चंद्राकार अकर्ती के वाड़े बालुकासतूप होते हैं और अर्द चंद्राकार जिला है उसका नाम है सिकर और सिकर किसका हिसा है सेकावटी प्रदेश का तो याद रखना बर्खान बालका स्टूप जैसल मेर के साथ सेकावटी में पाए जाते हैं और question पूझा जाता है कि सिकावरोटी में सर्वाधिक पाए जाने वाड़े बालू का स्टूरूप तो बरिखान बालू का स्टूरूप ठीक है यह जेसल मेर में भी पाए जाते हैं अब मैं बात करूँ कि पॉनालू वरति बालू का स्टूरूप एली को बोलते हैं गारें दि देखने को मिलते हैं लेकिन मैं बात करूं अनुपरुस्त बालुका स्थूप जो कि हवा के समकोण पर बनते हैं अनुपरुस्त बालुका स्थूप यह याद रखना विकानेर संभाग पलस सिक्करवय जूंचणू में चूरुवय जूंचणू में यह बालुका स्थूप दे कर लेते दो क्वेशन रहें लेकिन बात करें बोलते बोलते बहुत ज़्यादा दर्द करने लगी हैं यहां पर बात कर लेते हैं अब तो मेनत चल रहे हैं तो चलने दो लगातार अपन चया महीने तक यही चलेगा अपना पस्वी मुरुस्तलिय प्रदेश का विश्थार होगा आटवें का नुवे का चंदरपाल भाई भी बता रहे हैं बिल्कूल याद रखना दो त्याई यानि पस्च्वी मुरुस्तलिय प्रदेश हैं यह हमारे राजस्तान के कुल चेतरपल के 61.11 पर तिसत बाग पर फेला हुआ है इसका मतलब अपने राजस्तान का बटा तीन तो सो का लगबग 66% होता है दो बाग तो आपर यह दो त्याई या दो बटा तीन बाग पर फेला हुआ है नेक्स्ट एक आज का अंतिम क्वेश्चिन जो कि आपको सभी साथियों को बताना है लाइव चेट के बाद पोस्ट वीडियो कमेंट में कि निविक्त मे से राजस्तान के किस बोटिक बूबाग को 33 सागर का अंग नहीं माना जाता आप सभी को पता है कि लिए कि कोई गोडवाना लेंड का भाग है कोई टेथिस सागर का है तो ये क्वेशन आपके लिए है कि कौन सा बोतिक भाग टेथिस सागर का अंग नहीं है तो ये आप सभी साथी कि सुक्राणों के लिए निम्न लिखित मैं से कौन सा उर्जा का स्थरोध है इसलिए सुक्राणों को चलने के लिए या उनको गर्वास गृवा या सर्वेक्स तक पहुचने के लिए फट लाइसन करने के लिए उनके लिए क्या किस की अवशकता है तो आपके दो है ऊर्जा की अवशकता है तो यही मुच्राणों के लिए क्या आवशक है आप जिख सकते ओप्सन में सुमेटोस्तिन या प्रस्टो गलेडिन ठीक है और आप प्रोटीन या फ्रक्टोस क्या आवशक है शुक्राणों के लिए शुक्राणों के लिए क्या प्रस्टोस्तर तो क्या आवशक है किसी को पता है यहा बहूत जादा मैंने साथ जानकर्या आपको फ्रक्टो सब्कूस के वारे में दिये दिए आपको पड़ा है तो बता यह किसी को पता यह एसके पांडे बोलते हैं B अच्छा वई कार्वाइडिट बिल्कुल मैं कार्वाइडिट है एक है ना फ्रेक्टोस बिल्कुल प्लांट सुगर भी है बिल्कुल करेक्ट आंसर है वई नहीं प्लांट सुगर इसको नहीं बोलेंगे प्लांट सुगर तो इसको नहीं बोलेंग प्लांट सुगर होते हैं मैंने सारी जान करिया आप लोगों को बता ही एक बार बायो केमिस्टी में सारा समझाया था ठीक है तो फ्रेक्टोस आपका इसका करेक्ट आंसर इस नियाद के बारी जैदी प्याद हो बिल्कुल सभी का करेक्ट आंसर डी है आपको फस्ट का आपका कि इसको कीटोस शुगर होते हैं वहती है याद रखिए कि फस्ट का आपको प्रेक्ट आंसर क्या होगा बी और नेक्स्ट को सेट चले आपका तो आप देख सकते हो शुक्रान वहां के स्टाइब से होते हैं यह आप लोग पढ़े होंगे सारी जानकर स्टम के बारे में ठी सेकंड नेकरा है वही है कि निमने लिखित मैंसे है किस मादा में अलप बिक्षीद स्टिंग पाये जाते हैं किस के अंदर आपके अलप बिक्षीद स्टिंग मैं जाते हैं विट वेच औफ गपूलूबूब फिवेड इंफंड रूडिमैंडरी और रोण्स आपके जो है लगान भाल्प बिख्षेद सिंग पाए जाते हैं वह लिव रही है इसंने अथ्यवारी विशी बोल रही है अच्छा बीक्रम सही आप लोग आप लोग अप हमें नहीं देखेंगे बिल्कुल सबीगा जीटू जैदीप सबीगा आप लोगा का रहा होते हैं यह लिधा आप लोगों देखा होगा और जब की बकरी में आपको जो है जैनल सीखने को मिल जाएगा आपको देख रहा होगा इसका मेल होता है उसमें सीह पाई जाते है तो इसका मेल होता है आपका सीप का उसमें जर्मनल क्या होते हैं कि वह पाई जाते हैं तो यहाद रखिए बहुत ही अच्छा हो और important question ही है ठीक है नेक्स्ट आपके कुश्चन की सेट जाए तो कुश्चन नमबर आपका थर्ड नमबर कुश्चन है कि पूच्छ हिलाना पूच्छ हिलाना किस पसू की गर्मी का प्रमोग लक्षण मतलब हीट का प्रमोग लक्षण है आपके बोल रहे हैं अब शेक पटेल बोल रहे हैं भी होगा अच्छा भैस का महक भी ए बोल रहे हैं गाय का युराज शूर्य बांशी बोल रहे हैं गाय का अच्छा भैडि बेगों पता है भी अधिकतर लोग सुस्यsam का अधिकतर लोग घलत अंसर देने वाले होई क्योंकि नया कुशन है बहुत हीग BTS का सब लोग इसका गलत आंसर देंगे में को लग रहा है 99 प्रशन लोग इसका गलत आंसर देंगे सब कि अचा बाइग सबस्के सबसे उपकरी इंप्यूटर्याने वसक्ते हिए में पूंछ हिलाना सब यह आपका इंपरेंट HIV ऑलना जाता हो आपका भेड़ विए इंपोर्टन करेक्टर याद रखेगा जो आपका भेड़ है भेड़ का गर्मी के लिए पूच को हिला कर याद रखेगा मिलन भगज बोल रहे हैं एप अगरवाल सी जो आपकी भेड़ है सीब है यह क्या इसका सबसे इमकोटन देवाइट टेलिंग जो आपकी टेल होती है ट करती है लाल प्रकास भी कभी कभी दिखाते हैं जल्दी हीट में आ जाय है आपकी यहां ना तो इसलिए में सिम्टम से आपका वेड़ का पकर यह मुझक को हिलाकर ये गरमी के लक्षड पकड़ करती है विश्टर सिभंपंडिक गुडीमिंग भाई सर में लेट हो गया था थोड़ा कोई दिक्कत नहीं भाई पबना करवाल ठीक है भाई तो यह आप देख सकते हो कुश्चन नमर थर्ड का करेक्ट आंसर आपको क्या होगा सी आपका इस कुश्चन का करेक्ट आंसर बहुत इंप पसुओं में सामान तहबीरिश सेचन नलीका की लंबाई होती है आप याद रखिए हो मेरे आपको सबसे पहले इसको याड़ करना है ठीक है इसको दिमार्ट में लेकिया ना है प्रदुटे पसुओं में सामान तहबीरिश सेचन नलीका की लंबाई होती है the length of semi-fricnation twole in journ मैं नीं लंबा आ चो बचोने आहों की मतलब जोटने श्कोन की में हम्हिए रिये से जनली होती शिकनी शेंटिमेटर separam 52 सेंटिमेटर कितनी लम्हाय इस उती है पर यह आप आ है लोग इस्ट पर नींटा से करना यहां पें छोटे बसों को आपको जो है स्मॉल जो आपके एनिमल होते हैं उनको एड़ करना है आपके कुस्चंस में ठीक है खुसी पटेल बोल रहे हैं एट सेंटीमेटर अच्छा जैदी प्यादों में को लग रहा है सभी लोग इस टॉपिक से ड़ते हैं में को लग अधिकतर लोग जो है एनिमल ब्रीडिंग के टॉपिक से सभी को में को लग रहा है डर लगता है अधिक कमजो हो रहे है आप लोग का यह टॉपिक खुसी पटेल भी ए बोल रहे हैं आट सेंटीमेटर इस कुस्चंस में कन्फ्यूजन है सर अच्छा भई छोटे पशों में सामाम तहां बीरी सेचन लिटा की लंबाई कूछ यह क्या होगी भई वी वीडै अभी Chap सब्सक्राइब अच्छा भाई चलिए फिर आपका जो है मिलें इसका कंफीजन दूर कर देते आपका जो छोटे पस्वों की सामान तहाँ बीरी सेचन नलीका की जो लंबाई होती है वह होती है 25 cm लिख लीजेगा जबकि जो बड़े पस्वों की आपकी बीरी सेचन नलीका हो सेंटीमिटर तीक है याद रखेगा 51 cm लंबाई बड़े पस्वों में जबकि छोटे पस्वों होते हैं उनमें 25 cm याद रखना ठीक है छोटे पस्वों जो होते हैं अगर नीज सेचन करना है तो नलीका आपको पता है गलब से पहन के नलीका पकड़ते हैं जिससे आपन एक हमें इंजेक्शन टाइप को लेका नेatा जर्नली के आपको तो यहां पे और यहां में पर बनता है ठीक है अ सुखरनां को मादा में कहा छोड़ा जाता का फुल यात रखेगा ग्रवा से गीरिवा में में शुड़icki में मालब तो याद रखिए का सुक्राणों को गर्भासाई गिरिवा में सर्वेक्स में आपकी जो है सुक्राणों को छोड़ा जाता है वह कुंसा आपकी जो नलीका होती उसको बोलते हैं बीरिसेचन नलीका वह कितनी होने चीए छोटे पस्पूम 25 cm बड़े पस्पूम में 50 बन सेंट ठीक है मेरे शाब से आपको सब चीज़ां को नौलेज होना चीए ठीक है अगर मैं ये कुस्टन में आपको कुस्टन 4 में बता कि निकल जाओं कि जो है जन्रली छोटे पस्पूम 25 cm होती है इसका आंसर सी होगा फिर में नेक्स्ट कुस्टन करवाने लगूं तो आप लोग कुस्टन सोल्व करने की कि बता दू अगर आपको सही से तभी हाथ पड़ने का कπό ब départ हो मतलक्त जब आपको चारोप्संस कि बारेआ मेरे भाहि प्याल मिल्कुल बिल्कुल जहाद नि इत्ञाल केसे लिए आप जैसा है अच्छा है ये साराब यह साव आप ज्था पड़ाएंग को वह जल्दी बढ़ाएंगे तो आपको भी समझ में आगाल कि मैंने को पता है आंसर निया helps अब हम फिट इसको आपको समझ में भी तो आना चीए क्योंकि अभी बहुत से लोग बोल रहे हैं इसलिए मैं बता रहा हूं आप लोग ठीक है जो राज नो सर बिल्कुल भाई ठीक है अब आपका नेक्स्ट क्या है इसको याद रखेगा गोस्ट नोर्प चार में जो मैंने इंपर्टन बाते बताइए उसको याद रखेगा आप लोग ठीक है उस सप्वाद्टन आपको क्या बोल रहा है यह भी इंपर्टन कुष्टन है आपका आपने जो बिढ्याँ पढ़ी होगी संक्रण की ठीक है तो य अधिक गोस्त के लिए पाले गए पसुओं में अपनाई जाने वाली संक्रण विधी है वाई कौन सी विधी है इसने आतिवारी सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो थेंक्यू है ना तो अधिक गोस्त के लिए पाले गए पसुओं में अपनाई जाने वाली संक्रण की करवाना को कि आपका साथ मीपीडिया का मतलब यहांपे यह फरस्ट पीडिया तो फर्स्ट पीडिया प्रस्ट पीडिया तक आग है तो साथ पीडिया गई कि दूबारा से को करवाना यह कहला था आपका बैक्रोस ठीक है यह बैक्रोस कहला तब चरम संक्रन टॉप क्रोशिंग और आपका डिफरेंट क्रोशिंग तो यह पूसरा कि आज अधिक गोश्ट प्राप्ट करने के लिए अपना जाने वाली संक्रन की मेथड है विकास पाल गुलीबने गुरुजी गुलीबने भाई जी तू ए होगा वही सबी लोग आंसर इसका डी दे रहे हैं डिफरेंट्स अच्छा वाई सबी लोग आंसर दी दे रहे हैं वेको लग तो एक ग्राप्ट आप यह फ्राप्र वह जाने इंदर आती है यह सारे अल्टरण तरीके से करणा अधर मतलब पहले से संगान करवा जैसा कि यह तीन पसू है वाई तीक है तो तीन बस हुआ तो पहले ये त्रिक संक्रण का मतलब पहरे इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसके बाद इससे ये त्रिक संक्रण जो है चलता रहता है तो अधिक अगर अपने को गोस्त चाहिए गोस्त प्राप्त करना है मास्त प्राप्त करना हैं बास्ति किताम उस खुराई होती वाइब आने वाले टाइम में आपका जो है जो है जो टकर देगा आपका आपका ई एक्ड़ी को बहुत अच्छा लेटा अगर आपको लोग कम नंबर का बहुत अच्छा बहुत अच्छा कॉल्च पुल रहा है कि सभी लोग लाइक कर दिया और बार बार बूरना अच्छा ही लगता हो। प्लीस सभी लोगा ट्रॉट है। सभी लोग पिलगल है ना वहीं सर्प्लास लग को सुमर्ग का नाम स highest इसका को इसका आंसर याद रखिएगा नेक्स्ट आपके निवर आप देख सकते हैं यह बहुत अच्छा-कुशन है नया कुश्चन है थोड़ा हटके पर नया कुश्चन एक्जाम में आने की संभावना है ठीक है इस्तान लगा लीजिए इस कुश्चन पर थोड़ा हटते हो शाने यह नया है मैंने इसलिए इसको डाला एक उसन को यहां पर कि निमन मैंसे कौन हिमीकर्थ बीरे में ना मिलने की दसा में बीरे जहरीला हो जाता है यह इसका कहने का मतलब है अगर सीमन को अपन क्या स् सीमन्स जहरीला हो जाता है तो यहीं उन्होंने कुश्चन में पूछा है 12 सिद्नी और बालागार है ना क्या यहीं एंप पीवीएस्टी में आएंगे नहीं यह जैतिंद्र सीम्ट यह एंप पीवीएस्टी के लिए आपके बिल्कुल भी इंपोटेट नहीं है ठीक है कुश्चन मिल जाते हैं आपके ठीक है बाइदो जी में जी तेंद्र आप अगर लेना चाहते हो तो ने शक्ति हो क्योंकि पीवीएस्टी में जंगली कभी कभी कुश्चन आ जाता है ठीक है तो यह कुश्चन आपका पूचा कि निम लिकित मैंसे कौन हिमिकर बीर में ना म तो सकते हो किल लो कि लो extra मैशीन सल्को नामीड या पैं市लीन क्यामिलनी बीड होगी में ना मिलाने पर जाता है क्या मिलाने पर वाइऑ सर पीर्टी में कितने कुछन्स आते हैं इसे इसे के में धूंत रागता हैं यह इंचा कुछन्न हम उसिंट आते हैं अघर आप है अगर आपना 40 प्लस स्कूर अगाने में कर लिए ना और 40 आपने उदर कर लिए अग्रिकल्चर में तो फिर आपका बहुत अच्छा स्कूर हो जाया का प्यूंकि आपको पता है कि कहीं से कोईवी टॉपिक के जादा से जादा कुसर आ सकते हैं ऐसा कोई भी समझे अपनी पिछली साल का पेपर देखाऊगा एक आपका टॉपिक है केमश्ट्री में कोलाइड के बारे में अपना देखाऊगा तो तो कोलाइड से क्या होगा कभी कभी एक कुस्चन आते थे कभी बिल पैसलिन होगा घ्रीकल टनश है झुकल एक करेक्ट फिसक का पैनिशन मिलाएंगे ऑपन टीक है फिर में ना forgetting कि धृस्ट्टा मे जहरल हो जाता है तो क्या होता है चल्पी पैनिसलीन प्र याद रखिये गा बहुतmasiy यह पैनिसलीन मिलाएंगे दोनों पैनिसलीन और स्ट्रेप्टुमाइजीन नेक्स्त आपके अगर हम बात करें तो कुस्स्र नमर आपका साथ है कि सुक्राणू की कौन सी गती सबसे अच्छी मानी जाती है बिल्कुल सभ ख़य गैंब लिटिस्टी मिला आपका इसको सर्म पहले बताया था सर्मेंैक्ट बहुत इंपोटेंट है मैं वह तो नब्र करने चाहिए बहुत इस साथ आये तो यह तो यह आप देख सकते हो इसका आंसर बता है सबसे अच्छी माने जाती है इसको अपन रुडिमेंटरी मोशन बोलते हैं दोलन गती जिसको अपन जो है फिर आपका प्रगामी गती जिसको पुरगेरश्य मोशन बोलते हैं या इन में से कोई नहीं तो कौन सी जो है गती सबसे बेस्ट माने आती सुक्राणों की कुछ लोग सी बोल रहे हैं पबन अगरवाल बोल रहे हैं सी होगा अच्छा प्रगामी गती कुछ लोग भी बोल रहे हैं कि वह इसका जो है भी होगा अच्छा दोलन गती प्लीज सर मैत में आप एपी एंड जीपी के भी लाएं जी अच्छा बिल्कुल ठीक है इंपोटन कुश्चन लाएंगे आपके एपी और जीपी के अर्थमेटिक प्रोक्रेशन बहुत इंपोटन है बिल्कुल लाएंगे ठीक है अभी आप बेट करो एक्जाम में बहुत सब्सक्राइब करेंगे आप दिमाख लगाएंगे ना सब्सक्राइब करेंगे तो कहां तक जो है अंडा सब्सक्राइब अंडा सब्सक्राइब करेंगे इसलिए गोरण गती विल्कुल गलत मोशन है आपकी नेकूस्ट आपकी आती है दोलन गती के आपके वह सुप्ण जो आ आपके ऑफे से एक शेया ओट रखेएं यह जनेरली ऐसे चलते हैं अग्रणि आपकी है नहीं कुछ प्रगामी अच्छी है प्रगामीकरत का रख रखियों सी, Yeah विल्कुल में गती यह बता है आपका गाय के लिए प्रजिन का सबसे उपर एक त्यूश्म है most important question भई most important question है आपका यह गाय के लिए सबसे प्रजिन का सबसे उपर एक तुर टाइम क्या है भई अठारा आएगा ते पर जीपी जे ना the most suitable breeding time for the cow काउ के लिए सबसे most suitable breeding के लिए प्रजिनर के लिए time क्या है भई सर्दी यानि winter summer rainy spring क्या होगा गर्मिश आपकी सर्दी बसंत या बरसा कौन से timing बहुत ही best मानी आएगी पसू की breeding करवाने के लिए बहुत ही important question है भई सबी लोग ध्यान रही है इस question पर है ना अनुश्का जैन बोल रही है बी होगा अच्छा बड़ साथ का time rainy season वापस आ जाते हैं कि अच्छा summer summer सबी लोग summer बोलने कुछ लोग आपका जो है बसंत पर जा रहा है इस त्रिंग के स्ट्रिंग पर स्निया तिवारी बिल्कुल प्रेक्ट आंसर इसने आपता है ना इकलोता ऐसा आंसर आ सब्सक्राइब बसंत का जो आपका सीजन होता है वोस्त पर इंपोर्टेंट और मोस्त शुटेवल सीजन माना जाता है पसू की ब्रीडिंग के लिए याद रखेंगे इसलिए कि सब्सक्राइब बलत किया वाई सब्सक्राइब लोगों ने सम्तिंग बेमें 99.9% लोगों इ लिए ना बहुत इंपोर्टन कुछ्छन है आपके गाये के पंजय की सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपका स्प्रिंग का सीजन माना जाता है ना कि विंटर अनुष्पाटेल आप आप नहीं बुला यह टोपिक आपका बहुत बीक है फिर आप लोग पढ़ते नहीं हो ए समर सीजन यह होगा बर्मी कर रह nhất हो तो आपको पताँ है यहाद रहती है जाए जिसमें आपको पता है बसंद सीजन होतीं माना जाता है स्प्रिंग याद रखेगा ना चाहां पर आप लोग ने समर पड़ा उसको काट के आप लोग जो बारा से स्प्रिंग कर लीजेगा ठीक है कहीं कहीं बुक में आपको गलत लिए पड़ने को तेकिन इसको आप लोग सही कर लिए पड़ा है नहीं भाई अब बीचेक सुबला इसका स्प्रिंग होगा करेक्ट होगा अंसर ठीक है सर बुक कौन सी लें योराज बुक आपको जो एनार सुन्दा है मैंने कई बार आप लोगों को बता है उसमें बहुत अच्छा डाटा डिया आपको सिफ राजिस्थां का डाटा नहीं पड़ना है आपको सिफ एंपी का और आपके जोए इंडिया का डाटा पढ़ना है अपको ठीक है सर मैं पूरे कुस्संस नोट्स करती हूं बिल्कुल अंजली सोनी बिल्कुल करेक्ट कर रही हो आप है ना बहुत है नई कुस्टन्स हैं आप लोगों के कुस्टन बहुत कम आप जन्रली आप कोई भूग ले लेवल होता है पता है आज कल कुस्संस के लेवल होने लगा है अब एक्जाम ले रहा आपका का इसी तो इसमें बहुत कुस्टन्स के बहुत अलग लेवल आना पीजो इस बार संब लेवल के साब लिए कर उना की ऐसे की भाई यहाँ बेसेख चीज़ा पढ़ दी बेसेक त आप लोग सर मैं पूरा कुछ संथ नोट करता हूं मिलकुल कौन सी बुग लेनी है सर एक बार और बता है एनार सुन्दा करके आपकी आती है एना सुन्दा सुन्दा को कि याद रखिए आप लोग जो है जनरली फिलिपकार्ट पे आपके लिए करो तो आपको मिल जाएगी इसको आप लोग पर पढ़ लीजेगा सबी लोग है ना और आपकी याद रखना है सी जो आपका कुस्छन का डिया आपका करेक्ट आंसर है स्पिरिंग सभी लोग ठीक है सर मैंने बर्स पड़ी है अच्छा मैंने यह वो कहां मिलेगी यह मैंने बताया ना फिलिपकार्ट आफ गौट का ही पिरिट क्या होता है बखरी का मदशकर क्या होता है 21-22 अप्टिक है कितने मतलब और संब कितने पासवास दे रहे ठीक है अब जिसने पढ़ा होगा उसी को आंसर पता होगा ऑफ्सन देखे आप 21-22 डेज ट्वंटी से 21 डेज 18-21 देज यह 16-70 अदिक तर लोग इस कुस्टन में कंफ्यूज होने वाले मैं पहली भी आपको बता दूं ठीक है सर ये बुक आई सीर के लिए भी पड़ सकते बिल्कुल पड़ सकते इसने आते वारी बिल्कुल है ना आई से लेवल की कुस्टन जो एंपी पीट में आने लगे है आजकल आप देख सकते हो एक्री कल्चर आप उठाओ गया ना तो आपको बहुत से कुस्टन ऐसे मिल जाएंगे आई से लेवल की कुस्टन आते हैं आप जब किया फेक्टा करता दो जाटारारा का पेपर यह साव भी रहता है ठीक है तो इसलिए जो है आपको ले सकते हो बहुत अच्छी बुक है सुबं सर्मा बोल रहा है इसका आंसर 21 से 22 अच्छा और मनीश सोरस यह इसका आंसर भी दे रहे हैं मैंना अधिकतर लोग गलत आंसर देने वाले इसका सब भी लोग जो है क्योंकि आप संद आते हैं फिर जो हैं फिर गलत हो जाते हैं इसलिए अधिकतर लोग नहीं ला पाते नंबर एनिवल हैं बहुत कम लोग की नंबर आते 45 प्लस यह 40 प्लस भी लाना अच्छा के बसीने निकल जाते 40 प्लस लाने में यह जी नहीं है पढ़ना मतलब इनको याद करना डाटा बह होगा यह ना विक्रम भी सी बोल रहा है बिल्कुल अगरीकल चले केडमी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यह ना बिल्कुल करेक्ट आंसर भाई 18 से क्या होगा 18 से 21 डेज इसलिए उप्शन ऐसे दे रखे हैं मैं को पता था दिकतर लोग कंफ्यूस होंगे 16 से 17 नहीं आपको कंफ्यूस होगे आप लोग एक कुस्तम बहुत इजी कुस्तम था जब की ठीक है बकरी का मदद चक्र है यह पूछा था बकरी का कितना होता है 80 से 21 डेज आपको heat period होटा है बकरी का याद रखियेगा options भी आप देख सकते हो कैसे दिवे हैं 21 से 22 डेज 20 से 21 डेज 18 से 21 डेज है ना तो options भी आप लोग एक बार पढ़ियेगा मेरा सही है जी तू विलकुल है ना 16 से 17 डिन होता है सर नहीं भाई मनीश चुरचिया इसका option के हिसाब से आप आंसर लेंगे ठीक है options के हिसाब से आंसर लेंगे बकरी का थोड़ा heat period का होता मदद चक्र तूड़ा ज्यादा टाइम तक चलता है ना तो बकरी का मदद चक्र 18 से 21 डेज का होता है आपका आप लो कुस्स के स्क्रीन टोट लेकर अपने सर ने बार दिखाईएगा ठीक है सबी लोग जहां भी जो भी पढ़ रहा हो वहां पे एक बार सबी लोग अपने सर को दिखाईएगा ठीक है कि सरी कुस्स का आंसर 18 से 21 डिन ले रहे हैं तो मैं आपको बता हूं बिल्कुल करेक्ट आ आंसर लेंगे यहां पर ठीक है याद रखिएगा नेक्स्ट आपको कुस्सन क्या है कुस्सन नमबर 10 वाई यह क्या बोल रहा है कि पसुओं में जब सगे भाई बेहन पिता पुत्री में सहबास कराया जाता है उस प्रजनब पग्ददी को क्या कहते हैं सर संडे वो बनते होंगे थोड़ा बहुत प्रमाइं नहीं भाई कुस्टन तो जन्नली सारे जोंड़े बंते पेपर में इनब्रीडिंग बिल्कुल बिल्कुल करेंट आंजरंज का जैन बिल्कुल है ना इनब्रीडिंग बोलेंगे सही है तो पसुओं में जब सगे भाई वेन पिता- इन ब्रीडिंग, क्लोज ब्रीडिंग या नेचुरल ब्रीडिंग, तो इसको बोलेंगे याद रखियागा, क्या बोलेंगे इन ब्रीडिंग, अंतर वंस प्रजिनन बुलेंगे इसको, है ना, इन ब्रीडिंग, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया भाई, स्नेया तिवारी, इन बिल्कुल मैंग, चोदली, बी, प्रिदिंग जैसे आपन चचेरे करवाते हैं तो उसमें आपन क्या लेंगे जो जन्रली क्या अंतरबंट प्रिदिन आप लोगों में पड़ा होगा एक तिक इनके बारे में चार से पांच पीडियों के अंतरकत मतलब मुझसारी आपने पद्दती पड़ी होगे इनकी कौन स तोड़ा है ना इसके लिए माफी चाहता हूं थोड़ा सा कन्फ्यूज होगा थे मैं इस राइट बिल्कुल चक्रेज बिल्कुल तरह चांसर है आपका सी होगा इसका आप लोगों से ठीक है मेरे ने से आप लोगों भी दिक्कत होगी इसलिए मैं प्रिदिंग जो आपको पस्व आते हैं इनी ब्रीडिंग में उनमें क्या जनरली क्या क्रोस करवाय जाता है नहीं भीया बिर्दर सिस्टर दिया हा तो बिर्दर सिस्टर में वही तो आपको बता रहा हूं बिर्दर सिस्टर में क्या होता है कि बिर्दर सिस्टर किसको बोलते हैं बिर्दर सिस्टर गया करवाते हैं तो पसी में खराब लगश्ण बहुत ज्यादा आने लगते हैं टिक है उसकी दूदत महादल में भूत माइव्यक्स सब्य tack करदें रहें पमीनिक में क्या करते हैं चचेरे बहुत रयान चाहते हैं कि बारे में पढ़ाओगा तो याद रखिए कर लाइन ब्रीडंग अलग होती है और इन ब्रीडंग के इनव टाइप के अंतर आपके दो टाइप आते हैं कौन-कौन से एक आपकी क्लोस में क्लोस ब्रीडंग एक आपके आती लाइन ब्रीडिंग आपने पढ़ियों कि दोनों लोग सभी लोगों ने ठीक है इसमें आपके सगे भाई बेन आते इसमें चचेरे आते हैं याद रखिएगा इससे आप लोग याद कर सकते हो ठीक है तो कुस्तर नमबर तो 10 इसका करेक्ट आंसर क्या होगा सभी लोग इसे बीडिंग की डिफिलिएशन क्या है सैंब रीडिंग के मतलब क्या है कि पास पास मतलब ज़्यादा पास पास के जिनके मतलब सगे उसमें समझ में हैं आपको सगे भाईवेन सगे भाईवेन मतलब तो 10 का सी आपका करेक्ट आंसर होगा इसका नेक्स्ट लब बात करते हैं आपके कुस्टर नंबर 11 के वारे में तो आप देख शकते हो कुस्टर 11 क्या बोल रहा है कि सांड के बीर का आप एक छिक घनत तो क्या होता है वही डिलेटिव डेंसिटी और बुल सीमन इस क्या होगा हो लेकिन आपन सबसे ज्यादा इसको मानेंगे एक बहुत ही इंपोटन्ट है अगर फिर्स्ट दोनों में सेवर कुछता है तो एक पीडी एक यहां पर आनसर लेगे ठीक है यह बहुत ही जाता है किसमें बहुत अनेक्षी के लेक्षण मतलब बहुत जादा आते इस पीडि 11, 12 का silver रहता है आपका A बोल रहा है सभी लोग सभी लोग A बोल रहा है तो बिल्कुल मैं को answer A लेना पड़े है तो आप लोगों नहीं बिल्कुल सभी लोगों ने A बोला है तो मैं answer A ही लोगा भई ठीक है question number 11 का answer क्या A होगा आनिल इसका answer गलत दे रहा है तो मैं आंसर ले सकता आप इसे एक सुगला आप लोग क्या बूलेंगा विश्टान आंसर होगा भारती परस्तितियों में कितने शुक्रण गाए में गर्वादान के लिए बेजने चाहिए भारतिय परस्तितियों में कितने सुक्रंग गाय के गर्वाधान तीक है गाय के गर्वाधान में भेज रहे चाहिए इन इंडियन कंडिशन हाउ मैनी स्पम आर सेंड दा इंसेमी निशन ओप काउ सर पीबी एफटी के कुस्संद भी लाओ लाओ सर बिल्कुल बाइज जी लेक आर आया क्या सपास यह आठ से दस लाक यह दस से बीस लाक कितने जो है अपने को सुक्राणूं गाय के इन सेमी लेशन यह आपके जो है घरभधान में भेजने पड़ेंगे एग्री कल्सर एकेडिमी बोल रहे हैं डी होगा जी तू बोल रहे हैं सी होगा अच्छा भई यह अनुसार कूछ रहा आपसे ठीक है भारती ऑप्सन भी दे रखें सभी लोग ध्यान से आंसर दें फिर आप लोगो बोलें हैं नहीं सर यह दी यह होगा इसलिए मैं बारवार बोल रहा हूं कि सही और ध्यान से पढ़के आंसर दें सभी लोग ठीक है क्यूक्कि असमों पांजली सोनी बोल रहे हैं यह होगा मनीश चोरशिया ए सुभम सर्मा ए बिल्कुल जो ए बोल रहे हैं उनका गरेक्ट आंसर है वह ना क्या भारतिय पर स्थितनी हो कि अनुसार कितने सुक्राणूं गाय के गरबधान के लिए बेजेंगे तो पांच से दसलाग आपके जो आ आपके गरबधान के लिए बेजेंगे कितने सुक्राणूं पांच से दसलाग तीक है याद रखियागा ओप्सन के अकोर्डिंग आंसर लिया करेंगे एक बात और याद रखियागा आप लोग आप लोग कही लोग यह बोलते हैं कि सर्ष का आंसर गलत है पहले ओप्सन के अपपोर्डिंग याद लेना सीख हो पाइसार कितने चुक्राणओं लेने पड़ेगी तो पास से दसलाग तो बिल्कुलन है ना अब आपकी जो एंबार्मेंट है इसकी अमसार आपको 5-10 लाग सुकड़ाओं की अवश्रकता पड़ेगी और जनरली आपको सब्सक्राइब आपने चार्ट पढ़ियोगी ठीक है कितनी संक्या लेनी पढ़ती है किसकी जनरली आपने पढ़ियोगी बेड में आप भेस में आपने परस्चितियों में 5-10 लाग लेए टीक है वागी होते हैं यह सब सारी सब चीज文 इनर में अगर भेड कर नर है तो उसमें आपको सब्सक्राइब लोए ड सबाहते हैं तॉस सब आपने साथ लाज पड़े होंगे यह सब आपने पड़े होगे ठीक है सुखर में कित्ष लाज लेते हैं आपकी गोडे में पचास से साथ हजार गया सपास थीक है याद रख्येगा तो यह सब चीजे आपने पड़ी होगी बाई पिसले इस कुछन नंबर 12 का आपका ऑंसर यह होगा correct है ना क्या बोल रहे है एक एमेल में कितने अच्छ और सर्व 810 लाग बफेलू में होते हैं हां मैंने बताया ना भी वही 810 लाग क्या सपास ठीक है तो याद रखिएगा आपका कुस्षन कि मध्यकाल यहां पर गलती से हो गया यहां पर क्या था यहां पर पहचानने की बिधी है वाई मधकाल पहचानने की कौनसी बिधी है वाई आपको मधकाल को आपकी नया कुश्चन है ठीक है वाई मेटेंग डिवाइस या ओम मीटर या एलेक्ट्रोड मेटर मेटर किसके द्वार आपको मधकाल को पहचाने यहां पर मधकाल है याद रखिएका मध्यकाल नहीं है यहां पर मधकाल है पबन अगरवाल शुगर में 200-200 mm हेल होसुमें कम क्यों होते हैं आप दोड़ी पता है कुम क्यों होते हैं अब यह जो होता है पता Trustee कि आ सब्सक्राइब क्यों होता है अब यह सीवहक और करका सभासवचे कर अब यह उच्विए तो ऐसा आपन थुड़ी पूचेंगे किसा सुवर का पतला क्यों होता है इसमें सुकणों संखें कम क्यों होती है अब ये कैसे कुछन करते हो यार सभी लोग अगरवाल इसका सी बोल रहा है अच्छा एलेक्टरोट पेडोमेटर मेथड क्या होगा भाई कुछ लोग दी बोल अंसर है ना चैन वोल मेंटिंग देवाइस ओम मीटर और या ऐसे कुछन को याद रखेंगा नया कुछन नहीं है ठीक है इसको लिए आप लोग तो दी आपके इस कुछन का क्या होगा करेक्ट आंसर होगा सभी लोग एक बार लाइक करते हैं वाई कम से कम 10 लाइक प्लस कर सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर करनें प्र aí करते हैं प्लस सब्सक्राइब . पहले बोला था सोरक सर्मा बिल्कुल सही आंसर है सोरक सर्मा है ना बताया जैदी प्यादो स्रेया सुकला बोल रही है ए गाय चता भैस अपने पूरे प्रिजननी योग गय समय में कितनी संक्या में बच्छडे पैदा करती है दा नंबर ओफ काल्व है ना डियूरिंग इन र दिशा बच्डे 15 से 20 बच्डे 12 से 16 चाह से 5 बच्डे अपने पूरे जीवन काल में सुटा तेवारी बोल रहे ऐँ आट से इसका अंसर ची दे रहे हैं तो भाइस दो आपकी गाय और भैस होती है यह अपने पूरे जीवन काल में आठ से दस बच्छडे पैदा करती है आप उप्शन देखके भी आंसर ले सकते हो यार इतना दिमाग आप लोग लगा सकते हो क्योंकि आप लोग एगरिकल्चर के स्वे यानी बच्छडे पैदा करती है याद रखिए और नया कुश्डे इसको भी लिख ली देखा बहुती ही इंप्टी इंपूरे इम्मूर्न कुश्ड़न है यह आपका घाय तथा बैस अपने पूरे पिरिजन योग समय में कितनी अमान कच्छडे पैदा करती है तो यात दे लोगो से गाय पम भेस में पूरे जीवन काल योगों कितनी संक्या बचले पहिदा करती है तो 8 से 10 बचले पहिदा करती है पूरे जीवन काल में याद रखिएगा यह ना बेसे जन्रली आप लोगों को पता है कि बहुत सी जो बकरी की प्रजाति आप लोगों पढ़ी होगी आप लोगे प्रजाति पढ़ी होगी कौन सी बकरी की बलेक बंगाल है ना बलेक बंगाल जो नस्ट Agric में यह जो है चोटे छोटें में में देखोंगे बकरी के वह तक पैदा कर देती है आपकी बंगाल यह पास से च्छे भी पहने पांगा कर देती है या याद रखिए का बलेक बंगाल बहुत ही अच्छी ब्रीड है आपकी दस बारा काउ इवन योग एज बारा से पंद्रा बफेलो हाँ बाई बिल्कुल इसलिए अनुमाल लगा सकते इसलिए तो मैंने आप लोगों से बोला है कि इसका जो है अपन ऑप्षान देखके भी अनुमाल लगा सकते थे हैं ना नेक्स्ट कुष्चन आपका क्या है नेक्स्ट आपका कुष्चन है कुष्चन नमर पंद्रा ये भी आंसर दे नीव कुष्चन लिख ले वाई नीव कुष्चन है आपका ये पूरा आप लोगों ने इसके बारे में नहीं पढ़ा होगा बहुत ची लोगों ने किस लोगों पढ़ा भी होगा है ना ब्लेक बंगाल मिल्कुल पवरा कर वाल मीट के लिए फेहमा से भाई ब्लेक बंगाल में गाय को अच्छी तरह से नियंतृत करने की जगह कहलाती है मदगाल के टाइम पे जब क्या होता है कि नरिया मादा को जब समागम करवाते हैं सहबास करवाते हैं तो उस टाइम को नियंतृत करने के लिए जगह के आवा शकता होती है तो कहां पे प्लेस को क्या बोलेंगे अपन्स हाप उसको कंड्रोल करेंगे पसुकी बाड़ा यानि क्या बोलेंगे इसको मदकाल में गाय को अच्छी तरह से नियंतिरत करने की जगह क्या कहलाती है बहुत ही अच्छा कुश्चन है और लिख ले जगह इस कुश्चन को ठीक है सभी लोग गाय को मदकाल को नियंतिरत करने की सबसे अच्छी जगह क्या कहलाती है टेक बल्दराम बोल रहा है B, Abel Gards अच्छा भाई परबन अगरवाल इसका अंसर पसू का बाड़ा दे रहे है महेंक चौदरी इसका अंसर B दे रहे है, Abel Gards दे रहे है सौरप सर्मा इसका अंसर D रहे है, मैं को पता इसका अंसर बहुत कम लोग सही देने वाले आगरीकसर अएडमी ही बोल रहा है अच्छा बहिए अंगलसोनी यह महक कर्यक्ता आजर बहूं का लगा कर्वब Vergleich क्रेक्टांसर है वह बहूं में गोशेग गाव में इसकी एक किट मिलती हो उनको आपका इस कुछ टाइप से आपका एक ट्रेविस बनाओगा आप लोगो देखा हो जमीन में गड़ा यहां पर लेके जाते हैं फ्री यहां से जो है जन्रली यहां पर लगा होता है एक छडी टाइप की लगी होती है आपका वहां पर इसको डाल आप लोगो देखा हो जन्रली इसको बोलते हैं ट्रेविस है ना एवल गाड़ के बारे में आपको सुनाओगा एवल गाड़ सुआप की तो आपकी दो है जन्रली पसुंग प्यर के बादने की एक में अंतर्ड है एवल गार्स पसुंगा पैर बानते है पीछे वाले तो गूगल भी कर लिए आपने को दिखी आएगा ट्रेविस अभी लोग ठीक है नेक्स्ट आपका कुस्सन क्या है वही कुस्सन नंबर 16 गाय एक गाय को एक गाय जिसको गुड़ांग गुड़ंखंड तालिका में यानि गुड़ंखंड लोग यहां पर जनरली क्या था से शंबंदित है वाई गाय तो आप अपना पड़िशें करवा देना हाँ बिलकुल बिक्रम लास्ट में बिलकुल भाई बिलकूल करवा देंगे परचे ठीक है बेसे मेरे पर्चे क्या करोगे आप लोग पढ़ना चीए ठीक है यही परचे है मेरा तो आप लोग पढ़ो भाई ठीक है सभी लोग निकलो कॉलेज में जाओ और यह यह भाई ठीक है सभी लोग पढ़े क्या करोगे मेरा जान के यार सभी लोग पढ़ो यार ठीक है गाए एक गाए जिसको गुड़ंकन तालिका में 85-90 अंके हैं वह किस रणी के इंतगत आएगी भाई टैक बाताम अन उसकी लेंड पबान अगरवाल बोल रहें इसका आंसर उसका आंसर लेंगे अपर इसका आंसर जो भी नं को देंगे जो भी वेरीगूट होँगे ठीक है 90 से ऊपर किनको देते हैं excellent वाले को 90 से ऊपर आपको किसको देते हैं excellent वाले को याद रखियागा ठीक है यहाँ पर उसने specially mention कर रखा इसलिए तो मैंने question रखा कि आप लोग थोड़ा confused हो जाओ है ना कि गाय को गुड़ांकन तालिका में पक्चासी से नब्यांके देते हैं तो किसको देते हैं very good पसु को देते हैं ठीक है और 90 से ऊपर किसको देते हैं excellent पसु को देते हैं याद रखियेगा बहुत ही important question है सुझी दाया excellent लेंगे इसका answer सभी लोग जैती प्यादों बोलत हैं good लेंगे आप answer याद रखियेगा सभी लोग एक बार लाइक करते हैं उनको लेते हैं अपन excellent याद रखियेगा ठीक है नब्बे से ऊपर जो भी जाते हैं उनको लेते हैं उनको लेते हैं ठैंक यू भाई ठैंक यू फॉर सपोर्टिंग यार अभी बहुत बहुत स्वागत है आपका थैंक यू फॉर सपोर्टिंग भाई 20 उपए करने कली सूपर चेट भाई ठैंक यू सब लोग बैए फूल थैंक यू भाई अभिशेग भाई है ना ठीक है भाई इसको याद चेक करिएगा ठीक है है ना कंफ्यूज हो आप अभी थोड़ा से कर बार क्रोस चेक करिएगा नेक्स्ट आपको कुशन क्या है कि कुस्स्ट नंबर 17 है कि कुस्ट नंबर 17 सर आप इतनी मेनत करते हो इतना इतना तो बनता है अरे बिलकुल भाई अभिशेक भाई है ना सबसे अच्छा सूचक है क्या है गाय के मदगाल का सबसे अच्छा सूचक क्या है वाइख भी जुद उत्पादन कम हो ना या बार-बार उठना-बैठना रंभाना या आपका अननग पश्वरम प्सूचूर और चढ़ना ये साथ सब्हुंद लोग के रिकांष का अंसर क्या होग वऑ इसका सब्हुंद आइए अच्छा सूचक क्या है बेस्ट इंटिगेटर ओफ काउ के लिए सब देश्ट लेस्ट होगा बार बार उठना बैठना आप लोगा इन अच्छन तो पड़े होगे पट इसमें सबसे बैस्ट लेश्ट लेस्ट लेस्ट बोल रहे हैं ताम रमभाना अच्छा बैए अच्छा बैए नई भाई सी नी ओगा कृषी कुल परिबार भाई है ना पांडे जी अंजणी सोनी सी एग्रीकलचर एकेड़ी और डी बिल्कुल अंजणी सोनी आपने डी तो करेक्ट बुल रहा है बैए अग्रीकलचर एकेड़िमी इसका बी लेंगे अपना आंसर याद र आपका है ना सबसे इंपोरेंट कुश्चन इसको आप लिख ली जगा न्यू कुश्चन है बहुत ही इंपोरेंट कुश्चन है बाइए एक्जाम में आ सकते हैं ऐसे कुश्चन है ना बीज़र क्रेक्ट आंसर आपका यहां पर अच्छानक दूद को कम हो जाने तो नॉर्मल आतना बहुत करते हैं इसलिए उसलिए इसका नहीं को सर्मध सत्रागा अनपसूँ पर चड़ना माई याद रखिए का बहुत ही important question है आपका question number D is the correct answer है ना, D is the correct answer रजनी सर्मा, सब्भी लोग एक बड़ लाइक करते हैं जो भी नए लोग आया हूं सब्भी लोगों से एक बड़ रिक्वेस्टे में दी सब्भी लोग एक बड़ लाइक करते हैं और सेसन को share करते हैं दोस्तों के साथ जाधा से ज़ाधा लोग पढ़ पाएं क्योंकि सारे नियू कुस्संद आप लोग देख रहा हैं अब अपने सारे नियू कुस्संद कर रहे हैं नो सब्भी लोग एक बड़ लाइक कर दें और सेसन को share कर दें नेक्स्ट आपको कुशन इसको याद रखना यहां पे ऑप्सन में आप से पूँच भी सकता है इसको रमाना कि इसको बोलते हैं तो रमाना आप देख सकते हो बेलोविंग को इसमें क्या बोलता है रवाना बोलते हैं जो इंदी मीडियम बाली स्ट्रॉएंटर वो इसको एक चाहे रहे हो आप सर में आपका फेन हो गया अच्छा भई अभी शिक नाम देओ फेन हो गया अन्य पस्मूबा चड़मा आप देख सकते हो इसका क्या होगा रमाना बिलोई याद रखिये हैं जो हिंदी मीडियम के इस्ट्रॉएंट्स इसको इस प्वाइंट को आप लोग की लिख लें क्या होगा रमाना किसको बोलते हैं बैलोग शी को बोलते हैं दुबाना याद रखियेगा कुस्ट्र के दिया आपका बलता ने सक ने मतलब गर्षानीं में एक रख्त में यादर रख्त में ऊफिए रुदые K मात्रा वड़ जाती है अभियव की मात्रा कूछना हो से वी सोफ नगे क्रेस इंडवलर एंड मिलक ओफ ट्रेंट कांट ऑन के नोर्मल प्रेग्नेट में इसका आंशाट दी आपको पता है बिक्रम दी बोल रहा है मैं कुल रही है बिल्कुल मैं इसी आंसर का मैं बेट कर रहा था बहुत टाइम से यह आपका जो है इनने भी आंसर दिया बोन आफ करके हैं इनने भी इसी आंसर दिया है बिल्कुल इसी आंसर का बेट कर रहा था मैं ठीक है एक गविन गाय के रक्त में दूद में तो किसकी आप अपकी मांतरा वड़ती है तो हार्मोंस की मांतरा उस ताइम पे आपको पता ही हार्मोंस चरम सीमा पे होते हैं आपने हार्मोंस अपने पिक पिरियट पे होते हैं उस ताइम पे जब गाय करवित होती है तो रक्त में और प्रोटीन नहीं रहे इसको भी याद रखिएगा लुच्छन में में पूछे घरों सब्दो 차eau ने सकते हूए ठीक है लेकिन अगर são सब्सक्राइब की लाइफ में मेरी में राइब हैं या जान देवन की आयए सारे ससे पहले नऄ ph Punkte से अप याद रखियगा आप लोग भी अच्छे से जानते हो पसुमे भी हार्मोंस बहुत इंपोर्टेंट होगे तो कुस्ट नमर 18 का C आपका बिल्कुर करेक्ट आंसर है ठीक है 100% correct answer है इसका आपका यह question number 19 number question भूल रहा है कि dam का सब्द का अर्थ क्या है वह जो आपका dem यह d am सब्द का अर्थ क्या है अर्थ लगाए जाता है इस पुट टू मीन्स डैम बर्ड का मीन्स क्या होगा वह उत्पादन करने वाले पिता से उत्पादन करने वाली माता से यूबा बचिया से या इन में से कोई नहीं तो आप देख सकते हो फ्रॉम दा पुड़क्शिंग फादर फ्रॉम दा मदर पुड़क्शिंग है ना से अच्छा एग्रिकल चेर एकेडिमी कुछ से मार्ग भी लागा रखा अच्छा वह यूबा बचिया डेम सब्द का अर्थ ठीक है डेम सब्द का अर्थ किसको बोलेंगे आप नाम देओ बोल रहे हैं वीशिक नाम देओ लगा आता से बिल्कुल याद रखिए Something that Heck सब्द का अर्थ किस्टे है रेंट का यहां पर था स्वत्त यहां पर पसुओं में फिलाल में डेम का कोई फॉलफॉर्म नहीं है डेम को सिप यहां पर डेम ही बोलते हैं तो डेम सब्द का अर्थ लगाया जा सकता है किससे उत्पादन करने वाली माता से याद रखिएगा B is the correct answer है ना B is the correct answer question number 19 का correct answer क्या है आपका B is the correct answer इसनिया ते वाली बिल्कुल B का correct answer है यह भी अच्छा technical question है वाई यह भी आपका एक number अच्छा technical question नहीं है है ना question number 20 the act of meeting in sea is called यानि भेड मैं संभोग की क्रिया को क्या कहते हैं संभोग का मतलब आप समद रहे हैं संभोग या शहवास मैंने आपको बताया था ठीक है मेल या फीमिल का बिलना यह कहलाता है शंभोग के सेवास यह पूसरा कि इस प्रिक्रिया को क्या बोलेंगे भेड में serving बोलेंगे tapping क्या बोलते हैं सरविंग टेपिंग कुपलिंग मेटिंग अच्छा भाई राहुल पिरजापती सी ओल रहे हैं अच्छा भाई जी तू भी बोलते हैं दीप बिल्कुल करेक्ट आंसर वाई जो भी टैपिंग पूल रहा है इस राले काधिन डिक्ष्ट को खुखन होगा इस संभूग करते होंगे कुछा करिया क्या कहलाती है तो ठेपिंग आपको पता है ठीक है मी तेमरी यहाँ जनरली यहाँ पर चेंज हो दाता है तो इसको याद रखिए की आप आपके आंसर लेगा पान टेपिंग इस जारेक्ट आंसर वह आँसर हो आपका है ना नेक्स्ट आपका कुस्ट्ण क्या है नेक्स्ट कुस्स्ट नमबर 20 बन नमबर कुस्ट्ण है आपका इसांड के भीवे का पी एच है वाई विक्रम तोमर बोल रहे हैं सर MPPAT कब होकी MPPAT exam में अभी थोड़ा time है थीक है exam में इस बार तोड़ा late exam होगी आपकी एक्जाम आपकी इस बार क्या होगी MPPAT की late होगी क्यों होगी क्यों होगी क्यों कि आपको पता है अभी फिलाल में CUAT इसके बार आपके अभी फिलाल में MPPVFT प्रिविट्टें ने फिजिस्ट भी होने और डायट का भी टेस्ट होना आपका इसलिए आप यह मान के चलिए कि क्यों होगा है तो आपका गुष्टर नंबर यहां पर आपके बीर का प्येच दपीएस ओफ दा बुल सीमन क्या होगा वहाई यहां पर सांड के बीर का प्येच क्या होगा फाइब यह 6.5 यह 7.8 क्या होगा भई आप प्येच सांड के बीर का 6.5 अच्छा भई लाओल प्रिजापती भी इसका आंसर सी दे रही है अच्छा सी होगा वह इसका अंसर अच्छा प्रंटीवन का आंसर क्या लेंगे सी लेंगे बिलकुर आप लोग सी बुल रहा हो तो मैंको भी सी लेना पड़ेगा आप लोगों नने गलत बोला आपने के नहें क्या लेंगे आप लेंगे सी जप्रेटांसर सिक्स प्वाइंटीप याद रख़े का आप लोग अच्छा को यह बता लगता है कि आपके जो पीयस होते है जनल याव्न प्तब्यानुक्छ पड़े होगे सा पड़े होगे तो आपने पर पड़ी होगे सबसे पड़े सबसे रहा है किसी को याद है सबसे ज्यादा राइप प्याइच इसके पस्वाइब कोन से पस्वाइब करेक्ट जए हो ठीक है कुछ तक तो आपको गए हो ठीक है आप अंगे शक्ते हैं होड्स मूर्गी मुर्गी is the correct answer वाई जिसने भी मुर्गी answer किया is the correct answer ठीक है होट्स का आपको पता है pH कितना होता है मैं आपको बता हूँ होट्स का pH आपका होता है 7.7.8 जबकि आपका मुर्गी का pH कितना होता है पॉल्टरी का पॉल्टरी का pH होता है 7.3 से 7.8 इसलिए यहां पर इसा करेक्ट आंसर मुर्गी ठीक है यादर कियेगा एक्रिकल्चर एकट्वी और सुनी लेंगे यहां पर फिर अपर आंसर क्या लेंगे यहां पर मुर्गी लेंगे इसलिए तो मैं आप बोल रहा हूं बार बार कि ओसन के यहां पर मैने पिये आपको बता दिया कि सबसे कम पियेच किसका होटा है यहां याद रखिएगा मेरा सइयद्जी तु बिल्कूर मुर्गी नहीं मुर्गा अरे कोई भाई मिक्रम भाई है ना वम इन्वार एक बार में सबसे अधिक बीर ये प्राप्त हुता है एक बार में सबसे ज्यादा बीर किस्टेश्टें प्राप्त होता है अपने को को एक बार सबसे अधिक भी बता कुछा हो मैं इसे बार आप आपने में अशर आप को बताना है क्या होगा इसका अंसर आपका बार सब्सक्राइब लगे क इसे मिलता है ना Most किससे मिलेगा सबसे अदिक एक इसका अंसर मैंने आप लोगों बता ता से किसी लोगों को पूछा हूँ क्या होगा भब इसने हतिवारी ए बोल रही है अच्छा मैं भी आंसर ए दे रही है पबन अगरवाल 200 से 200 ml अच्छा बाई तो किसका होगा बाई बताएं सब्सक्राइब कर रहे हैं अच्छा कंणड गोनव कंणड गोनव कर रहे हैं इसका अंसर कितना मिलेगा बाई सीमा आपको पता होगा ब सब्सक्राइब सरे घाए 200-500 ml जीम थिटना 200 से 200 से 250 सेंटी में 200 से 25 internet एजगस्चा आंधर सूर सुस्थशोज आमोश्टिक्पास का क्या बेगयानिक नाम है आपका था इस तो सबसे ज्यादा जहाब पीर किसका बना को बज़ा रहे सबसे पतला हुआ सबसे पतला सीमं किसका होता है यह इसलिए जा का सबसे बील भी होगा सीवन मिलेगा 200 से जो बिल्कुल सुजीत दाया बिल्कुल है ना सबका correct answer है तो ए ज़ा correct answer question number 22 का ए आपका correct answer होगा वहीं नेक्स्ट आपके हम बात करें question number 23 की गधा एब गोडी के संकन से उत्पन प्रसंकर का नाम है क्या होगा वहीं गधा और गोडी आप लोगा प्रसंकर के बारे में सुनाओगा है इसके बारे में कि दानेम ओफ दाप्रोसिंग फ्रॉम दा क्रॉस बीडिंग हो ओफ डंकी एंड गोडी को बन मारे ठीक है तो किसका सो है आपको पता है वहीं क्रॉस करवाएंगे तो इससे खचर बनेगा अच्छा मैं मियूल जेब्रा हिनी यह पीनू क्या बनेगा आपको आपन क्रॉस कर आपका कि बनेगा क्रॉस करने क्या वहीं कि पनेगा आपको ढंग किसको पता है कि परेख्र इससे बनता होई की करोस अब बनता है दो अब और आपको किसका घोड़ करोज कर bunlar और आपका किससे क्रुड़ करवाते हैं गोड़े का और इसके बाद ऑफने और देवरे के क्रोज आपको क्या बनता है यह आक जेबर रहły banty ठीक है और आपका जो है हिद्नि किष्य बनता है तो यह आप लोगों को पता है गोडा और गदी में क्रोस करवाने से गोडा और गदी में आपने क्रोस करवाएंगे तो क्या बनेगा हिनी बनता है ठीक है और आपको पीनू का तो पता ही है कि पीनू का अपने यौक बिल्कुल ग्रेक्ट आंसर दिया और हिसारिल आप लोगों सना होगार है तो मेरिनो की बैड़ की आपकी अच्छी सपराइन है जो की बहुत ही ब्रीड नेट की और आपको के बारे आप लोगों को ने सुना भाणिया थे व। तीए यहां नेक्स नोब 23 ऐसा टांसर क्या लेंगे एक खचर बनता है मैंने आपको सारे बता दिए ना यहाँ पर कुस्तर नमबर 23 का याद रखिएगा नेक्स्ट आपका कुस्तर नमबर 24 बक्रियों में गर्मी आने के बाद प्रक्रटिक या कितिम गरवदान का समय पूछा है आफ्टर गॉर्ट कमिंग इंटो हीट इस टाइम ओफ नेचुरल ओफ आटी फीसल इंसेमिनेशन बक्रियों में गर्मी आने के बाद प्रक्रियों कितिम गरवदान कितने समय के अंदर अंदर करवा देना चाहिए च्छेश से आट गंटे दस से बारा गंटे चौदा से सौला गंटे आटा अरा से 20 गंटे कित्स गंटे के अंदर अंगर ये काम करवा देना चाहिए Morocco को आपको क्रिट्पिम घरबादान कर रहा है कि एक अंसर दे रहा है जैदी प्यादव एए आंसर कर रहा है प्राक्टर्ति के अप्रिट्यम गरवादान का समय क्या होगा तो बहुत टाइमिंग होगा आपका 12-10-12 गंटे याद रखिएगा नई भाई पपनगरवाल चैसे आठ गंटे बिल्कुल आंजा नहीं लेंगे इसका करेक्ट आंसर है आपका 10-12 गंटे यादा ते बारी 10-12 गंटे अभी शेक नाम देओ बी इसका करेक्ट आंसर बक्रियों गर्मी में आने के बाद प्राक्रतिक क्रिट्यम गरवादान का समय है तो 10-12 गंटे के अंदर आपको या तो प्राक्रतिक तरीके चोंसको मेटिंग करवा दो या उसको इंसेमिन आर्टिक फीसल इंसेमिनेसर या उसका कर्वादान करवा दो ठीक है दो में से कुछ भी करवा सकतो 10-12 गंटे के अंदर बहुत ही शुटेबल रहता है यह ताइमिंग बहुत सुटेबल है आपका प्रवित करने के लिए यह बहुत ही नया कुश्चन है बहुत ही कुश्या नया आक करने के लिए इंजेक्शन दीया जाता है से इंजेक्शन दिया है तो गाये को गर्मित करने के लिए गर्म करने के लिए को इन्जेक्शन लाग लगा जाता है फ्यू नॉयन, सल्पा मेजाथीन या जेस्टाइल या उप्रूक मेंसे सभी कौन सा इंजेक्शन लगाएं भाई पस्टू को लाने के लिए गर्मी लाने के लिए पस्टू में कौन सा इंजेक्शन भाई मैंग चोदरी बोल रहे हैं डी इसका तो सभी लोग गलत आंसर देंगे सभी लोग, सम्झिंग बे में सभी लोग इसका गलत आंसर देंगे आपका है ना, जो कुस्टे नंबर आपका जो है 35 है इसका करेक्ट आंसर आपका किंग बीटीस ये बोल रहे हैं अच्छ भाई, मैंग, सोदरी नहीं इसका करेक्ट आंसर आपका जेस्टाइल जेस्टाइल के इंजेक्शन लगवाते हैं आपन कौन सा जेस्टाइल गाय को गर्वित करने के लिए जो इंजेक्शन लगाया जाता है वो कौन शे लगाया जाता है जे स्टाइल गेंज अक्सन लगाया जाता है याद रखिएगा आपको इता है रसक्ताइब वैसे तो पसु पालन पसु मेले थे ने कई सार रहा हुआ राजस्तान विकुल शही बता रहे हैं राजस्ताहर हमें का पनेखरे इसकी स्टापना होती है कब होती दोस्तों ही होता है जली से इसकी जो स्टापना दोस्तों इसे कहते हैं CSWRI CSWRI दोस्तों इसे कहा जाता है इसकी जो स्टापना होती है 1962 में होती है 1962 में क्या होती है इसकी इस तापना होती है वही बहुत ही बढ़िया बिल्कुल सही बता रहे आउपसन एवाले जो भी साथी यहां पर आंसो लगा रहे बिल्कुल सही है नेक्स दिन उस्तो उल्डा क्यूसन राजस्तान की पहली एडवांस मिलक टेस्टिंग रिसर्स लेव दोस्तों कहां पर है चले यह आपके लिए नया क्यूसर है एक दूख क्यूसर में भी पढ़ते रहेंगे यहां पर साथ में तो जो भी साथी क्लास में एक बार जुड़े गए एक बार दूस्तान की पहली एडवांस मिलक टेस्टिंग रिसर्स लेव कहां पर है तो जो यहां पर बता रहें ओप्सन सी जैपुर बाउदी बढ़िया दोस्तों बिल्कुल सही है इसे करते हैं दूद परिक्सन अनुसंदान परियोग सला इसका आपको हिंदी में भी नाम कहा है दोस्तों ज्यां रखना है यह कहां पर है जेपुर में है वही बाउदी बढ़िया ओपसन सी जो भी बढ़िया आरे अगे चलेंगे चलेंगे क्रसी करसी अनुसंदान परिसर्द यह कहां पर है दोनों के आपने दोस्तो बता हुआ है इन है बिल्कुल दोस्तो यहां पर जो अपना आंसर साया नोसंदान गुणों काहँ पर दोस्तो इजजत नगर इजजत नगर उत्रप्रदेश में दोस्तो पस्टूची किसा अनसंदान के इंदर है वह इए वट जो भी साती यहां पर ओपशाने सी के सात में जाने बिल्कुल चहीं है दोस्तो इसे क्या प्रते हैं आई बी आरइए ज़त आहें आई डोस् जो कि अनुसंदान के ओंगर दोस्तों झाल़ है हूं करशी आनुसंदान परिस्स दोस्तों यह का पर ए It कुराइब इस त 215 आई सी ए और दोस्तों यह का परए दिल्ली में यह दीद न अज़ित व्यस नमट से देखे गहाए और यह बताए कितने के उसन सही होगए पांच में से आपके, पांच में से पांच है क्या कोई है यहाँ पे, जिसके पांच में से पांच सही है अभी तक, हाँ, अभी तक जिसके पांच में से पांच सही है, वो भी है क्या यहाँ पे, राजस्तान में साहीवाल गाई का परज देने वाले गाई है, सरवाधी के दूद में देती है, दोस्तों इसका दूद क्या होता है, मिठा भी होता है, साहिवाज गाई का, मिठा दोस्तों इसका क्या होता है, दूद होता है, एंड अगर हम बात के दोस्तों, राजस्तान में साहिवाज गाई का दो परजने के अंदर सभी साती में जन संक्या में पूचा जान रहा है राजज्टान का सबसे बड़ा हिस्सा है करें करना राजस्तान का सभस्त बकरी सकरमने है कितने पाईदीय दोपॉंट जीलो आठ चलोड डो चोके आठ मतलब दोस्टोव 2 पॉंट जीलो जीड मी जिर आठ कलोरी कश अट मैं है राजस्तान में पाईदीयAnnуемे निन जोटन कि आठ कि आदोलों कि दोर्पूर पाजा आती है म् film क्यों पाइँ पूखेगा ऑंपूर्प्र जी दु Rhodeusz डूस्ताय को किसे नंपर आठ कहा जाए एenti कुछ के स्कार चैलिड़ाम से जाए उंसर क्या हो खुगा चैलिग से जड tenants नहीं अ तो कुटे जो सहनस्तान दोस्तों ये कहां पर है राज के कुट सहनस्तान दोस्तों पर राजस्तान में ये तो है अजमेर में लेकिन मुर्गी पालत पर शिक्सन सहनस्तान ये कहां पर होई हाँ बेंगलोर में है ओप्सन ए होगा यहां से बेंगलोर में है जो भी साती बेंगल पाइम पर आया करो वही क्लास में कितने क्यूसर छूट गहें आपके पेस्ट सरव रहा है यह ना यह लाइव टेस्ट रहा है यहाँ पर बता दीजेगा लाश्ट में कितने परसंट साही हो रहे हैं सभी को काउंट करते रहना है बेस के सिंगो पर छले दोस्तो बनने परारम होते हैं मताई कितने साल के उमर में होते हैं वही कवन फास्ट जल्दी से आंस पर रहेंगे बेस के चलो परे, बेस के सिंगो पर जो चलने बनने प्रार हो दोस्तों ये तीन साल की तीन साल की उमर पर दोस्तों बनने लग जाते हैं बेस की बात करें, गाई की बात करें दोस्तों जितने भी मवेसी होते हैं ना इनकी बात करते हैं यहां पे लेकिन दोस्तों फिर देखो, उसके बाद में परते एक साल, उसके बाद में दोस्तों क्या होता है, परते एक साल एक नया चलना बनता रहता है, नया दोस्तों एक बले क्या है, बनती रहती है, अरो दोस्तों ने एक श्क्रीशन देखेगा, अज़े दोस्तों यह बताएं यह हा यहां पर आपि कि और वात कि अधो में को पैसी की बात है नुझिवी की और आशन सुझलिए तक मांथ मुझे ता कर देखने टाम होता है मुर्गी के नाडी गती और सवसंदर दोस्तों मुर्गी में जो सवसंदर होती है नाडी के जो गती होती है तो यहां पर दोस्तों से चार सू सबसे ज्यादा दोस्तों सबसे ज्यादा नाडी गती मुर्गी में होती है option D वाले जोबी साती यहां पर answer लगा रहे हैं very good बिल्कुल सई जवाव वाई सभी का क्या बात क्या बात मज़ा आगे वाई अगला दुस्तो नेक्ष ट्योशन देखेगा आगे चलेंगे question number 11 की उर यदि किसी पसु के सिंगों पर छलों की संक्याच है हो दुस्तो इस विस्टेंड निकालने का मज़़ना जो सुत्र होते है नमुह कई बार अमने पड़ा है उद्य कि संक्या मी दूस्तों किया करना हमें दू जोड़ता है कि है चलि मैं यसागों की सब्सक्राइब गाराकाव मी आपक्ते में option D वाले जो भी साथी यहां पर लगा रहे answer उनका तू सहीए बाकी बाकी देखो यहां पर बेड का उस सते सारविक ताकमान दोस्तों कितना होता है अच्छा अभी अमने क्या पढ़ाता है अभी दोस्तों अमने पढ़ाता है मूलगी के बारे में हमिए बेड बखरी का लिक्रेना थाया है अब कि बार दोस्तों कि अपना पर ला था एक थाक pur Ш। यह बार दोस्तों इसे कास सरते हैं 49ड धीनिग्री संटिगरेड अंसर और निकितर सकते हुआ सवसंदर यह कितनी होती है 15 से 25 सवसंदर दोस्तों इसके अलावान नाडी दर दोस्तों नाडी की अगर दोस्तों बात करें नाडी दर कितनी होती है सब्सक्राइब दोस्तों के नाडी दर होती है चले वाई जदी से एक बार नोट डाउन कर लेजे आगला दोस्तों नेक्स्ट कुसां देखेगा आगे चलेंगे किस्से नंबर 13 नेवर में से कौन सा जुगाली करने वाले पसू के ऊपरी जबड़े में उता दोस्तों बताए लगाओ जबस्तों जदी से आंसो लगाई जड़ी से यहां पर आंसर बताना है क्या होगा जगाली करने वाले पसू के ऊपरी जबड़े में दोस्तों क्या होता है डेंटल पेड होता है ठीक ना जगाली करने वाले पसू के ऊपरी जबड़े में दोस्तों क्या होता है डें जो गाली करने वाले वाले पसओं में पिर्वन दाथ कितने होते हैं, जोडी होते हैं, अगर ठाथ होते हैं, जोने कारण दोस्तों आपको भी पता हो यहां पर और किस किस को मज़ा आ रहा है क्लास मतलब अच्छी लगरी होगी ऐसा लगरा होगी कि वाई साम बहुत सई चाहरे है मतलब हम बहुत है सई पढ़ रहे हैं यहां पर किउस्सन नुमर चौदा देखेगा किउस्सन नुमर 14 यहां पर बच्छे में सींग रूदा ने किस उमर में किया दाता है दोस्तों देखो यह किउस्सन दोस्तों आपके लिए नहीं हो सकता है इसे लिख लेना वहीं पर यहां पर दोस्तों में सींग रूदा की बात किती हैं वहीं पर लिख लेना जो दोस्तो बचड़ा होता है ना गाई का बचड़ा उसमें सींग रोधन देखो दोस्तो कितने ओकी सुमर में कहता है जनम के तीन से दस दिन बाद में तीन से दस दिन बाद में बताई जनम के तीन से दस दिन वादन के होता है दोस्तों सींग रोधन के रता है ठीक है ओप्सन ए यहाँ पे लगा लेना आगा उस्तों नेक्ट कुछन देखेगा आगे बढ़ेंगे यह बता है दोस्तों बेड और बकरी की ओस्तन आयू कितनी होती है चले बाई ज़दी से दोस्तों बढ़े जनिसे कितने होती है गाईब इसके दुस्तों 20-25 साल दिक रहे हैं आ ठीक ना मैभी से पच्जी साल इन दोस्तों यहां पर बात करें घ्रडबगरी की कितनी होती है तो 10 से 16 वर्षट की किगए 10-16 वर्षट ऑप्सन है यहां से आपसंडी यहां पर राइट आंसर हैं इन दोस्तों यहां पर बात करें सबसे जदे जिसकी होती ही है ूड की होती है शुषचे कि इसको हमें दिखा था मूर्गी मुर्गी कितनी होती है चार से पाएओन, चार से पाएओवाओन मुणी के होती है और दोस्तों इसके अलावा बताएज जरा सुछार के लेवारे में पढ़ेशा है पंदरा से 20 साल देखते हम के बार यहां पर क्या अंसर आता है या अगर ये कुछ से न आपने लगा दिया न राइट तो भाई समझ आएगे विल्कुल तैयारी करके आए वह आप अच्छे से हाओ बताई जनीश दोस्तों क्या होगा चली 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 तेशन को लाइक से भी करो एक बार क्लास को लाइक से भी करते रहो दोस्तों गाई की बचने में पहला चर्वन जोडा दोस्तों पहला चर्वन चर्वन मतलब यहां पर बात हुरी है मोलर है मोलर जो टीट होते हैं दोस्तों उनकी बात हुई है और वो पहला चर्वन जोड़ा दोस्तों छे माग की आयों में निकलता है क्या बात है यह वीना बात है यहां पर मिल्कुल यहां पर क्या बात है मिल्कुल सही बता रहे हूँ बिल्कुल सही है दोस्तों अगर दोस्तों यहां पर बात करें दूसरा चर्वन जोड़ा पहला दूसरा चर्वन जोड़ा कब निकलता है बताइए सर डेशनाल के आई में तीसरा दोस्तों तीसरा निकलता है दो से डाई साल के आई में दो से डाई साल के आई में दोस्तों तीसरा चर्वन जोड़ा निक क्लिर स्क्रिंद मुणकर दूस्तन सब्सक्राइब को डिखते हैं Bagus जहनम के तौन ही जोड़ा करएं करो निकलता है मतलए मतला दोस्टो प्री मोनर दाद क्या है निकल जाते यह पिराग़ा है दोस्तों ये दोस्तों निकल जाते हैं पांच साल के आई में सभी इस्ताई दाट निकल जाते हैं, पांच साल के आई में सभी इस्ताई दाट निकल जाते हैं, ठीक है, जोस्तों कियोसे निए निए निकलते हैं, बेर और बकरी में सभी करतन दाट की ऐस्ताई जूरी कब निकलते हैं, गलत गलत आंसर कैसे लगा रह वो वो सलना SNSD वो सलसेक, Permanent परें वो स非 беспाराव, तेव नब टेइक नहीं रहा क्यों पड़का आगे पी玩 थाव, तक ज़ необходимо हो द이owana 300 जार्डडड़़ वो भीजी करने में लिोका था नबकर कि तढिखे उता कि 10 में सक यह 20 में तेरा महिने और तेरा दिन दोस्तों किस में होता है तेरा महिने और तेरा दिन दोस्तों किस में होता है तेरा महिने और तेरा दिन दोस्तों किस में होता है तेरा महिने और तेरा दिन दोस्तों किस में होता है तेरा महिने और तेरा दिन दोस्तों किस में होता है तेरा महिने और इस्व गाय में दोस्तों कितना होती है, गाय की बात करएं, गाय में जू गर्भामस का समस्तों यह कितना होती है nine महयने pa les nine dan, nine महैने pa les nine dan, nine nine महयने pa les nine dan, का मतलत जानते हो यहं पर कितना हो गया, बताइए 280 दिन And還 burdowsturan, वहां यहं बात करें,educSo tiyan मेने बताया क्वश प्रोक्राइब आपको सुर में जोस्तों आफिर विल्कुल एक सोचावदा दिन चलिए अगला देखो नेक्स्ट क्यूसन अलो क्यूसन देखेगा यहां पर क्यूसन नमबर उन्दीस है बच्रे बच्रियों में सिंगों को अटाने के लिए परियोग में लेते हैं दोस्तों होता है यह दिसे हां بिल्कुल स constellation क्या यूज़े लएते हैं kOh और तो एक anyoch दो स्टों यहां पर chemical यूज़रें जिदें जी भीकि ऐगा caustic soda il da कॉस्ट भीकि थे प्रॉम सी यहां पर राइ टांसफर्ष तो सिंगों को उठाइन पत्रिमुटnaire क्या होती है नारी दर कितने होती है 40-60 होती है 40-60 बेस का जो टापमार होती है इक सो एक डिग्री फारेनाइट यह तापमार होता है तो एक जाली से बताइए बिल्कुल सवसंदस दोस्तों बताना है कितनी होगी वाई जल्दी से बताए कि उससे नंबर 20-17 है देखते हैं यहां पर दोस्तों हमने आपको लिखाया था 16-18 परती मिनिट याद करो दोस्तों 16-18 परती मिनिट हमने पदा था अब 16-18 दिख रहा आपको अब दिख रहा है कई पर 16-18 नहीं दिख रहा तो हम क्या मानेंगे दोस्तों यहां पर बदाए जोड़ी से अपना जो होगा दोस्तों वो क्या होगा यहां पर 16-18 होती है परती मिनिट ठीक दोस्तों 16-18 परती मिनिट क्या होती है बेस में सवसंदर होती है गाई की बाक्त दोस्तों गाई में कितनी होती है 20 से 25 होती है गाई में 20 से 25 दोस्तों क्या होती है सबसंदर होती है गाई में दोस्तों नारी दर कितनी होती है गाई में जो नारी दर दोस्तों होती है ये कितनी होती है नारी दर 28 से 32 32 दोस्तों गाल में नाड़ीदर होती है ओके जी हां विल्कुल तो यहां पर दोस्तों अपना 16-18 देखो कहीं दिख नहीं रहा option C में देखो दोस्तो 15-20 15-20 दोस्तों इनी के बीच में क्या है 16-18 है इनी के बीच में 16-18 c आपके क्या है अप अपना आंसर होगा, हमें वही देखना है, जो देखो, दोनों के बीच में आ रहा है, अब 16 और 18 उस्तों और 18 हो जाएगा, अगे बढ़ेंगे अगले क्यूसन की और, अगले क्यूसन देखेगा, यहां पर सही करो, और अग्जाम में आयो ने क्यूसन ही है, हम देखो, वही ब साथीर है, वह एसे उस्तों देगा, जिसमें आप फोड़ा तर्प्री जोंगे, और प्र गलतांसर लगा होगी, ठीक है, हां, बखरी का ओस्तन गरब कर कितन दिन का होता है, अब देखो यहां पर, अब आप उलगे सर, यह 148 भी होता है, 148 भी होता है, अब आप सूचो यह पर कौन सा लगा होगी, बताओ जेरा, हम, कौन सा लगा होगी, आफ यहां पर, अब आपने पड़ा होगा, बखरी का जो उस तर गरब कर होता है, यह 148 दिन का होता है, और बेड़े दोस्तों कितना होता है, 150 दिन का होता है, अब यहां पर देखो, 148 और 150 तो उप्सन सी हो बहुत ही बड़िया, वरेगूर बिल्कुल सही जवाब दे रहा है, हाज यह बिल्कुल सही है, और सब्सवी बता रहे हैं, बिल्कुल राइट बता रहे है, बाई, बढ़े अस तो निस्चुशन देखेगा, आगे चलेंगे, अलिक्रिक्सन की और, क्यूसर नुम्बर 22, ग वायों में पशु बाहर कि गंदना के लिए कुन से सुतर लगाय जैता दोस्तो कों सा सुतर अपनाते है स्चु बाहर कि गंदना के लिए बन तर्षण को 3-4 सुतर में रडclamation 3-4 मिली मतहेते आपको यहां पर रही था सेफ पर सुतर, सेफ पर सुतर, और आपको याद हो दोस्तों हमने सेफ पर सुतर पढ़ा भी था, कि सेफ पर सुतर क्या होता है, सेफ पर सुतर दोस्तों क्या होता है, तो यहां पर अगरवार सुतर हो रहेगा अपना राईट टांसुटिक नामा, पसूबा पसको लंबाई और टो की दूस्तों था इन्च में के नापि जाती है जो पी argu удар करना वे किससे उसको गोना करना है रिदे का जो गेहरा होता दोस्तो गेहरा इसका होली स्क्वाई और बटे में क्या करना है बटे में करना है दोस्तो 300 यह जो भी आएगा दोस्तो वो पॉंड में आएगा जो भी आएगा दोस्तो यहां पर है बार वो क्या आएगा पॉंड में आएगा ओके अगा दोस्तो नेक अब देखो यहाँ पर दोस्तों, हमने के आप रतव तक अब देखोर का तापमान लग बल दोस्तों 38.5 38.5 degree centigrade पड़ा है लेकिन ओप्सें दौस्तों ऐसा ही हाएंगे, तो क्या कोगा यहाँ पर उचिजी से, देखो क्योस्ट नमबर 23 हाँ जी बिल्कुल चाही बता रहे हैं यहां पर option C होगा यहां पर ठीदे दोस्तों, option C यहां पर right answer है जो भी option C बता रहे हैं 38.7 से 49, 40 तुड़ी ना होगा, 40 तो होगा है नहीं दोस्तों यह तो बहुत जाद है, 40 नहीं होगा, 40 नहीं होगा दोस्तों, 49 तक तो चला जाएगा कोई बात नहीं, यह तो बस्तों पास में है, पॉइंटों नहीं है, यहां पर लाइक सेर कर देंगे एक बार, सभी क्लास को लाइक और सेर्ज जरूर करेंगे, दोस्तों इंपोर्डिन से समचारगा है यहां पर, तो सभी साथी क्या है, क्लास को लाइक सेर करेंगे, दोस्तों यहां पर बात करीब, बेस के मास को क्या करते हैं, दोस्तों बीप तो कहते ह वक्सन्सी बता रहे हैं यहांपर आच्छा के लाबीक कैते हैं बवुत ही बढ़या विल्कुल सही है उपसंसी वालों जो बी यहांपर ब foresee onक Chapel कografine दोस्तों प्लान के बुद्दों आप में आपको क्या कहते हैं? गाय के बचले के मास को क्या कहते हैं? बकरी के मास को दोस्तों क्या कहते हैं? बेड़ के मास को क्या कहते हैं? इसका दोस्तों यहां पर हमने पढ़ा था मुर्गी के मास को क्या कहते हैं? चलिए ज़दी ज़दी दोस्तों इनका आज़स लगाते रहे हैं. 今天前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向前向 जदी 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 आंसौ लगते रहें, जदी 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 आंसौ लगते रहें, जदी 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 आंसौ लगते रहें, जदी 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 जद करे में यहां पर सबसे पहरें समधम की बाद करियां। सबस्क्राइब करें में सबस्क्राइब करें सर् attempt भूभ करें में परसकर करें जो किडिया थैर लेकि किडिंग बस जटो गई बसेड़ा करती है और दोस्तों यहां पर बात करें गाई बेस में गाई और बेस में दोस्तों क्या होती है सर्विंग तो क्या होता है दोस्तों यह समागम की क्रिया होती है समागम की जो क्रिया है दोस्तों उसे तो क्या करते है सर्विंग करते है और गालो बेसम दोस्तों जो पर्सों की दोस्तों किरिया होती है पर्सों की दोस्तों उसे क्या करते हैं काविंग कादता है उसे कहते हैं काविंग ठीक ना किडिंग कौन सा है तो किडिंग बता तो दिया किडिंग पर्सा होता है ठीक ना क्या होता है परसा होता है अज़का दस्तों एक्स्क्यूसन देखनेखा आगे बढ़ेंगे ने अलिख लेंगे सा ले से घरजानों आपको रचा को Babam सुँवर में समादम का प्रसाओ कता है sig से it दोस्तों दistey हेलो विंग कहते हैं, ओके, जी हाम बिल्कुल ओपसर नहीं यहां से बता रहे हैं, सी बिल्कुल सही होता, अब लादेगो नेक्स्ट कुछिसन, आगे चलेंगे वही नेक्स्ट कुछिन देखेएगा, यह दोस्तो यहां पर वेस संग गाई का इस्ताई सुतर बताना आपको, दाट सुतर दोस्तो आता है सभी को निकालना, दाट सुतर दोस्तो आता है सभी को देगो पहले आता है इंसाइजर दाट, फिर आतने दोस्तो के नाइन दाट, फिर आता है प्री मोलर दाट, और पिर आता है मोलर दाट, अब इंसाइजर दाट दोस्तो गाई और बेस में उ क्या करता है आपकर दो시는 क्यों हो तो अपना में जो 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 मॉलर वाला दिखाव है यहाँ पर आपको है तो पूस्टे क्योंकि मॉलर हमें से इस ताइँ होता है अगर दोस्तो निच्क कुछ इसंड आगे पढ़ेंगे अगले क्यों कीषिया दाइन दाद लिखाव है इसलिए ब्सलिए होगा हाँ ये भी सही है वैसे के नेν राट बाखीस हमने कहां पर आधे को कहना यहाँ पर भी नहीं है वैसे के नाम के नाम के निय Thai नियूर साइस किसा आपके लिए क्युस्न यहां पर चेंज करते हैं यहां पर आपके वतना के लिए सोघर में जो टापवाल उता है कितना होता है। क्या होबा सुअर के लिए बढ़ जबी से आप तो दो मुझी के लिए नहीं है आपकेने कियुसन कइ़ सोटार होता है कित्र होता है ज़नी जितना जादी होसे तना बढ़ा नई को थो तो अकनी क्योशन यहां पर कई सारी है यह सारे में तक मुझे टाइम कैप अन्ज। होग यह दो दोस्तों इसके लावा यहां पर बात करें सुवर के तो सुवर में जो दोस्तों सवसंदर होती है अग से अठाड़ा और नाड़ी दर दोस्तों होती है इसके अठाड़े की बात करें और नाड़ी दर दोस्तों इसके लावा नाड़ी दर दोस्तों करें एठाड़ा और एक डाई की कुछ सी नसले जो दूदारु हौए और उसके बेल खेट खेटी में एक आते हैं देखो यहांपे अच्छा कि उसन है यहांपे बहुत सांदर कि उसन है चले बाई जादी से बताएं चले जादी से दोस्टों आशू लगाई हैं कि हाज जी ती बिलकुल सभी बतारे four एक क्या बात है क्या बात है मैं सभी साती सेशन गों सेयर करेंगे और Canvas अने माले अपी गलास पर क्लॅस में डिस से साती ज हरी लॉज़ करो 300 हम कर दीज, दसको देव खेती प्रून है, और जो c ह हा dissoci से लेद खेती हुआ है कि राट की ओप्सन ए होगा यहां से क्या कर रहे हुआ फो ऐसे गलत करोगे तो काम कैसे सरेगा यह बताइए कितनी बार हमने पड़ा दोस्तों वापस से बढ़ा रहा हूं मैं आपको वापस से बता रहा हूं देखो एक को होती है दूदारू नसले दूदारू जो न गिर गिर दोस्तों गिर और राखी राखी और देवनी यह दोस्तों के होती है दूदारू होती है एक दोस्तों यहां पर द्यार्टना यहां पर दोस्तों एक होती है कुनसी जो मतला दोस्तों दिकाजी होती है जो दिकाजी दोस्तों होती है दिकाजी और दोस्तों होती है बहुर वह वह यहां पे, बहुर वह ऑज्यों कुन सी होती है? अमरत पहल नागोरी और दोस्तो मालवी, अमरत पहल नागोरी और मालवी, ठीक दोस्तो चले भई, अल Tonे सुने श्रॉस म्हान करेता कि किस नसल का होता है? जो नहीं जोड़ी से बताई है। HKRTM हाँ मिल्कुल जही है। HKRTM दोस्तों जिसे कि यहां पर बात करें जो हर्यानवी, कांकरेज, मेवाती तो ना यादर आपको नीमाणी, देवली, थार पार कर तो क्योशन बताई जोड़ी से सबसे रहैंबा दूद का जोटा है मेंसाना why somethingcken जशन खारा के मेंसाना तो मूरा और सूर्थी difference between the मूरा और सूर्थी,uciones क्या है वहाई is a दोंर के संफर्न से भांद", चलिए अगला किशन देखेएका मेंसाना गजराथ के जुस्तों गुर्णात की है, मैस ना, अपने रजिस्तान में शांचोर जालॉर में पाई जाती है, अझा है। अज़ाक कुस् liberation से देखे लगँ, क्यूसे नमर 30, राज़िस्तान ने पढ़ते गिंदरार पांगणा पेखा। बड़ाई रजिस दोस्तों राजस्तान में परते हैं पांच साल के अंतराल पर पसुगणना कौन करवाता है क्या होगा तो परते हैं कि पांच साल में जो पसुगणना है दोस्तों ये कौन करवाता है राजस्तान में अजिमेर करवाता है दोस्तों लेकिन लास्ट टाइम पर अपहीं जो बीसवी परसूपलना लुझा हुई थी ये डिजिटल हुई थी इसको जो करवाये घयता दौसतो हूँ परसूपलन विपाल साथ में राजसुमंडर कीक ना साथ में राजसुमंडर दोनों करते हैं दौसतों ये पशूपलन विबाट जीबकुर में है राजस्थान में दोस्तों वजमेर में ये कामफिर अजमेर में नेक्स्ट कूसन देखेगğin राजस्थान के सरवादी दुद फ्लता वाला जीला कौन सा है ये दोस्तों एक अमने कूस्टिंबहाता ना कि राजास्तान में 2 दूद उपनप का कि थी पटीवेक्षान की इस हई ऐग्जाम है वो 2012 की इस को अपल बेंड़ अप्रेशन स्यẵ़् करता ऐसे हमpower जेपुर सर्वादीक दूर्थी बेरियों भी जेपुर में दूर्थी चरवादीक बेरियों धस्तो का पर जेपुर में बत्रीकी ओस्तन सवसंदा दस्तो कितनी गटी पर्टीमिनट होती है ए हुभना लिए लगाई आंसर यहां पर, आंसर क्या हो जाएगा, बखरी की दोस्तों यहां पर बात हो रही है, बिल्कुल यहां पर दोस्तों अपना जो आंसर होगा, वो क्या होगा वही जल्दी से बताएगे, अब यहां बखरी में दोस्तों सवसंदर की बात हो रही है, ठीक है, अपना जो यहां पर आंस्वर है दोस्तों यह बिल्कुल हुजाएगा उपसिन है 16-18, 20-25 दोस्तों पंदेर से 10 होगा नहीं और सी बहुत नहीं और सी भी और स्टों काट है यहां से ठीक नहीं काट है दोस्तों अगर हम बात करें यहां पर जो अपना अंस्वर है वो हो सकता है, option A, ठीक ना? 20 से 25 पढ़ा है, sir, option B भी हो सकता है, बिल्कुल दोस्तों, ऐसा confusing क्यों संदेगों एक्जाम में आते हैं, क्या करें? 15 से 25 हम ने पढ़ा है, ठीक ना? option C नहीं होगा यहां, option C तो कर देका, बिल्कुल भी नहीं होगा, तो option C नहीं होगा, option B होगा यहां पर 20 से 25 का लेना, क्योंकि 15 से 25 के 25 तो पढ़ा है, झाहते हैं क्योंकि 16 से 17, पासमें 222 यहां पढ़ाणा? वस्तों 20 है इसमें काय क्या है में डिमाग प्टिइगा अप जैसे पंद्रा के लित आफस बीशार है पच्जाइबच्ट कोज लोग तो 20 हो जाए अपर पूशे परना है 건 सब्सक्राफ मैं पढ़ना को कि औरह जूग सब गहरा कि सब्सक्षन हर रहा है मैंने कुई खुधी ने तोड़ी न बनाया है क्यूसर यह बताईए जो क्यूसर आज़े न वो क्यूसर बताई रहे कन्फुजन में मड़ डालो वह बाद नहीं है यहांपे माली जे एक्जाम में आगे तो आप क्या दो होगे यहांपर तो अपनी k dissipation है इसको हम सोடार सोच समझके राइंसर लगा देंगी एक क्यूसर UMaggi में आ लिया तो फिर दोस्तों फिर आप क्या मोलेगी आप टो मोलेगी सर्में तो हम यह कर आए घर सने हम यह नहीं कर वाया यह तो सही बात है कि हम यहाँ पर दोस्तों क्या है हम यहाँ पर पढ़ रहेंगे इन क्लासों में दोस्तों चलिए वाई सर कल तो बीस बारा से बीस बता था कहां बता या बारा से बीस कहां बता दी आपको पढते नियूँ आप टीकसे, पढते नियूँ मिलकुल नि दुस्तों चान्यों यहां पे बताएं चलें इससकेर्फिशं का, गारी गोभपसों की सबसे छोटी नसल कॉन्सी होती है, बोडी नसल दुस्तों होती है, वbad metal दुस्तों केरल बाजती है, वफशन आ-हुहां से गल तो देखाएगा नेक्ष दो दोस्तों अगला क्यूसर आगे वलेंगे क्यूसर नंबर 34 की उर 34 की दोस्तों यहाँ पे 19 वी पसुगर्णा के तुलना में 20 वी पसुगर्णा में पसुगर्णा में कितने अंक का डिफरेंस है क्या होगा चलबाइज जल्दी से बताएजे 19 वी पसुगर्णा की तुलना में 20 वी पसुगर्णा में कितने का डिफरेंस दोस्तों कितने अंकों का डिफरेंस है आपको बताना है चलिस दोस्तों बताईए दोस्तों को निस सी पसुगर्णा में जो पसुगनत रहे हैं वो एकसु गुरंतर था बीस में एकसु छासक आ लिया टोटल तीन अंक गट गट गए तेक न टोटल तीन अंक गट गट गए हैं होप सने यहां पर होगा आई टांसर नेक्स ने दोस्तों होगा क्यों सना आगे बढ़ेंगे 19 सी पसुगर्णा 2021 की तुलना में 20 सी पसुगर्णा 2017 या 2019 जोगा 2017 में शुरू होती है इसने 2017 लिखावा गया हम तोड़ी ना यहां पर चेंज करेंगे 2019 में वैसे पूरी होती है तो राज्य के पसुगर्णा में कितनी वर्दी या कमी आई है या आपको बताना है चले वाई जोड़ी से बताइए दोस देखो यहां पर बात करें पसुगर्णा पहले कितनी थी और अब कितनी दोस्तों यह भी आपको बताना है wait 1.60% के कमी आगई एक पॉइंट शासर पर्षेट के कमी आगई option D है यहां पर राइट हो जाएगा भी ठीक है एक पॉइंट शासर पर्षेंट के कमी आगई दोस्तों option D होगा अब यह नेख्ट कुस्त देखेगा कोई नसल है कोन सी गाइई की भाप वही नसल है दौस्तो गाइई की बारवाई नसल है अभी आप़ ए एज reindeer अन कि अमरितमे है फहले हुँ कर साथ, माल मॉल वी है? माल ५ी क्या है? मे वाथी मेवाती था, था थी दी प्रियुजिनी होती है, थी प्रियुजनी होती है थी ंड्युजनी, थील को में ऑफ्सने है। नोधर क्यूंसर है। किस नेसल का उथपती इस्थल ब्रिटिस सौमानिया था। राई टैनस ब्रराइगा... अपरिका का एकिस्तान था। दोस्तों एक doo- до अब्रागे आपको रिटि सोमानिया और यह तो इँड़ी कों सी बिकड़ी पूर्परी ठीक दूस्तों अब्रबरी ऑप्शने 5% 4 être क्लोध त्डा इस बौ़करी के बार में इसके का रावा काते हैं Si2 तक मिकटे इस पुर्परी किए सिजुआते इसके रूत दोस्तों किसे होते हैं? इड़न के तरह इसके कान होते हैं? ऊप्षाने एशी हो जाएगा अपना हाईट दांसर 36 लबर फिर चेश दिख पाता हूँ अहा बताई क्या होएज इसमें क्या होएज में चुछ अचा नहीं है बारबाई नसल नहीं है? अचा बारबाई नसल नहीं है दोस्तो ये लिखा वाता सोल रहीं होま को सिन्दों पर्णे में क्या है मेवाती और थो मेंने निछे वाले लिखे सिम्त करद iba за इस दो अपा ओने लिखने अचनलो फिर तो तो यहां पर मालवी को ही देख लिया, नहीं निखावा था, बिलकुँ इसे सही कले ना, ठीक है, बिलकुँ इसे सही कले ना, हाँ जी बिलकुँ सही है, यह तो करी थी सर, अच्छा, किया था, चली अच्छी बात है पिर, अलगा किरस नंबर 38 देखेगा, बारतिय डेरी बारतिमें का चली मिक्रेड आनन्द घुजिराद की स्ताफना के क्या थी थी, हाँ, यहां, छिक से में क्ई दूझे सही है, डेरी निगुड क्या हूँ अग Peng को क्या था, लेक्ष देज़स तो अगला कि उसे नागे बढ़ेंगे कि उसे नमबर 49 की उर बीस्वी पसु गणना 2017 के अनुसार बारत में कुल पसुशन के कितनी है चलिए लगाई जल दीज आंसर चलिए बीसवी पसू गणना दो जार सतरा के अनुसार बारत में कुल पसूशन के कितनी है क्या होगा जी आपे बिलकुल रही सही बता रहे है पान सो पेटीस पॉइंट अटनतर मीलियन ठी दोस्तो पान सो पेटीस पॉइंट अटनतर मीलियन के दोस्तो पसूशन के 20-2017-2019 टीक है अबला question number देखिए next question number 40 चालिस हो question यहाँ पर बताना है बेड़ पालन में राज्य भारत का बारत में कौन सा हिस्तान है हिलारी और गंड़त यह वही है दोस्तों यह वही है बारवाई है ठीक ना बारवाई है वो बेड़ पालन में राज्य भारत में कौन सा हिस्तान रख दोस्तों उत्रव अपना राज्य राज्य भारत में कौन सा हिस्तान रखता है दोस्तों यहाँ पर जो अपना answer है वो क्या जाएगा दो complete दोस्तों वेशे हमने पढ़ा है कि बकरी एंड ओट इसको दोस्तों गजा इनके माण में राजस्तान के का है पहला हिस्तान है दूसरा हिस्तान दोस्तों बेश का है बेश का के राजस्तान में दूसरा हिस्तान है तीसरा हिस्तान दोस्तों किसका है गोडे का है गोडे में दोस्तों क्या है तीसरा हिस्तान है और मुर्गी को इसा इस इनकिस वी बढ़ा है परतिसत इस गाय की किस नसल की दूद में पालता ए सबस्क्राइब कर दो रहें तो यहां पर जर्शी गाई बिल्कुल सही है बिल्कुल सही बतारी हुआ है फॉर रिकूल डोस्तों जर्शी घाई की नसल दोस्तों यह प्रांस के जर्षे दीफ से दोस्तों इसके से उत्पती दोस्तों काहं से होती है ? बस्तु कि आयों क्याट करने में कौन से जाथ मुखे वो मिगानी बाते है ? बताई दोड़ी से 17 सत्रवा सत्तान है मुर्गी का अरे मुर्गी का सत्रवा है अहां अटारवा नहीं होगा सत्रवा होगा सर एक है क्या है एक है हां और युग जातकर दोस्तू मुख्य बुमी का जो इंसी जबदात होते हैं वो निवाते हैं ठीक ना इंसी जबदात है? ओप्शन बी होगा यहांसे? ओप्शन बी यहांसे राई टांसफर है अज़ा दो दो नेक्स्ट कुस्टन वेसक सुवर में दातों के संक्या कितनी होती है, वेसक सुवर में दातों के संक्या कितनी होती है, दोस्तों सांदार क्यों सन है आपके लिए, सुवर में दात कितने होते हैं, बताओ जरा, सुवर में दात दोस्तों देओं, करगोस में तो 1823 होते हैं, इसके अलावा, यहाँ तरतीव में बात करें हम 34 किसमें होते हैं उठ में दीर संसार में सबस्थ एंब ay sap riba भृषाएं यहाँ सबस्थ सबस्थ कुट्टे में दोस्तों कितमे होते हैं तीस होते हैं है कुट्टे में 52 होते है तो अपिस से मैं बताई थे अपको क्या है आपको डिदोस्ट वाद है और है यह आपको जवाब देना रहे बिल्कूल यह एंसरे मीं देखता हूं यहां किसका आ रहा है एक मेंट है कमेंट नहीं दिखा यह थी अपत्ते हैं हाँ विश्ट बंगल तसमेत बंगल का पहला है ठीक है अनले ओ किस से रोपार 25 राज जी कि किस जिल्डे की-देश्टिन संक्या की देश्ची से सबसे कम पसूपा जाते हैं सबसे कम पसूँ यह तो आसान है आपके लिए यह तो बहुत आसान है वह यह तो बहुत आसर आप वी नोस में 12-20 वह पायता आप देखना एक बार चाले वह इसको अन्फरम करके बता देंगे आपको ठीक ना किस जिल्ले की दोस्तों यहां पर बात करें संक्या की देश्ची सबसे कम पसूपा दोस्तों दोलकूर में सबसे कम दोस्तों दोलकूर में सबसे कम बार्डवेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर्वेर् दोस्तो एक तो द्रहाण ज़ dubbed नुसंधार के इंदर, एक साय नल सुभूर के इंदर और फैर करें थाख पर आपने मेंदी तो पिंटाब Nós दीटाए ना नोल में रिका दिया है हिसार हर्यारीप defic.- अन Achoंदार केंदर दुस्टों यही कर दोस्तों यही परma है कि ओंट कापने ँनल्सकिए कि आपने शेक्तर कोई कंपरें जोहडबीड लिकानना वाई बिकाने में, ओट अनुसंदार के अंदर दोस्तों कहां पर है जोहरबीर बिकाने में है, ठीक है, 1994 में दोस्तों इसकी होती है, एक साल पहले क्या होती है, इसकी स्थापना होती है, 1994 में, बकरी अनुसंदार के दोस्तों अगर आ गई, बकरी अनुसंदार के दोस्तों अगर आ भताईये मुझे समझनी आ रहतं कि आ पूछ रहो कि उसले जुड़ाना है। चिक यह किसे करते है। अधर है घक के बने से बारहिकाहएं जुड़ाना है। चिक टीत, याद रखो, क्या बात है, ओपसन यहां से बतारें, दोनों A और B, अच्छा, इतना ज़्यादा उस्यार हो गए आफ करने में, हाँ, चिक टीत, दोस्तो, मोलर और प्री मोलर होते हैं, क्या कर रहे हो, चिक टीत, मोलर और प्री मोलर होते हैं, दोस्तो, दोनों के टोटल मिलाकर यहां पर 24 दाज होते हैं, 24 दाज होते हैं, दोस्तो, चिक टीत, ठीक है, हाँ, जो होगा यहां से बिल्ग किसे नमबर ऑफ्टारीश देखेंगा किसे नमबर ऑफ्टारीश दोस्तों चले में गाय की दोरे उद्धेसे वाली नसल कोंसी होती है चले जादी से दोस्तों गाय की दोरे उद्धेसे नसल कोंसी होती है दोरे उद्धेसे वाली नसल ऑफ्टारीश दोस्तों अगे चलेंगे क्यूस नमबर उन्चास की और बेस में मदचक्तर की लंबई दोस्तों कितनी वती है कितनी दिनों तक होता है दोस्तों बेस में मदचकर दोस्तों अपना नेक्ष्ट जब टोपेग रहेगा यह यही रहेगा मदचकर उसे पले दोस्तों एक हम पढ़ेंगे मुर्गी के बारे में अभी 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 पढ़ेंगे और उसके अमने मुर्गी के बारे में ली पढ़ेंगे और उसके अमने मुर्गी के बारे म संसार में बेसों की कुल संख्या का कितना पठ्षिन बारत में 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 पहला इस्तान है परतम इस्तान दोस्तों बारत में बारत का पहला इस्तान है राजस्तान का कुन सा इस्तान है राजस्तान का दूसरा इस्तान कि आम मुझे बता सकते हुआ राजस्ता में मतला मारत में सरवाधिक बेस काँ पर पाली जाती है वह बताना आपको यहां पर क्या होगा और मजल से क्थर क्या होता है हम कलास में पढ़ेंगे अभी देखो आपका टेश सब्रह रहा है और कप्रें दोस्तों क्या है । में पढ प्रेवरी प्रेवरी